ऑलराइट, सो अभी तक हमने जितने भी routing protocols की बात करी है वो सारे के सारे आपके within the autonomous system routing करने के लिए यूज़ किए जाएंगे। बट जब आप large amount of routes exchange करने की बात करते हो, जैसे आप बात करते हो कि दो मान लो आपके अलग अलग सर्विस प्रोवाइडर्स हैं और इनके बीच में आपके routing की इंफॉर्मेशन एक्सचेंज होनी है, तो ये आपका सर्विस प्रोवाइडर जैसे वन है या आपका सर्विस प्रोवाइडर टू है, इन दोनों के बीच में आपके राउट्स एक्सचेंज होने हैं। या आपका एक एंटरप्राइज नेटवर्क है और वो एंटरप्राइज नेटवर्क आपके let's say multiple service providers के साथ कनेक्टेड है और आप some sort of path manipulation वगैरह करना चाहते हो, तो आप चाहते हो कि आपका जो ट्रैफिक है वो जाए यहाँ से और आए यहाँ से, तो उस तरह के केसेस में आप बेस्ड ऑन की किस तरीके की टोपोलॉजी आपके पास है, या तो आप सिंपल एक स्टैटिक राउट इधर दे दो और एक मतलब एक स्टैटिक डिफ़ॉल्ट राउट दे दो और static default route with higher AD आप यहाँ पे प्रोवाइड कर दो तो भी काम हो जाएगा। बट अदरवाइज अगर आप थोड़ा और रोबस्ट तरीके चाहते हो जिसको यूज़ करके आप अपना जो पाथ मैनिपुलेशन वगैरह है वो आप परफॉर्म कर सको, तो उसके लिए फिर आप अपने एंटरप्राइज नेटवर्क और आप सर्विस प्रोवाइडर के बीच में आप BGP जैसा एक एक्सटीरियर gateway protocol भी रन करा सकते हो। तो BGP आपको अलाउ करता है कि आप पहली बात तो बहुत लार्ज अमाउंट ऑफ राउट्स को एक्सचेंज कर सको, ठीक है। BGP आपके करंट BGP की routing टेबल में, जो इंटरनेट की routing टेबल है करंट BGP की, उसमें अराउंड नाइन हंड्रेड थाउजेंड प्रीफिक्सेस हैं। तो मतलब अराउंड नौ लाख प्रीफिक्सेस आपको जो BGP की ग्लोबल routing टेबल है उसमें आपको देखने को मिल जाएंगे। और जैसे अगर आप एक इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर की बात करते हो तो अब इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर पे जितने भी आपके राउटर्स लगे हुए हैं सभी के पास एटलीस्ट ये राउट होने चाहिए, तभी आपके पास वो सक्सेसफुली routing करा सकते हैं। तो अगर आप बहुत large amount of routes exchange करने की बात करते हो बिटवीन दस, कुछ राउट हो सकता है कुछ सर्विस प्रोवाइडर पे हो, कुछ राउट कुछ सर्विस प्रोवाइडर पे हो। जैसे मान लो इंडिया लोकेशन पे कोई आपका एक मेजर सर्विस प्रोवाइडर है और आपके मान लो यूएस लोकेशन पे कोई मेजर सर्विस प्रोवाइडर है, तो यूएस के जितने भी राउट्स हैं, यूएस के जितने भी you know different different organisations हैं, उनके जो ऑटोनॉमस सिस्टम्स वगैरह हैं, ठीक है, उनके जितने भी राउट्स हैं वो आपके ये सर्विस प्रोवाइडर आगे एडवर्टाइज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और इंडिया में जो भी आपके डिफरेंट डिफरेंट ऑटोनॉमस सिस्टम्स हैं, ठीक है, उनके जो राउट्स हैं वो आपका मान लो ये सर्विस प्रोवाइडर आगे एक्सचेंज करने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो ओवरऑल बहुत लार्ज अमाउंट ऑफ राउट्स आपके आपको एक्सचेंज करने पड़ सकते हैं। तो जब आप बहुत लार्ज अमाउंट ऑफ राउट्स के एक्सचेंज करने की बात करते हो तो वहाँ पे आपका आईजीपी protocol काम में नहीं आता। अ, ऐसा कहते हैं कि एक आईजीपी protocol सच एज अगर आप ओएसपीएफ की बात करोगे तो ज़्यादा से ज़्यादा आठ से दस हज़ार राउट, उससे ऊपर नहीं। मतलब वैसे तो limit six to eight thousand की है, ठीक है, बट अगर आप जो है मतलब देखोगे मतलब ओएसपीएफ के स्टेबल ऑपरेशन के लिए आप चाहते हो कि ओएसपीएफ आपका स्टेबली आपका रन करता रहे, तो रिकमेंडेड है कि आप अपने मतलब ओएसपीएफ routing डोमेन में आठ से दस हज़ार से ज़्यादा राउट मत रखो, क्योंकि अगर आप इससे ज़्यादा राउट रखोगे तो उस केस में फिर आपका ओएसपीएफ स्टेबल मतलब वे में रन नहीं कर पाएगा।
तो सम सॉर्ट ऑफ लिमिट हो जाती है सभी routing protocols में। जैसे आप ई आई जी आर पी की बात करोगे तो ई आई जी आर पी में भी आपके पास एक लिमिट है कि आपके वो मैक्सिमम कितने राउट्स को हैंडल कर सकता है, ठीक है। आपके ओ एस पी एफ में भी लिमिट है, आपके BGP में भी लिमिट है। तो आपके ऑलमोस्ट सभी protocol में एक लिमिट रहती है कि आपके मैक्सिमम कितने नंबर ऑफ राउट्स आपका वो हैंडल करके चल सकते हैं। तो बेस्ड ऑन दैट लिमिट आप ये डिफाइन करना चाहते हो कि भाई आपके इससे ज़्यादा अगर राउट आ जाएं तो आपके पास फिर आप ये मतलब रन नहीं कराना चाहोगे। तो अब ऐसा कहीं मेंशन नहीं है, ऐसा कहीं मेंशन नहीं है कि मैक्सिमम कितने राउट्स आपके जो है आपका एक आईजीपी protocol हैंडल कर सकता है। बट पॉइंट ये है कि कई जगहों पे ऐसा लिखा हुआ है कि आपके जैसे मॉडर्न डे जो आपके राउटर्स हैं, क्योंकि वो इतने कैपेबल होते हैं, उनके सीपीयू रिसोर्सेज मतलब इतने अच्छे हैं आज के टाइम पे कि वो large amount of routes handle कर सकते हैं, चालीस पचास हज़ार राउट हैंडल कर सकते हैं। लेकिन राउटर अपग्रेड करने से क्या होगा, protocol तो वही है, protocol तो ओ एस पी एफ ही है, protocol तो आई एस I S ही है, protocol तो आपका आई जी पी protocol ही है। तो उस केस में मतलब आप चाहे कितना भी अच्छा राउटर ले लो, कितने भी हाई रिसोर्सेज का राउटर ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। बात यह है कि छः से आठ हज़ार से ज़्यादा राउट आपके रिकमेंडेड नहीं होते कि आपके एक ओ एस पी एफ या I S I जैसे protocol में आपके सपोर्टेड रहे। तो देखो ये लिखा हुआ है यहाँ पे, जैसे अगर आप देखोगे ना, आप नॉर्मल भी अगर आप सर्च करोगे तो कई सारी आपको ब्लॉग पोस्ट मिल जाएंगी जहाँ पे आपको एक क्लियरली मेंशन रहेगा, जैसे कि अ, जैसे थर्टी थाउजेंड की लिमिट है। तो मतलब ये अब ये एक्चुअली डिपेंड करता है कि जैसे अब देखो I S I S और ओ एस पी एफ जैसे protocol से बड़ा कोई protocol तो होगा नहीं अगर आप आई जी पी में चलाने की बात करोगे तो। ये आई जी आर पी है बट उतना क्या कह सकते हो स्केलेबल सॉल्यूशन आपका ये आई जी आर पी नहीं देता जितना ओ एस पी एफ और I S I देता है, because of areas and everything. I S I S आपके प्रेफर्ड चॉइस है सर्विस प्रोवाइडर जैसे नेटवर्क में रन कराने के लिए। तो पॉइंट ये है कि ओ एस पी एफ कैन, देखो अब कई जगहों पे लिखा हुआ है कि O S P F can handle a lot of routes, completely depends on your route processors and memory. तो अब पुराने टाइम पे, अब ये पता नहीं पोस्ट कब की, दो हज़ार तेरह की पोस्ट है यार, दस साल हो गए लगभग। तो जिस टाइम पे मतलब आपका राउटर्स थे जिन पे कैपेबिलिटी इतनी नहीं थी, दो जी बी चार जी बी रैम आती थी, छोटे मोटे सी पी यूज़ आते थे, तो उनमें था उनमें था कि भाई आपके छः आठ हज़ार राउट्स को आपके हैंडल कर सकते हैं। बट क्या है कि ज़्यादा बहुत लार्ज अमाउंट ऑफ राउट्स आपके पास जो है आईजीपी protocol हैंडल नहीं कर सकते। तो मॉडर्न डे प्रोसेसर्स वगैरह, मॉडर्न डे प्रोसेसर्स वगैरह की अगर आप बात करोगे तो मॉडर्न डे प्रोसेसर्स आपके इतने पावरफुल हैं कि आपके वो लार्ज अमाउंट ऑफ राउट्स को हैंडल इनफैक्ट कर सकते हैं।
इसमें कहीं एग्जैक्ट लिमिट कहीं नहीं लिखी है, मतलब अगर आप देखोगे ना तो एग्जैक्ट लिमिट कहीं नहीं लिखी, पंद्रह से बीस हज़ार फोर डिवाइस पे, पंद्रह हज़ार, मतलब जो भी है, मतलब आप ही मानते हुए चलो कि आठ से दस हज़ार राउट्स वैसे मैक्सिमम है। Less than ten thousand routes to be safe with the minimal external prefixes, ठीक है, लेस देन टेन थाउजेंड मतलब लगभग आपको आठ दस हज़ार, आठ दस हज़ार राउट ही सब जगहों पे देखने को मिलेंगे। तो मतलब आईजीपी protocol की routing टेबल बनाई ही नहीं गई है कि वो बहुत लार्ज अमाउंट ऑफ राउट्स को हैंडल कर सकें। तो routing protocol अपग्रेड करते रहो आप, उस, आ, क्या नाम है आपका, राउटर अपग्रेड करते रहो। जब तक आप routing protocol को अपग्रेड नहीं करोगे तब तक वो लिमिट वैसी की वैसी चलती रहेगी। तो लार्ज अमाउंट ऑफ नेटवर्क में आपका फिर मतलब ओ एस पी एफ या I S I जैसा protocol फिर काम का नहीं रह जाता, फिर वहाँ पे आप यूज़ करते हो एक एक्सटीरियर gateway protocol जैसे कि BGP. अच्छा, BGP से पहले ईजीपी करके भी एक protocol होता था। ईजीपी पहले अपने आप में protocol था। अब अगर आप वो version T C P I P volume two पढ़ोगे ना तो वहाँ पे आपको इसके बारे में बताया जाएगा। आ, मैं आपको दिखा देता हूँ जल्दी से। हम उससे चीज़ें कवर करेंगे नहीं पूरी, बट आप T C P I P volume two अगर आप कवर करोगे तो इसमें मोस्टली पूरा का पूरा आपका BGP ही है। तो इंटर डोमेन मतलब जब आप दो अलग अलग ए एस एस के बीच में routing करने की बात करते हो तो उन्होंने पूरा समझा रखा है कि भाई कौन सा protocol पहले अर्लियर क्या यूज़ करते थे, ई जी पी यूज़ करते थे। अर्ली एंट्री डोमेन routing के लिए एक्सटीरियर gateway protocol को यूज़ किया जाता था। ई जी पी के कॉन्सेप्ट इन्होंने बता रखे हैं आर एफ सी एट ट्वेंटी से। ई जी पी इनफैक्ट पहला protocol था, ई जी पी के बाद आपके आई जी पी प्रोटोकॉल्स आए थे। तो ई जी पी सबसे पहला protocol ई जी पी ही था, एटीज़ में ही था, आ गया था ये। जी जी पी करके एक protocol था, गेटवे टू gateway protocol करके, राउटर्स को गेटवे कहते थे तो गेटवे टू gateway protocol भी था एक। ARPANET ran a distance vector routing protocol known as GGP. Every gateway knew a route to reach to the network, मतलब एट अ डिस्टेंस। ये मतलब आर्पानेट वालों ने ही स्टार्ट किया था सारा जो, ठीक है। तो मतलब ये बट ये protocol जीजीपी इतना स्केल नहीं कर पाया, ठीक है। फिर उन्होंने क्या किया, ओवरहेड बढ़ने लगी, ठीक है, तो जीजीपी protocol आपका उतना चला नहीं, फिर उन्होंने ईजीपी बनाया, ठीक है। जीजीपी की तरह इन्होंने फिर ईजीपी बनाया, ईजीपी के बाद फिर आपके आईजीपी प्रोटोकॉल्स आए थे। ईजीपी में क्या क्या इश्यूज थे उन्होंने वो बता रखे हैं, फिर आपके इन्होंने आईजीपी प्रोटोकॉल्स के बारे में बता रखा है। अब हमें ईजीपी एक्चुअली पढ़ना नहीं है क्योंकि ईजीपी वाइडली अब आपके आज के टाइम पे यूज, अब देखो इतने सारे मैसेज होते थे, कोई फ़ायदा नहीं इनको पढ़ने का क्योंकि ईजीपी यूज़ नहीं होता। तो ईजीपी ऑलमोस्ट आप ऐसा मतलब कह सकते हो कि आपको ऑब्सोलीट हो गया। ऐसा सुनने में आता है कि भाई आज भी एक आधी जगहों पे आपको ईजीपी देखने को मिल सकता है, बट वाइडली डिप्लॉयड अगर आप सोल्यूशंस की बात करोगे तो ईजीपी आपको कहीं नहीं मिलेगा। डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस ऐसा कहते हैं, डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस एक दो जगहों पे अभी भी ईजीपी यूज़ करता है, बट ये हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है कि एक्चुअल में यूज़ करता भी है कि नहीं करता।
तो BGP फिर उन्होंने लॉन्च किया। BGP मतलब पहले चैप्टर में उन्होंने इश्यूज बताए ईजीपी वगैरह के क्या इश्यूज थे, फिर उन्होंने BGP के बारे में बताया। तो BGP में फिर है जो उन्होंने बता रखा है क्या है क्या नहीं, आईएसपी ये सब जो है। तो BGP की क्या रिक्वायरमेंट है, किस तरह की टोपोलॉजी में BGP रिक्वायर्ड है क्या नहीं, वो सब आपके पास इसमें फिर उन्होंने एक्सप्लेन किया हुआ है। कितने तरह के मैसेज होते हैं, क्या है क्या नहीं। तो ये सब धीरे धीरे हम देखेंगे, मतलब ऑलमोस्ट हम ये चीज़ें कवर करेंगे, बट इस बुक से नहीं करेंगे ऑब्वियसली, क्योंकि ये एक्चुअल में अब इसमें पाँच छः चैप्टर्स हैं, अब सारे पढ़ने जाएंगे तो टाइम बहुत लग जाएगा। तो उन्होंने पूरा समझा रखा है कि क्यों, कैसे, क्या क्या यूज़ होता है, क्या नहीं यूज़ होता। अब देखो इतने सारे एट्रीब्यूट्स हैं, पंद्रह एट्रीब्यूट्स तो हैं इसमें, पंद्रह तो एट्रीब्यूट्स हैं इसमें BGP में, अठारह हो गए। ये बुक जब अपग्रेड, ये बुक आपकी अपडेट हुई है तो अब टोटल अगर आप बात करोगे तो अट्ठारह एट्रीब्यूट्स होते हैं BGP में, हमने केवल बारह ही पढ़े थे लास्ट क्लास तक में CCNP में। तो origin, A S path, next hop, med, local preference, atomic aggregate, aggregate, committee, originator ID, cluster list, multi protocol reachable NRI, ये वो। तो मतलब अब जैसे आज के टाइम पे फोर बिट फोर बाइट्स के ऑटोनॉमस सिस्टम होते हैं, मतलब पहले क्या होता था सिक्सटीन बिट्स के होते थे, आज के टाइम पे थर्टी टू बिट्स के होते हैं। तब भाई वो भी ए एस नंबर होता था, एट्रीब्यूट ही है ना, तो A S A S path attribute दो बाइट वाला और ए एस पाथ एट्रीब्यूट चार बाइट वाला, तो उस तरीके से आपके फिर एट्रीब्यूट जो है कहीं ना कहीं ये बढ़ते रहते हैं। तो टोटल अभी आपके अट्ठारह एट्रीब्यूट्स हैं, जिन एट्रीब्यूट्स को यूज़ करके BGP अपना जैसे फॉर एग्जांपल बेस्ट पाथ वगैरह सिलेक्ट करता होगा। खैर देखेंगे हमें कितना पढ़ना है कितना नहीं पढ़ना है इसमें से। तो जब आप लार्ज स्केल सॉल्यूशन की बात करते हो, लार्ज स्केल मतलब आप नेटवर्क में डिप्लॉयमेंट की बात करते हो, तो वहाँ पे आपको BGP जैसा protocol ही यूज़ करने को मिलेगा या BGP जैसा protocol ही आप यूज़ करोगे। तो BGP एक एक्सटीरियर gateway protocol है, मेजरली आपके इंटर एएस routing मतलब दो अलग अलग ऑटोनॉमस सिस्टम्स के बीच में routing करने के लिए यूज़ किया जाता है। रोबस्ट है, रिलायबल है, हाईली स्केलेबल है, और ये आपके within the autonomous system routing करने के लिए भी यूज़ कर सकते हो। मतलब BGP के दोनों फ्लेवर्स हैं, BGP आपका आई BGP भी चल सकता है और आपका वो ई BGP भी चल सकता है। बस याद रखना ई BGP कब होगा, जब दो राउटर्स आपके अलग अलग ऑटोनॉमस सिस्टम्स का पार्ट होंगे तो आपका वो ई BGP होगा, और दो राउटर्स अगर आपके सेम ऑटोनॉमस सिस्टम का पार्ट होंगे तो आपका वो आई BGP होगा। अब एक्चुअल में within the autonomous system BGP चलाने का कोई सेंस बनता नहीं है unless within the autonomous system आपके नंबर ऑफ राउट बहुत ज़्यादा है, या with in the autonomous system आपको जो है राउट मैनिपुलेशन अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से करना है। क्योंकि आप सोचो कि आई BGP वर्सेस आईजीपी की अगर आप बात करो तो आईजीपी में आपके पास इतने प्रोटोकॉल्स अवेलेबल हैं जो आपके आई BGP से कई ज़्यादा अच्छे हैं। जैसे कि आपका ओएसपीएफ ले लो, जैसे कि आपका ई आई जी आर पी ले लो, जैसे कि आपका I S I S ले लो।
बट जितनी फ्लेक्सिबिलिटी आपका BGP आपको दे देगा पाथ मैनिपुलेशन वगैरह करने के लिए, उतना इनमें से कोई नहीं दे सकता। आप सोचो पंद्रह तरीके, अट्ठारह तरीके हैं जिनके बेसिस पे आपका BGP बेस्ट पाथ सेलेक्ट करता है। ये अठारह एट्रीब्यूट्स हैं जो आपके BGP के राउट में लग के जा सकते हैं। इनमें क्या होता है, ओ एस में मैट्रिक होती है कॉस्ट, ई आई जी आर पी में मैट्रिक होती है कंपोजिट मैट्रिक, I S I S में कुछ और पैरामीटर्स आपके होती है, उसमें भी कॉस्ट ही है बट कुछ और एडिशनल पैरामीटर्स आपकी यूज़ कर सकता है। कुल मिला के कुल मिला के आईजीपी ज़्यादा बेटर सॉल्यूशन है अगर आपको within the autonomous system routing करने हैं तो। बट फिर भी आ, कई सारे केसेस में आप जो है आईबीजीपी प्रेफर करते हो with in the autonomous system. अच्छा, रोबस्ट है। रोबस्ट का मतलब क्या है कि ये बहुत लार्ज अमाउंट ऑफ राउट्स को हैंडल कर सकता है। करंट BGP की routing टेबल में मैंने कल परसों ही देखा था तो अराउंड नौ लाख राउट्स हैं। अगर आप समराइज कर लोगे, अगर आप समरी भी बना लोगे तो अप्रॉक्सीमेटली पाँच लाख राउट के आसपास अभी भी हैं। और इतने लार्ज अमाउंट ऑफ राउट्स को हैंडल करना किसी आईजीपी protocol के बस की बात नहीं है। तो it is robust और रिलायबल। रिलायबल क्यों है? क्योंकि टीसीपी यूज़ करता है पोर्ट नंबर 179। तो क्योंकि टीसीपी पोर्ट नंबर 179 यूज़ करता है तो it is reliable and highly scalable, मतलब स्मॉल, मीडियम और लार्ज। आप किसी भी तरह की, अब इंटरनेट पे चल रहा है उससे बड़ा नेटवर्क क्या ही ले लोगे आप, तो स्मॉल, मीडियम और लार्ज स्केल सभी नेटवर्क में आपके BGP को आप रन करा सकते हो। अच्छा, BGP जिन राउटर्स पे चलाते हैं उनको BGP पीयर या BGP स्पीकर कहा जाता है, ठीक है। BGP में एएस नंबर्स जो आपके पास होते हैं वन से six four five one one तक के जो ए एस हैं उनको पब्लिक एएस कहा जाता है। प्राइवेट एएस मतलब आपके six four five one two से लेकर सिक्स फोर फाइव थ्री फाइव तक के जो एएस होते हैं उनको प्राइवेट एएस की रेंज में रखा गया है। पब्लिक एएस और प्राइवेट एएस का सेम सिग्निफिकेंस है जो आपके पब्लिक आईपी और प्राइवेट आईपी का है। तो अगर आपको सपोज ग्लोबल routing में पार्टिसिपेट करना है तो आपको फिर एक एएस परचेज करना पड़ेगा, आईएनए वालों के पास जाके आपको एएस परचेज करना पड़ेगा। अदरवाइज आपको अगर with in the autonomous system आपको इंटरनली यूज़ करना है BGP को routing वगैरह कराने के लिए तो आप प्राइवेट एएसएस की हेल्प ले सकते हो। अच्छा, आज के टाइम पे BGP में थर्टी टू बिट्स के ऑटोनोमस सिस्टम भी आते हैं, मतलब आपके आज के टाइम पे एएस की रेंज ये भी हो सकती है और वन से लेके वो four point two billion, four point two multiply by ten to the power nine ये रेंज भी हो सकती है। वो टू की पावर थर्टी टू बेसिकली, टू की पावर थर्टी टू माइनस वन, तो यहाँ से लेके यहाँ तक की रेंज आपकी BGP में आपको देखने को मिलती है। और जो थर्टी टू बिट्स के एएसएस होते हैं उनको या तो आप सिंगल नंबर में रिप्रेजेंट कर लो, जैसे A S fifty thousand, fifty lakh ऐसे मेंशन कर दो। अदरवाइज आप ऐसे मेंशन कर सकते हो जैसे one dot one, one dot two, nine dot ten ऐसे, मतलब एक्स डॉट वाई की फॉर्मेट में, मतलब sixteen bits dot sixteen bits की फॉर्मेट में। तो वन वन से लेके six five five three five dot one से लेके six five five three five तक आप मेंशन कर सकते हो। तो थर्टी टू बिट्स के एस भी होते हैं और ये एक्स डॉट वाई की फॉर्मेट में आपके रिप्रेजेंट किए जा सकते हैं। अब थर्टी टू बिट्स के एस होने की वजह से BGP में इतने ज़्यादा नंबर ऑफ एएसएस हैं कि हम अगर कई सारे कस्टमर बढ़ते भी रहे तो भी सबको लगभग एक एक ऑटोनॉमस सिस्टम दिया जा सकता है। और हर कोई BGP यूज़ करता नहीं है। आप सोचो कि एक स्मॉल स्केल एंटरप्राइज नेटवर्क आपके BGP यूज़ करके क्या करेगा, उसको बस एक डिफ़ॉल्ट राउट से काम हो जाएगा। तो एक ये भी पॉइंट है कि BGP का भी यूज़ करना चाहिए, मतलब ऐसा नहीं कि BGP आप कहीं पे भी यूज़ कर लो। मतलब अगर इतना, अगर ऐसा हो सकता है कि आपके आपके एंटरप्राइज नेटवर्क फैक्ट रन कर सकता है, BGP आपके दो फ्लेवर्स में रन कर सकता है, एक है आपका आईबीजीपी, एक है आपका ईबीजीपी। तो when BGP is running inside the autonomous system, it is what we call as IBGP, and when BGP runs in between the autonomous system, it is what we call as EBGP, internal and external. अच्छा, जो IBGP नेबरशिप और EBGP नेबरशिप की बात है, BGP एक ऐसा protocol है जो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों तरीके की नेबरशिप बना सकता है। तो चाहे आप दो राउटर्स के बीच में, चाहे आप EBGP नेबरशिप की बात करो, ये पॉसिबल है कि राउटर वन, राउटर टू, राउटर थ्री ये आपस में डायरेक्ट पेयरिंग करा लें, मतलब वन से टू, टू से थ्री, थ्री से फोर। या ऐसा भी हो सकता है कि राउटर वन और राउटर नंबर फोर आपस में BGP की पेयरिंग करा लें। तो डायरेक्ट पेयरिंग भी हो सकती है और इनडायरेक्ट पेयरिंग भी आपके पास हो सकती है ऐसे। और ये डायरेक्ट पेयरिंग या ये इनडायरेक्ट पेयरिंग फिजिकल आईपी पे तो हो ही सकती है, साथ के साथ आप चाहो तो आप लूप बैक से लूप बैक भी BGP की पेयरिंग करा सकते हो। मतलब BGP में अगर आप ध्यान से सोचने चलोगे तो आठ तरीके की पेयरिंग होती है, मतलब E BGP pairing, direct, indirect, physical IP पे लूप बैक आईपी पे, फिजिकल आईपी पे लूप बैक आईपी, मतलब चार तो ये हो गई और फिर यही चार आपकी आईबीजीपी के लिए। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको BGP में कई तरीके की पेयरिंग देखने को मिल जाती है।
Now physical IP पे पेयरिंग बनाने में एक डिसएडवांटेज है कि मान लो जिस इंटरफेस के आईपी पे आपने पेयरिंग कराई है वो इंटरफेस डाउन चला गया तो आपकी BGP की नेबरशिप डाउन चली जाएगी। हालांकि जब आप लूप बैक पे पेयरिंग कराते हो तो लूप बैक इंटरफेस अपने आप तो डाउन जाते नहीं है। लूप बैक इंटरफेस तब डाउन जाएगा जब राउटर डाउन चला जाएगा, क्योंकि लूप बैक इंटरफेसेस आपके सॉफ्टवेयर ओनली इंटरफेसेस होते हैं। तो since loop back interfaces never go down, BGP peering will be independent of the state of the physical link. मतलब जब तक आपके राउटर वन और राउटर टू के बीच में जो लूप बैक है, जब तक ये लूप बैक से लूप बैक के बीच में रीचेबिलिटी है तब तक आपकी BGP की पेयरिंग बनी रहेगी। अब हो सकता है कि वो रीचेबिलिटी ऐसे हो, और हो सकता है कि वो रीचेबिलिटी ऐसे हो, और हो सकता है कि वो रीचेबिलिटी ऐसे भी हो। तो मान लो करेंटली लूप बैक से लूप बैक तक जाने का ये पाथ बेस्ट पाथ है तो BGP की पेयरिंग बनी रहेगी। मान लो ये डाउन चला गया तो अगला बेस्ट पाथ ये हो गया, रीचेबिलिटी बनी रहेगी, और अगर ये भी डाउन चला गया तो ये पाथ है तो रीचेबिलिटी बनी रहेगी। सो पॉइंट ये है कि loop back loop back since loopback interfaces never go down, BGP pairing will be independent of the state of the physical link. अब जब तक लूपबैक रीचेबल है आपकी नेबरशिप फ्लैप नहीं करती। देखा, BGP में सारी चीज़ें यूनिकास्ट होती हैं, तो इस बात को याद रखना कि जिन भी दो आईपीज के बीच में आप नेबरशिप बनाने की कोशिश कर रहे हो वो दोनों आईपीज आपस में BGP के यूनिकास्ट मैसेजेस भेजेंगे। सोर्स आईपी और डेस्टिनेशन आईपी दोनों आपका यूनिकास्ट होगा। और याद रखना यूनिकास्ट पैकेट आपके ब्रॉडकास्ट डोमेन को क्रॉस कर करके जा सकते हैं, मल्टीकास्ट और ब्रॉडकास्ट पैकेट नहीं जा सकते। तो इसलिए जो आपकी E I G R P O S P F की जो नेबर रिलेशनशिप है वो केवल डायरेक्ट बनती है, क्योंकि यहाँ से ई आई जी आर पी का मैसेज चला, मल्टीकास्ट हुआ, यहाँ पहुंचा, अब वो मल्टीकास्ट पैकेट आगे नहीं भेजा जा सकता। तो मतलब ऐसे नहीं बन सकती BGP, मतलब उसकी ओ एस पी एफ या ई आई जी आर पी की neighbourship. But on the other hand अगर आप BGP जैसे protocol की बात करोगे, क्योंकि BGP आपका यूनिकास्ट करता है, क्यों? क्योंकि BGP में आपकी नेबरशिप हमें खुद डिफाइन करनी पड़ती है। तो सिंस BGP यूजेस यूनिकास्ट, तो आपके BGP के मैसेजेस कहीं से भी कहीं तक जा सकते हैं। मतलब BGP neighbour relationship multiple hops के ऊपर से बनाई जा सकती है। मतलब अगर आपके बीच में मल्टीपल हॉप्स भी हैं तो उनके ऊपर से BGP की नेबर रिलेशनशिप बनाई जा सकती है। टीसीपी 179 आपका वो यूज़ करता है। तो the only thing you have to make sure कि जिन दो आईपीज के बीच में आप BGP की नेबरशिप बना रहे हो वो दो आईपीज आपस में क्या है, रीचेबल है, दैट्स इट। अच्छा, अब इसको थोड़ा सा आपको रिलेट करना पड़ेगा। मान लो आपका एक बहुत बड़ा एंटरप्राइज नेटवर्क है, आप ओएसपीएफ वाली टोपोलॉजी अपनी एज्यूम कर लो। मान लो जो ओएसपीएफ वाली टोपोलॉजी हमने लास्ट क्लास में पढ़ी है, मान लो ये टोपोलॉजी किसी एंटरप्राइज नेटवर्क की इंटरनल टोपोलॉजी है, ये टोपोलॉजी जो मैं कह रहा था।
कि जैसे ये टोपोलॉजी है, अब आप मान लो ये टोपोलॉजी किसी किसी न किसी मतलब इंटरनल मतलब किसी न किसी ऑर्गेनाइजेशन की टोपोलॉजी है। अब आपके इस ऑर्गेनाइजेशन में इंटरनली कई सारे राउटर लगे हुए हैं, कई सारी टोपोलॉजी बनी हुई है। यहाँ पे आपका एक राउटर आईएसपी की तरफ जा रहा है, यहाँ पे एक राउटर आपके आईएसपी की तरफ जा रहा है। अब क्या है कि आईएसपी से आपके कई सारे राउट्स आपके राउटर को दिए जा रहे हैं। आपने डिसाइड किया कि आप BGP जैसा protocol यहाँ पे रन कराओगे। आपने पीईसीई के बीच में मान लो BGP जैसा protocol रन कराया है और BGP जैसे protocol को रन करा के आपके आईएसपी के सारे राउट आपके राउटर पे आ गए। अब आप चाहते हो कि आपके जो राउट यहाँ पे आए हैं वो यहाँ तक चले जाएं, जो राउट यहाँ पे आए हैं वो राउट यहाँ तक चले जाएं। तो आपके पास दो तरीके हैं। या तो आप क्या करो, BGP को ओएसपीएफ में रिडिस्ट्रीब्यूट कर दो, तो सारे के सारे राउट ओएसपीएफ टाइप फाइव एलएसए की फॉर्मेट में यहाँ तक चले जाएंगे। यहाँ पे आप क्या करो, अगेन बी ओएसपीएफ को दोबारा BGP में रिडिस्ट्रीब्यूट कर दो। मतलब आप mutual redistribution between BGP and OSPF करके आप राउट्स को कैरी करके लेके जा सकते हो। बट बात यह है कि मान लो आपके ये BGP के एक लाख प्रीफिक्सेस थे, वो सारे के सारे प्रीफिक्स अगर आप ओएसपीएफ में रिडिस्ट्रीब्यूट कर दोगे तो ओएसपीएफ हैंडल नहीं कर पाएगा। तो हम ऐसा नहीं करते। इस तरह की सिचुएशंस में हम ये कोशिश करते हैं कि आपके जो राउट राउटर इलेवन पे आ रहे हैं वो राउट सीधा किसको दिए जाएं, राउटर एट को। जो राउट राउटर एट पे आ रहे हैं वो राउट सीधा दिए जाएं आपके राउटर इलेवन को। इसलिए हम क्या करते हैं, राउटर इलेवन और राउटर एट के बीच में हम BGP की एक इनडायरेक्ट नेबरशिप बना देते हैं। अब आप सोचो, यहाँ पे एक आपका आईपी एड्रेस है जो लूपबैक का आईपी एड्रेस है, यहाँ पे आपका एक आई आईपी एड्रेस है जो लूपबैक का आईपी है। अगर आप फिजिकल आईपी के ऊपर पेयरिंग बनाओगे और किसी रीजन से आपकी फिजिकल लिंक डाउन चली गई तो आपकी BGP की नेबरशिप फ्लैप करेगी, और एक बार BGP की नेबरशिप फ्लैप करी, डाउन गई, तो उसको अप आने, फिर राउट एक्सचेंज करने, फिर उस राउट को बेस्ट बनाने में टाइम लग जाएगा। तो हम पेयरिंग लूपबैक से लूपबैक करा लेते हैं। अब लूपबैक से लूपबैक जब आप पेयरिंग कराने की बात करोगे तो इन लूपबैक्स का आपस में रीचेबल होना जरूरी है। तो आपको ये मेक श्योर करना पड़ता है कि आपका ये जो इंटरनल नेटवर्क है, अगर मैं इसको अंडरले बोलूं, अगर मैं बोलूं कि ये अंडरले, क्योंकि देखो BGP की नेबरशिप तो इलेवन से एट के बीच में इनडायरेक्ट बनी हुई है ऊपर से काइंड ऑफ हवा में। तो अगर आप ये बोलो कि आपका ये ओएसपीएफ जो है आपका जो आईजीपी protocol आपने यूज कर रखा है, ये मोर लाइक आपके अंडरले protocol की तरह काम करता है, जिसका काम क्या है कि राउटर इलेवन के लूप बैक और राउटर एट के लूप बैक को आपस में रीचेबल कराना। तो मेक श्योर कि आपके इस लूप बैक से लूप बैक तक की रीचेबिलिटी प्रॉपर हो, तब जाके आपका ये राउटर इलेवन और राउटर एट आपस में BGP के नेबर बनेंगे, और जो राउट आप BGP के इस राउटर पे रिसीव करोगे वो यूनिकास्ट, यूनिकास्ट अपडेट मैसेज के थ्रू राउटर एट को दे दिए जाएंगे। अब क्योंकि जो पैकेट बनेगा उसका सोर्स आईपी ये होगा, डेस्टिनेशन आईपी ये होगा, तो जो पैकेट आपके यहाँ से यहाँ की तरफ जाने वाले हैं, बीच के राउटर उनको as a normal unicast packet आगे पास करेंगे, तो उनके राउटर पे कोई राउट आपका मेंटेन, उनको लगेगा कि पैकेट आपके राउटर रेट पे जा रहा है तो राउटर रेट पे डिलीवर हो जाएगा, तो बीच के राउटर पे आपको राउट अवेलेबल नहीं मिलेगा। और ऐसा ही होता है। तो एक इंटरनल नेटवर्क में जब आप मतलब सपोज आप आईबीजीपी इन्वायरमेंट की बात करते हो, हमेशा ये प्रेफर होता है, हमेशा ये प्रेफर होता है कि आईबीजीपी की जो नेबरशिप है ना, वो आप लूप बैक पे ही कराओ। और रीज़न क्या होता है, क्योंकि देखो आईबीजीपी की जब आप बात करते हो तो आई आईबीजीपी में everything is under your control. IBGP में सब आपके ऊपर है। आईबीजीपी में अगर आप देखो तो आपका ही इंटरनल ऑटोनॉमस सिस्टम है, आपने केबलिंग करा रखी है, आपने routing करा रखी है, तो आईबीजीपी में everything is under your control, मतलब आप वो रिडंडेंसी और वो सब मैनेज कर सकते हो। तो इट इज़ ऑलवेज रिकमेंडेड कि भाई आईबीजीपी की जो नेबरशिप है वो लूप बैक पे रखो। लेकिन जब आप ईबीजीपी की नेबरशिप की बात करते हो तो फिर नहीं। आप ये सोचो, आप ये बताओ कि मान लो चलो आपने, ये आपकी कंपनी का एक राउटर था जो एज पे लगा हुआ था और ये दो सर्विस प्रोवाइडर के साथ कनेक्टेड है। जब आप ईबीजीपी इन्वायरमेंट की बात करते हो, जब आप बात करते हो कि आपको BGP दो अलग-अलग ऑटोनॉमस सिस्टम्स के बीच में रन कराना है, करा लो आप लूप बैक से लूप बैक पे, क्या फर्क पड़ेगा। मान लो आपने इस लूप बैक से इस लूप बैक के बीच में आपने BGP चला दिया है, क्या फर्क पड़, अगर फिजिकल लिंक ही डाउन हो गई तो कोई ऑल्टरनेट पाथ तो है नहीं यहाँ पे, तो चाहे लूप बैक से लूप बैक नेबरशिप बनाओ, चाहे फिजिकल से फिजिकल बनाओ, नेबरशिप तो डाउन हो ही जानी है एनीवे। तो क्योंकि ईबीजीपी इन्वायरमेंट की जब आप बात करते हो, जब आप ईबीजीपी इन्वायरमेंट की बात करते हो तो ईबीजीपी इन्वायरमेंट में दो अलग-अलग ऑटोनॉमस सिस्टम्स को कनेक्ट करने के लिए हम टिपिकली एक लिंक को यूज़ करते हैं, एक सर्विस प्रोवाइडर को यूज़ करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पीईसीई के बीच में एक केबल जा रही है। अब आप चाहे लूप बैक पे नेबरशिप बनाओ, चाहे फिजिकल आईपी पे नेबरशिप बनाओ, कोई फर्क नहीं पड़ता ईबीजीपी में। क्यों? क्योंकि एक्चुअल में अगर आपकी फिजिकल मीडिया डाउन चली गई तो लूप बैक से लूप बैक भी नेबरशिप डाउन हो ही जानी है, इसलिए तो ईबीजीपी नेबरशिप रिकमेंडेड होता है कि आप टिपिकली फिजिकल आईपी पे बनाओ। ईबीजीपी की जो नेबर रिलेशनशिप है वो आप फिजिकल आईपी पे बनाओ। आईबीजीपी की जो नेबर रिलेशनशिप है वो आप लूप बैक पे बनाओ। हालांकि ऐसा कोई रूल नहीं है, आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से डिसाइड कर सकते हो, बट टिपिकली आपकी ईबीजीपी की नेबरशिप, ईबीजीपी की जो नेबरशिप है वो आपकी फिजिकल आईपी पे और आईबीजीपी की नेबरशिप आपके लूप बैक आईपी पे बनाई जाती है।
फाइन। अच्छा, पहली बार जब नेबरशिप आ पाती है तो राउटर्स आपके फुल अपडेट्स एक्सचेंज करते हैं, वो सारे अपडेट्स को अपने routing टेबल में इंस्टॉल कर लेते हैं। उसके बाद केवल जब चेंज होता है, जब कोई इंफॉर्मेशन चेंज होती है, केवल तभी आपके अपडेट्स को भेजा जाता है, और जो चेंज होगा केवल वही भेजा जाएगा, बाकी कुछ नहीं भेजा जाएगा। तो after this initial exchange incremental updates are sent as the network information changes. अच्छा, BGP में जैसे जो आपके राउटर्स होते हैं वो आपके नेटवर्क एट्रीब्यूट्स एक्सचेंज करते हैं। अ, कई सारे तरह के आपके नेटवर्क एट्रीब्यूट्स होते हैं जो आपके अपडेट मैसेजेस में एक्सचेंज किए जाते हैं। तो जैसे फॉर एग्जांपल आपका कोई आईजीपी protocol है, कोई भी आपका जैसे आईजीपी protocol है, जैसे मान लो आपका रिप है या आपका ई आई जी आर पी है या आपका ओ एस पी एफ है। अगर इनमें इन सभी routing protocol में मान लो सपोज किसी सबनेट को एडवर्टाइज करना है, मान लो आपके टेन के सबनेट को आपको एडवर्टाइज करना है, तो रिप जब टेन के सबनेट को एडवर्टाइज करेगा तो हॉप काउंट को एज अ मैट्रिक लगा के भेजेगा। जब ई आई जी आर पी आपके टेन के सबनेट को एडवर्टाइज करेगा तो कंपोजिट मैट्रिक जो आपके पास है वो लगा के भेजेगा। ओ एस पी एफ जब इस सबनेट को एडवर्टाइज करेगा तो जो आपकी कॉस्ट है वो आपकी एज अ मैट्रिक लगा के भेजेगा। ऐसे ही आपके बाकी के protocol भी करते हैं। तो जो आईजीपी protocol है वो जब किसी भी प्रीफिक्स की इंफॉर्मेशन को आगे एडवर्टाइज करते हैं तो मैट्रिक इंक्लूड करके भेजते हैं। अब अलग-अलग routing protocol अलग-अलग मैट्रिक यूज करते हैं। BGP जो आपके पास routing protocol है, ऑन the other hand जब आप BGP जैसे routing protocol की बात करते हो, जब ये किसी प्रीफिक्स की इंफॉर्मेशन को आगे की तरफ एडवर्टाइज करता है तो मैट्रिक के नाम पे, मैट्रिक के नाम पे वो something called path attribute add करता है। तो आप पाथ एट्रीब्यूट्स को BGP की रिच मैट्रिक कह सकते हो। मतलब होते घूम फिर के मैट्रिक ही है, बट उसको हम मैट्रिक नहीं बोलते, उसको हम पाथ एट्रीब्यूट, मतलब BGP में एक जो सबनेट है वहां तक जाने के जो एट्रीब्यूट्स हैं उनको हम पाथ एट्रीब्यूट कहते हैं, जिनको आप आईजीपी protocol में टिपिकल मैट्रिक के नाम से रिप्रेजेंट करते हो। तो BGP exchanges path attribute and which are basically BGP rich metric to reach to the destination. अब इन पाथ एट्रीब्यूट में कई सारे एट्रीब्यूट आते हैं, जैसे कि नेक्स्ट हॉप एक एट्रीब्यूट होता है। अगर आप बात करो एएस नंबर, एएस पाथ एक एट्रीब्यूट होता है। आप मान करो ओरिजिन आपके पास एक एट्रीब्यूट होता है, लोकल प्रेफरेंस आपके पास एक एट्रीब्यूट होता है। मतलब डिफरेंट डिफरेंट आपके पाथ एट्रीब्यूट्स आपके प्रीफिक्स में अटैच करके भेजे जाते हैं। तो एक तो ये डिफरेंस है आईजीपी और BGP में कि आईजीपी आपका मैट्रिक लगा के भेजता है और BGP आपका जो पाथ एट्रीब्यूट है वो लगा के भेजता है। दूसरी एक चीज और, मान लो आपको दस प्रीफिक्सेस एडवर्टाइज करने हैं, और वो 10 के 10 प्रीफिक्सेस आपके EIGRP के थ्रू एडवर्टाइज होने हैं। तो अगर आपको EIGRP का अपडेट मैसेज याद हो तो EIGRP क्या करेगा, पहले प्रीफिक्स में bandwidth, load, delay, reliability, MTU ये सारे पैरामीटर अटैच करके भेजेगा। दूसरे प्रीफिक्स में भी ये bandwidth, load, delay, reliability, MTU जो सारे पैरामीटर हैं वो आपके पास अटैच करके भेजेगा। ऐसे करते करते जितने भी प्रीफिक्सेस हैं 10 के 10 प्रीफिक्सेस में EIGRP आपका bandwidth, load, delay, reliability, MTU आपका प्रीफिक्सेस, प्रीफिक्सेस में आपके पास मैट्रिक कंपोनेंट्स अटैच करके भेजेगा। चाहे, चाहे ये सारे सेम क्यों ना हो। मतलब सपोज आपके 10 प्रीफिक्सेस थे और उन सभी प्रीफिक्सेस की bandwidth, load, delay, reliability, MTU setting same थी, फिर भी EIGRP जैसा protocol उन 10 के 10 प्रीफिक्सेस में इंडिविजुअली उन पैरामीटर्स को अटैच करके भेजता है। सिमिलर वे में जैसे OSPF है, भले ही आपके उन 10 प्रीफिक्सेस की कॉस्ट सेम क्यों ना हो, OSPF हर एक प्रीफिक्स में कॉस्ट अटैच करके भेजेगा। सेम गोज फॉर आपका RIP। तो IGP protocol जो भी आपके पास होते हैं, चाहे RIP ले लो, चाहे EIGRP ले लो, चाहे OSPF ले लो, ये सारे के सारे protocol जब आपके प्रीफिक्स को एडवर्टाइज करते हैं तो जो मैट्रिक वैल्यू है वो हर एक प्रीफिक्स में अटैच करके भेजते हैं। इस वजह से आपके जो routing अपडेट है, अपडेट पैकेट है, उसका साइज बढ़ जाता है, क्योंकि एक ही इंफॉर्मेशन अगर आप जो है, एक ही इंफॉर्मेशन अगर आप 10 जगहों पे लगा के भेजोगे तो ऑब्वियसली फिर साइज तो बढ़ेगा। ऑन कंट्रास्ट अगर हम बात करें, ऑन कंट्रास्ट अगर हम बात करते हैं BGP की, तो BGP ऐसा नहीं करता। मान लो सपोज आपको एक डेस्टिनेशन तक जाना है और यहाँ तक जाने के आपके ये पाथ एट्रीब्यूट है, एक डेस्टिनेशन तक जाना है, इस डेस्टिनेशन तक जाने के आपके ये पाथ एट्रीब्यूट्स हैं, और ऐसे ही आपकी दो चार और डेस्टिनेशंस हैं, यहाँ तक जाने के भी आपके कुछ पाथ एट्रीब्यूट हैं और एक्चुअली वो पाथ एट्रीब्यूट सेम है। मतलब मान लो BGP में भी आपको टोटल 10 प्रीफिक्सेस एडवर्टाइज करने हैं और उन 10 के 10 प्रीफिक्सेस के सेम पाथ एट्रीब्यूट हैं, सेम नेक्स्ट हॉप है, सेम एएस पाथ है, सेम ओरिजिन है, सेम लोकल प्रेफरेंस है, सब सेम है। तो BGP ऐसा नहीं करेगा कि उन 10 के 10 प्रीफिक्सेस में इंडिविजुअली आपके इन पाथ एट्रीब्यूट्स को अटैच करे। BGP क्या करता है, जब अपडेट पैकेट बनाता है तो उस अपडेट पैकेट में लिखता है कि ये आपके 10 प्रीफिक्सेस हैं और इन 10 प्रीफिक्सेस के ये पाथ एट्रीब्यूट है, जो भी पाथ एट्रीब्यूट होंगे। मतलब आ, वो ना एक ग्रुप बना देता है, वो आपका एक ग्रुप ऑफ प्रीफिक्सेस, वो एक मतलब जिन प्रीफिक्सेस के पाथ एट्रीब्यूट सेम है उनका एक ग्रुप बना देता है और उस ग्रुप के लिए एक अपडेट मैसेज जनरेट कर देता है। तो BGP एक अपडेट मैसेज जनरेट करेगा, उस अपडेट मैसेज में लिखा होगा कि ये 10 प्रीफिक्सेस हैं और इन 10 प्रीफिक्सेस के ये आपका नेक्स्ट हॉप है, ये आपका ये आपका एएस पाथ है, ठीक है, ये आपका ओरिजिन कोड है, ये आपका लोकल प्रेफरेंस है, वो सारी इंफॉर्मेशन एक बार में ही लगा के दे देता है।
इन ग्रुप ऑफ प्रीफिक्सेस को हम बोलते हैं एन एल आर आई या नेटवर्क लेयर रीचेबिलिटी इंफॉर्मेशन। तो वन एन एल आर आई या one network layer reachability information is basically one set of prefixes. अब हो सकता है कि एक ही प्रीफिक्स, अरे मान लो अगर आपके 10 के 10 प्रीफिक्सेस के अलग-अलग पाथ एट्रीब्यूट होते तो फिर अलग-अलग इन्फॉर्मेशन जाती, बट अभी फिलहाल क्या है, 10 के 10 प्रीफिक्सेस के सेम पाथ एट्रीब्यूट हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। तो वन सेट ऑफ प्रीफिक्सेस मतलब, अ, सेट ऑफ प्रीफिक्सेस आपके पास एन एल आर आई कहा जाता है BGP में उसको, नेटवर्क लेयर रीचेबिलिटी इंफॉर्मेशन। और नेटवर्क लेयर रीचेबिलिटी इंफॉर्मेशन जो आपके पास है it is group of prefixes जिनके कॉमन पाथ एट्रीब्यूट आपको देखने को मिलेंगे। फाइन। तो when, uh, BGP routers, uh, B-, routers running BGP, they exchange network attribute including list of full path BGP AS number, path of the AS numbers that the router should take to reach to the destination network. तो ऐसा होता है कि मान लो सपोज राउटर 1 ने एक सबनेट की इंफॉर्मेशन को नेबर राउटर को एडवर्टाइज किया, तो राउटर 1 अपना एएस नंबर, जैसे मान लो सबनेट ए था, तो जब राउटर 1 ए सबनेट के बारे में नेबर राउटर को बताएगा तो अपना एएस नंबर इंक्लूड करके एट्रीब्यूट में लगा के देता है। अब जब राउटर नंबर 2 उस प्रीफिक्स की इंफॉर्मेशन को दूसरे राउटर को एडवर्टाइज करेगा तो वो एग्जिस्टिंग एएस नंबर को वैसे का वैसा रहने देगा और अपना एएस नंबर उसमें एडिट करके भेज देता है। अब राउटर नंबर 3 ने जब प्रीफिक्स रिसीव किया और जब वो आगे की तरफ एडवर्टाइज करेगा तो जो एग्जिस्टिंग एएस नंबर्स हैं उनको ऐसे कैसा रहने देगा और अपना एएस नंबर लगा के इसमें आगे पास करेगा। कुल मिला के, कुल मिला के ये एक लिस्ट बन जाती है, लिस्ट ऑफ ऑटोनॉमस सिस्टम्स। ये आपकी एक लिस्ट बन जाती है, लिस्ट ऑफ ऑटोनॉमस सिस्टम्स। ये जो लिस्ट ऑफ ऑटोनॉमस सिस्टम्स है, this is a list of autonomous systems जिनको क्रॉस करके आप जो है इस डेस्टिनेशन तक रीच कर सकते हो। तो ये एट्रीब्यूट में लग के जाती है, ये आपका एक पाथ एट्रीब्यूट होता है, उस पाथ एट्रीब्यूट को हम बोलते हैं एएस पाथ एट्रीब्यूट। तो एएस पाथ जो एट्रीब्यूट होता है, एएस पाथ एट्रीब्यूट मतलब क्या होता है? एएस पाथ एट्रीब्यूट मतलब list of AS numbers, list of AS numbers that the prefix has used to traverse to the destination. तो एक राउटर को ये पता रहता है, BGP में एक राउटर को पता रहता है कि एक डेस्टिनेशन तक जाने के लिए टोटल कितने नंबर ऑफ एएसएस क्रॉस करने पड़ेंगे। और ये जो प्रोसेस है, ये प्रोसेस है जिसमें हम एएस की इंफॉर्मेशन को ऐड करे दे रहे हैं, ये प्रोसेस जिसमें आप एएस की इंफॉर्मेशन को आप ऐड कर रहे हो, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं एएस पाथ प्रीपेंडेशन।
तो AS path prependation, AS path prependation is an act, it is an act of adding AS number in the AS path list. तो जैसे जैसे आपका प्रीफिक्स एएस को क्रॉस करके आगे जाता है, आपके हर एक राउटर एएस पाथ को प्रीपेंड करता रहता है, अपना एएस नंबर प्रीपेंड करता है, मतलब इधर लेफ्ट हैंड साइड में आपका अटैच करता रहता है। तो इसीलिए कि अब क्योंकि राउटर को पता होता है, राउटर को पता होता है कि एक डेस्टिनेशन तक जाने के लिए आपका ये जो पाथ है, इस पाथ का मतलब एएस नंबर कितने एएसएस क्रॉस करने पड़ेंगे, क्या है क्या नहीं। तो इस वजह से, इस वजह से इसको हम एक पाथ वेक्टर routing protocol भी बोलते हैं। BGP is known as a path vector routing protocol क्योंकि BGP में जब प्रीफिक्सेस के इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज किया जाता है, BGP में जब आपके प्रीफिक्सेस के इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज किया जाता है, तो उसमें जो आपके एट्रीब्यूट्स, वैरायटी ऑफ जो एट्रीब्यूट्स आपके लग के जाते हैं, जो वैरायटी ऑफ एट्रीब्यूट्स आपके लग के जाएँगे, उन एट्रीब्यूट्स में से एक एट्रीब्यूट आपका होता है एएस पाथ एट्रीब्यूट। तो वो एएस पाथ एट्रीब्यूट बताता है कि एक डेस्टिनेशन तक जाने के लिए कौन से, मतलब अगर आप इस पाथ को लोगे तो ये आपके नंबर ऑफ एएसएस यहाँ पे आपके पड़ेंगे। तो routers running BGP exchange network attribute including a list of full path BGP AS numbers uh, that the router should take to reach the destination network. That is why it is known as path vector routing protocol. अच्छा, ये नहीं पता लगता कि उस एएस के अंदर कितने राउटर हैं, क्या है क्या नहीं, मतलब एएस की डिटेल नहीं पता लगती। केवल ये पता लगेगा कि अगर आपको इस डेस्टिनेशन तक जाना है तो यहाँ तक जाने के आपके ये तीन एएसएस हैं। ये नहीं पता लगेगा कि आपके, आ, उस एएस के अंदर कितने राउटर हैं, क्या है क्या नहीं, वो सब नहीं पता लगेगा। BGP does not show the details of the topologies within the autonomous system. केवल ये पता लगेगा कि यहाँ तक जाना है तो आपके तीन टोटल आपके एएसएस क्रॉस करने पड़ेंगे। तो BGP में जो एएस पाथ लिस्ट है वो आपकी एएसएस को रिप्रेजेंट करती है कि कितने नंबर ऑफ एएसएस आपको डेस्टिनेशन तक जाने के इन टोटल यूज करने पड़ेंगे। Okay, just, just wait a minute ना। ओके, तो BGP का जो करंट वर्जन है वो है आपका version four, latest version of the BGP R F C four two seven one में डिफाइंड है। BGP के चार वर्जन आ चुके हैं आज तक, और जो लेटेस्ट वर्जन है वर्जन फोर है, और ये आपका सबनेटिंग, वी एल एस एम, ये सब चीज़ों को सपोर्ट करता है। ये हमने ऑलरेडी बात कर लिया। internal routing protocols आपके लिस्ट ऑफ नेटवर्क अनाउंस करते हैं along with the metric value to reach to the destination. In contrast जो आपका BGP होता है वो आपके नेटवर्क लेयर रीचेबिलिटी इंफॉर्मेशन, जिनको आप पाथ एट्रीब्यूट कहते हो, पाथ वेक्टर कहते हो, वो अनाउंस करता है, और including the path attributes. BGP guarantees a loop free path using the AS path attribute, मतलब एएस पाथ एट्रीब्यूट यूज करते हुए BGP गारंटी है लूप फ्री पाथ आपका डिफाइन करता है। तो सिंपल सा फंडा होता है, सिंपल सा लूप कैसे अवॉइड होता है BGP में, सिंपल सा फंडा है कि एएस पाथ लिस्ट को यूज करते हुए BGP आपका लूप अवॉइड कर देता है। मतलब सपोज मैंने कोई आपका प्रीफिक्स एडवर्टाइज किया, मैंने अपना एएस नंबर लगा के दिया, इसने जब आगे पास किया तो उसने अपना एएस प्रीपेंड कर दिया, उसने जब आगे पास किया तो उसने अपना एएस प्रीपेंड कर दिया, और इसने उठा के वही प्रीफिक्स मेरे को वापस कर दिया। तो सिंपल सा फंडा है कि अगर एएस पाथ लिस्ट में, अगर एएस पाथ लिस्ट में आपका खुद का ऑटोनॉमस सिस्टम आता है, अगर एएस पाथ लिस्ट में आपका खुद का ऑटोनॉमस सिस्टम आता है तो आप उस प्रीफिक्स को एक्सेप्ट नहीं करोगे, क्योंकि ये माना जाएगा कि वो प्रीफिक्स आपके एएस से ऑलरेडी होके जा चुका है। तो मतलब एएस पाथ लिस्ट को यूज करते हुए BGP में लूप अवॉइडेंस किया जाता है। बट ये काम केवल आई ई BGP में हो सकता है, आई BGP में नहीं होता ये काम, क्योंकि दिक्कत ये है कि एएस पाथ प्रिपेंडेशन, एएस पाथ को ऐड करके आगे भेजना केवल और केवल ई BGP में होता है। आई BGP के केस में एएस पाथ को प्रिपेंड करके नहीं भेजा जाता, क्योंकि मान लो आपके तीन राउटर हैं और यहाँ से आप राउट को रिसीव करके आगे पास कर रहे हो और अपना एएस नंबर लगा के दे रहे हो, तो क्योंकि ये राउटर भी आपके ही एएस का पार्ट है तो वो फिर उस प्रीफिक्स को एक्सेप्ट नहीं करेगा, क्योंकि AS path list will contain your own AS. तो सिंस मतलब आई BGP की जब आप बात करते हो तो आई BGP में एएस पाथ प्रिपेंड नहीं होता है। तो अगर आई BGP में एएस पाथ की इंफॉर्मेशन अटैच होकर नहीं जाती तो लूप बनने का चांस है। तो ऐसा ना हो, इसलिए सिंपल सा रूल होता है कि आई BGP से राउट रिसीव करके दूसरे आई BGP को हम राउट देते ही नहीं है। मतलब एक आई BGP से राउट रिसीव करके हम दूसरे आई BGP को राउट नहीं देंगे ताकि कोई लूप ना बने। मतलब अगर आपकी पेयरिंग ऐसा है कि राउटर वन से राउटर टू BGP की नेबरशिप है, राउटर टू से राउटर थ्री BGP की नेबरशिप है, तो जो आपका राउट आपने, जो आपका राउट आपने रिसीव किया वो राउट आप आगे की तरफ एडवर्टाइज नहीं करोगे, या जो राउट आपने रिसीव किया वो राउट आप आगे की तरफ एडवर्टाइज नहीं करोगे। तो आई BGP के केस में ये सिंपल सा फंडा है कि आई BGP में routes receive from one of the IBGP neighbours are not advertise to the other IBGP neighbour. इसीलिए अगर आप चाहते हो कि आपके जो राउट्स की इन्फॉर्मेशन है वो राउट्स की इन्फॉर्मेशन सभी राउटर पे अवेलेबल हो, तो आपको BGP की फुल मैश पेयरिंग आपको with in the autonomous system करानी पड़ती है। फुल मैश आई BGP पेयरिंग आपको यहाँ पे करानी पड़ती है।
तो आईबीजीपी में आपको फुल मेश पेयरिंग करानी पड़ेगी, क्योंकि आईबीजीपी में आपके एएस पाथ प्रिपेंडेशन नहीं होता और एएस पाथ प्रिपेंडेशन नहीं होगा तो लूप बनने का चांस है, ऐसा ना हो इसलिए आईबीजीपी में रूल बना दिया गया कि आईबीजीपी से राउट रिसीव करके दूसरे आईबीजीपी को आप राउट दे नहीं सकते, और अगर राउट ही एडवर्टाइज नहीं होगा तो रीचेबिलिटी नहीं होगी, ऐसा ना हो इसलिए आपको BGP में फुल मैश नेबरशिप आपको बनानी पड़ती है। आईबीजीपी इन्वायरमेंट में every router must be neighbour with every router so that आपके BGP के राउट्स अपडेट एक्सचेंज किए जाएं। इसके कई ऑल्टरनेट सॉल्यूशंस भी हैं, इसके कई सारे आपके ऑल्टरनेट सॉल्यूशंस भी हैं, जैसे कि आपका राउटर फैक्टर होता है, कन्फेडरेशन होता है, इसके कुछ ऑल्टरनेट सॉल्यूशंस भी आपको देखने को मिल जाएंगे। Now design point of view से जब आप बात करते हो तो आप चार तरीके की टोपोलॉजीज BGP में बना सकते हो। BGP में जब भी आप डिज़ाइन पॉइंट ऑफ व्यू से बात करोगे तो टोटल चार तरीके की टोपोलॉजी आप बना सकते हो। एक होती है single homed. Single home topology कुछ इस तरीके से होती है जहाँ पे आपके, अगर हम कस्टमर और प्रोवाइडर मान लें तो जहाँ पे आपके कस्टमर और प्रोवाइडर के बीच में केवल एक ही लिंक लगी हुई है। तो अगर आपके कस्टमर और प्रोवाइडर के बीच में केवल एक ही केबल लगी हुई है तो इस तरह का सिनेरियो आपका सिंगल होमिंग सिनेरियो कहा जाता है। सिंगल होम का मतलब single link between the devices. तो आपका ये एंटरप्राइज नेटवर्क है, ये एंटरप्राइज एएस नंबर है, ये आपका सर्विस प्रोवाइडर है, इन दोनों के बीच में केवल आपकी एक केबल है और एक ही आपकी BGP की सेशन एस्टैब्लिश है। तो सिंगल होमिंग एनवायरनमेंट में BGP रन कराना रिकमेंडेड नहीं होता। बेटर क्या रहेगा कि आप यहाँ से डिफ़ॉल्ट राउट फ्लड करवा लो और यहाँ पे आप आगे डिफ़ॉल्ट राउट दे दो, नेट वैट करा लो, वो ज़्यादा बेटर रहेगा। क्योंकि वैसे भी अगर आपका सिंगल होम कनेक्शन है तो आप कुछ पाथ मैनिपुलेशन वगैरह कर नहीं पाओगे, आप कोई पाथ मैनिपुलेशन या ऐसा कुछ कर नहीं सकते। तो सिंगल होमिंग एनवायरनमेंट में कॉस्ट इफेक्टिव सॉल्यूशन है, आपको अपने ऑटोनॉमस सिस्टम को अगर आपको सर्विस प्रोवाइडर से कनेक्ट करना है तो एक कॉस्ट इफेक्टिव सॉल्यूशन है, बट कोई रिडंडेंसी नहीं है यहाँ पे और रिकमेंडेड नहीं है कि आप यहाँ पे BGP रन कराओ। हालांकि अगर मल्टीपल कनेक्शंस हैं तो आप रन करा सकते हो। अच्छा, डुअल होम्ड, डुअल होम्ड का मतलब होता है कि मल्टीपल कनेक्शंस हैं आपके एंटरप्राइज नेटवर्क के एक सर्विस प्रोवाइडर के साथ मल्टीपल कनेक्शंस हैं। अब हो सकता है कि वो कनेक्शन सेम राउटर पे हो, हो सकता है कि वो कनेक्शन अलग-अलग राउटर पे हो। की पॉइंट यहाँ पे ये है कि सेम आपका सर्विस प्रोवाइडर है, मतलब सेम एएस नंबर है सामने वाला भी, उससे मल्टीपल कनेक्शन है, मतलब दो कनेक्शन एटलीस्ट तो है। तो इस तरह का सिनेरियो आपका डुअल होमिंग सिनेरियो कहा जाता है, जहां पे आपका जो एंटरप्राइज नेटवर्क है, ठीक है, वहां से दो कनेक्शंस आपके प्रोवाइडर नेटवर्क की तरफ जाते हैं, बट आपका ये सेम आईएसपी है, दोनों राउटर्स आपके सेम आईएसपी को बिलोंग करते हैं।
अब इसमें क्या है, एडवांटेज ये है कि आपकी एटलीस्ट कुछ रिडंडेंसी है, यहाँ पे एटलीस्ट आपकी कुछ ना कुछ आपकी रिडंडेंसी आपको देखने को मिलती है। लेकिन डिसएडवांटेज ये है कि एक ही आईएसपी है, तो अगर वो आईएसपी में कुछ गड़बड़ हो गई तो फिर आपके दोनों कनेक्शंस काम करने बंद कर देंगे। तो डुअल होमिंग सिनेरियो इतना पॉपुलर नहीं है, मतलब करते हैं यूज़, ऐसा नहीं कि नहीं करते। एक ही हमने यहाँ तीन कनेक्शन ले रखे हैं यू ब्रॉडबैंड से, तो हालाँकि हम कोई BGP नहीं यूज़ कर रहे हैं, बट एक बस बताने, अब कहीं भी मान लो अगर किसी लोकेशन में कोई दूसरा सर्विस प्रोवाइडर है ही नहीं तो क्या करोगे फिर, तो फिर वहाँ पे आपको एक ही सर्विस प्रोवाइडर से मल्टीपल कनेक्शन लेने पड़ सकते हैं। तो सिंगल होमिंग में सिंगल कनेक्शन, डुअल होमिंग में डुअल कनेक्शन, लेकिन प्रोवाइडर सेम है। मल्टी होमिंग सिनेरियो में आपको ये अलाउ किया जाता है कि आप एक नहीं एटलीस्ट दो प्रोवाइडर से कनेक्शन लेके रखो, एक ही कनेक्शन लेना है, लेकिन मतलब एक प्रोवाइडर से एक कनेक्शन, दूसरे प्रोवाइडर से दूसरा कनेक्शन, एक ज़्यादा कनेक्शन नहीं रखते हम। तो सिंगल सिंगल मल्टी होम का मतलब ये है कि आपके मल्टी होम का मतलब मल्टीपल आईएसपीज, जैसे दो आईएसपीज हो गई, इन दोनों आईएसपीज के साथ आपका जो है आपको कनेक्शन करना है और एक ही एक कनेक्शन होना चाहिए, सिंगल सिंगल कनेक्शन होना चाहिए। और डुअल मल्टी होम का मतलब, डुअल मल्टी होम आपकी बेस्ट सिनेरियो है। डुअल मल्टी होम के केस में अगर हम बात करें तो आप ऐसा करते हो कि आप full mesh type of scenario, मतलब इस तरीके से आप रखते हो एक्चुअली, इस तरीके से। एक्चुअल में ये ऐसे कनेक्टेड है, अगर आप सोचो तो ये ऐसे कनेक्टेड है, ये ऐसे कनेक्टेड है, वो दिख नहीं रहा है, ठीक है, बट क्योंकि आपके इन दोनों के बीच में भी BGP चल रहा है, यहाँ भी BGP चल रहा है, तो मतलब ये ऐसे कनेक्टिविटी भी है और ऐसे कनेक्टिविटी भी है। तो चाहे आप इसको ऐसे समझ लो, चाहे आप ऐसे समझ लो, बात एक ही है। तो डुअल मल्टी होम का मतलब ये होता है कि आपका जो एंटरप्राइज राउटर है, जो आपका कस्टमर एज राउटर है, ये आपके दोनों आईएसपीज के साथ कनेक्टेड रहेगा, ताकि आपकी जो रिडंडेंसी है वो थोड़ी और बेटर हो जाए। हालाँकि दिक्कत ये है इस तरह के सिनेरियो में इशू आपको ये फेस करने को मिलेगा, कॉस्टली बहुत हो गए, मतलब आप सोचो कि चार कनेक्शंस आपको लेके चलने पड़ेंगे, तो थोड़ा सा कॉस्टली सॉल्यूशन है, बट एक इंटरप्राइज नेटवर्क के पॉइंट ऑफ व्यू से आपका ये बेस्ट सॉल्यूशन है, क्योंकि ये आपका बहुत हाई रिडंडेंसी आपके पास ऐड करता है। तो डिज़ाइन पॉइंट ऑफ व्यू से आपके चार चार तरह के, ये चार तरह के कनेक्शंस आपके पास हो सकते हैं। अब ये आपको यहाँ पे दिख जाएगा, वैसे अगर आप इसमें से पढ़ना चाहोगे ना तो यहाँ भी दिखेगा। ठीक है, हू नीड्स BGP यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है, देखो कह रहा है कि मान लो जैसे ऐसा कनेक्शन है, सब्सक्राइबर है और आईएसपी है, कोई कोई एक डिफॉल्ट राउट दे दो, नेट करा लो, दैट्स इट, कोई BGP जैसे protocol को रन कराने की जरूरत नहीं है। Static static routes are all that is needed in single home topology, कोई मतलब नहीं है आप किसी भी तरीके का कोई BGP जैसी चीज़ रन कराओ। ठीक है, आ, जो ट्रैफिक आएगा जो ट्रैफिक जाएगा सब एक ही लिंक से होके आ रहा है जा रहा है, तो उस केस में आपको BGP जैसा protocol रन कराने की ज़रूरत नहीं है। बट अगर आपके मल्टीपल एक्सटर्नल नेबर्स हैं, आपको उनसे कनेक्शन करना है, तो जैसे आपके आपका सब्सक्राइबर है और आपका आईएसपी है और आपके मल्टीपल केबल्स वगैरह लगा रखी हैं और इनसे आपका कनेक्शन करना है, तो इस तरह के केस में जब आपके multi homing multi homing scenario आपके पास है तो we must consider incoming and outgoing advertisements and resulting traffic on each link. मतलब आप चाहते हो कि ट्रैफिक जाए यहाँ से आए यहाँ से, ऐसा कुछ करना चाहते हो, तो उस तरह की सिचुएशंस में फिर कहीं ना कहीं आप BGP जैसे protocol को रन करा सकते हो। तो BGP एक बहुत कॉमन protocol है मल्टी होमिंग सिनेरियो में रन कराए जाने के लिए। तो मल्टी होमिंग सिनेरियोज में जब आप रन कराने की बात करते हो तो यहाँ पे आपको जो है BGP जैसा protocol आपको देखने को मिलेगा। हालांकि BGP में काफ़ी चीज़ें फिर आपकी जैसे कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाती है, मेजरली आपके पास BGP में कॉम्प्लेक्सिटी आपके पास बढ़ेगी, जहाँ पे आप जो है थोड़ा सा आपको ध्यान देते हुए चलना पड़ेगा कि कहीं इनकरेक्ट नेटवर्क एडवर्टीजमेंट्स ना कर दो, ऐसा ना कर दो कि कहीं आप जो है नेबर ही गलत डिफाइन कर दो, एएस गलत डिफाइन कर दो, वो सब आप ना कर दो। फाइन। तो चार तरह की टोपोलॉजीज आप देख पाओगे। सिंगल होम BGP रिक्वायर्ड नहीं है, डुअल होम चला सकते हो, सिंगल मल्टी होम चला सकते हो, डुअल मल्टी होम में BGP वगैरह आप रन करा सकते हो। एक और केस में आप BGP रन कराना चाहोगे, जैसे मान लो आपका एक यूज़र है और ये आपके इंटरनेट के एक सर्वर पे जाना चाहता है। अब दिक्कत ये है कि आपने अपने एंटरप्राइज नेटवर्क से सर्विस प्रोवाइडर से कनेक्ट करते वक्त आपने BGP चला रखा है, आपने मतलब पी, आपने सी और पी के बीच में आपने BGP जैसा protocol आपने रन करा रखा है। दिक्कत ये है, यूज़र जब ट्रैफिक सेंड करेगा सर्विस प्रोवाइडर थ्री के पास, तो सर्विस प्रोवाइडर थ्री ये देखेगा कि यहाँ तक जाने के दो रास्ते अवेलेबल हैं, तो इन दो रास्तों में से कौन सा पाथ बेटर है। अब इस सर्विस प्रोवाइडर थ्री ने देखा कि अगर मैं ऊपर से जाऊंगा तो एक दो तीन, मतलब टोटल एक दो तीन नंबर ऑफ एएसएस हमें क्रॉस करने पड़ेंगे, और नीचे से जाऊंगा तो केवल एक और दो एएस क्रॉस करना पड़ेगा। तो हो सकता है कि आपका जो एंटायर ट्रैफिक है वो ट्रैफिक आपके ऑटोनॉमस सिस्टम से होके जाना शुरू हो जाए। तो when using BGP to connect to more than one service provider, we run the risk of the autonomous system becoming the transit autonomous system. मतलब ऐसा हो सकता है कि यूजर से सर्वर की तरफ जाने वाला ट्रैफिक आपके ऑटोनॉमस सिस्टम्स के राउटर से होके जाना शुरू हो जाए। तो जैसे user connect to service provider three routes through the enterprise network AS number 500 to reach to the server this one. अब बात यह है कि क्योंकि यहाँ से आपका एएस पाथ लिस्ट शॉर्टर है तो आपके इस पाथ को प्रेफर किया जाएगा, और अगर आपका एएस नंबर ट्रांजिट बन गया और सारा का सारा इंटरनेट का ट्रैफिक आपके एएस से होके जाता है तो फिर ऑब्वियसली आपके राउटर्स पे लोड वगैरह ज़्यादा आ जाएगा।
तो अब हम चाहेंगे कि हम कुछ routing पॉलिसीज लगा के अपने ऑटोनॉमस सिस्टम को ट्रांजिट बनने से बंद करें। तो हम चाहेंगे कि हम ट्रांजिट ना बने आपके उस ट्रैफिक के लिए जो ट्रैफिक आपके यूजर से सर्वर की तरफ जाता है। तो instead of using the default BGP routing policy, transit routing can be avoided by applying the outgoing BGP policies that allows the local BGP routes to be advertised to the other autonomous system. तो हम क्या करेंगे, देखो ऐसा है, क्यों आपका ये सर्विस प्रोवाइडर क्यों आपको एज अ ट्रांजिट मानते हुए चल रहा है यहाँ तक जाने के लिए? हो क्या रहा है कि ये जो सबनेट है, ये सबनेट आपको दिया गया ताकि आप यहाँ तक जा सको। अब आपने इसी सबनेट को इस सर्विस प्रोवाइडर को एडवर्टाइज कर दिया है, क्योंकि बाय डिफॉल्ट BGP में राउट एडवर्टीजमेंट होगा। तो अब इस सर्विस प्रोवाइडर को जब आपने राउट एडवर्टाइज किया तो दो A S S, A S number चार सौ और ए एस नंबर पाँच सौ, दो ए एस एस के साथ एडवर्टाइज किया गया। जबकि यही सबनेट जब ऊपर से घूम के आ रहा है तो टोटल तीन ए एस एस के साथ आ रहा है। तो इस सर्विस प्रोवाइडर को लग रहा है कि यहाँ तक जाने का ये पाथ ज़्यादा शॉर्टेस्ट है, तो वो सारा का सारा ट्रैफिक आपके एएस से होकर भेज दे रहा है। तो हम क्या कर सकते हैं, हम एक पॉलिसी लगा सकते हैं जिसमें हम क्या करेंगे, केवल और केवल अपने ही ऑटोनॉमस सिस्टम के जो राउट हैं उनको एडवर्टाइज करेंगे। जो राउट हमें मिले हैं हम उनको एडवर्टाइज करेंगे ही नहीं। जो राउट आपको मिले हैं जब आप उनको एडवर्टाइज ही नहीं करोगे तो इस राउटर को कभी पता ही नहीं चलेगा कि यहाँ तक जाने के लिए आप भी ट्रांजिट हो सकते हो। एज अ रिजल्ट ये राउटर कभी भी यहाँ तक जाने के लिए आपके ऑटोनॉमस सिस्टम की तरफ ट्रैफिक पास नहीं करेगा, वो ट्रैफिक आपका हमेशा ऊपर से होके ही आएगा। सो, कई सारे सिचुएशंस में हम डिफ़ॉल्ट BGP की routing पॉलिसीज़ को ओवरराइट करके हम अपने हिसाब से आउटगोइंग BGP पॉलिसीज अप्लाई कर सकते हैं, जिसके हिसाब से आपके हम केवल अपने लोकल प्रीफिक्सेस जो आपके हैं उनको ही एडवर्टाइज करेंगे, जो प्रीफिक्स हमें मिले हैं हम उनको एडवर्टाइज नहीं करेंगे। सिंपल सा फंडा है, अगर राउट दोगे तो डेटा आएगा, राउट और डेटा की डायरेक्शन अपोजिट होती है। तो अगर आपने राउट रिसीव किया है तो आप डेटा दोगे, और अगर आप राउट दे रहे हो तो डेटा तो आएगा। तो अगर आप राउट ही नहीं दोगे, जो राउट आपने रिसीव किया है अगर आप वो राउट ही एडवर्टाइज नहीं करोगे तो ये राउटर कभी भी आपको डेटा भी पास नहीं करेगा। तो सब हम नहीं चाहते कि हम इंटरनेट के राउटर्स के लिए ट्रांजिट राउटर बने, तो उस इंटरनेट ट्रांजिट routing की इशू को रिजॉल्व करने के लिए हम यहाँ पे कुछ पॉलिसीज लगाने की कोशिश करेंगे। तो इंटरनेट ट्रांजिट routing आपकी एक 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 कॉन्सेप्ट है जहाँ पे आपका ऑटोनॉमस सिस्टम इंटरनेट के ट्रैफिक के लिए ट्रांजिट बन सकता है। इससे बचने के लिए आपको BGP में अगर आपने रन करा रखा है तो आपको कुछ पॉलिसीज लगाना कंसीडर करना चाहिए।
और सिमिलर वे में ब्रांच ट्रांजिट routing, एक तो इंटरनेट ट्रांजिट routing और एक आपकी ब्रांच ट्रांजिट routing. तो आप एक टोपोलॉजी मानते हुए चलो, आप एक टोपोलॉजी कंसिडर करते हुए चलो, ये टोपोलॉजी आपकी एक मल्टी होमिंग टोपोलॉजी है जहाँ पे आपके राउटर 31, 41, 51, 52 ये सब आपके पास कनेक्टेड हैं। ये आपका एम्प्लेस सर्विस प्रोवाइडर है, ये दो दो सर्विस प्रोवाइडर आपने लगा रखे हैं। तो जितने भी राउटर्स हैं ये आपके कॉन्फ़िगर्ड हैं आपके इस तरीके से। सभी राउटर्स के लिए सर्विस प्रोवाइडर 2 आपका प्रेफर होना चाहिए। मतलब ऐसी कन्फिगरेशन आपने BGP में करी है कि सभी राउटर्स के लिए सर्विस प्रोवाइडर 2 प्रेफर किया जाएगा इस सर्विस प्रोवाइडर 1 के ऊपर। ये जितने भी राउटर हैं ये अपने सबनेट एडवर्टाइज कर रहे हैं, सभी के सभी राउटर्स अपने सबनेट्स को एडवर्टाइज कर रहे हैं। All the routers, all the routers peer advertise all the routes via eBGP and service provider router. All the routers set the local preference to higher value ताकि आपका ट्रैफिक यहाँ से होके जाए। That is fine. Now the traffic between the sites uses service provider in both the direction. मतलब जो मतलब यहाँ से यहाँ तक जो ट्रैफिक जाएगा वो सर्विस प्रोवाइडर 2 के थ्रू जाएगा और जो आएगा वो भी सर्विस प्रोवाइडर थ्रू के टू के थ्रू ही आएगा। तो मतलब ब्रांच से ब्रांच जाने के लिए आपका जो प्रेफर्ड सर्विस प्रोवाइडर है वो आपका सर्विस प्रोवाइडर नंबर 2 है। तो जो ट्रैफिक जाएगा वो जाएगा भी सर्विस प्रोवाइडर 2 से और जो आएगा वो आएगा भी सर्विस प्रोवाइडर 2 से, ऐसा हमने पॉलिसी लगा रखी है। तो इसको हम बोलते हैं सिमेट्रिक routing. सिमेट्रिक routing में मतलब जो ट्रैफिक जिस पाथ से जा रहा है उसी पाथ से वापस होकर जा रहा है। तो मतलब ये थोड़ा ईजी रहेगा कि भाई अगर कुछ इश्यू हो गया तो हम इसी पाथ को ट्रबल शूट करेंगे, दूसरे पाथ को हम थोड़ी ना ट्रबल शूट करेंगे। थोड़ा सिमेट्रिक routing करने में थोड़ा ट्रबल शूटिंग वगैरह थोड़ा ईजी हो जाता है। अगर ऐसा होता कि जाने के लिए ये पाथ यूज कर रहा है और आने के लिए ये पाथ यूज कर रहा है, मतलब आपका सर्विस प्रोवाइडर 2 ट्रैफिक सेंड करने के लिए और सर्विस प्रोवाइडर 1 ट्रैफिक को रिसीव करने के लिए, तो कहीं ना कहीं आपकी ट्रबल शूटिंग थोड़ा सा इशू क्रिएट करती है। तो यहाँ पे जो आपकी राउट, अब सपोज अगर ये सर्विस प्रोवाइडर डाउन चला गया तो ये सभी के सभी router via this service provider एक दूसरे तक रीच कर सकते हैं। तो ये अभी जो यहाँ पे routing हो रखी है, अभी जो आपने routing पॉलिसीज वगैरह अप्लाई कर रखी हैं, ये एक डिटर्मिनिस्टिक routing का एग्जाम्पल है। डिटर्मिनिस्टिक routing का एग्जाम्पल होने का मतलब ये है कि मतलब आपकी जो routing है, जो ट्रैफिक फ्लो है, वो प्री डिटरमाइंड है कि यहीं से जाएगा यहीं से आएगा, प्रिडिक्टेबल है बेसिकली। मतलब जब आपका ट्रैफिक फ्लो साइट्स के बीच में प्रिडिक्ट, प्री डिटरमाइंड और प्रिडिक्टेबल है तो इस तरीके की routing को आप डिटर्मिनिस्टिक routing की डेफिनेशन बोलते हो। अब मान लो कुछ गड़बड़ हो गई, मान लो कुछ ना पाथ फेल हो गया, मान लो आपका ये सर्विस प्रोवाइडर फेल हो गया किसी भी रीजन से, सब सही चल रहा था, ट्रैफिक जैसे जाना था वैसे जा रहा था, जैसे आना था वैसे आ रहा था, मतलब डिटर्मिनिस्टिक routing थी। डिटर्मिनिस्टिक routing जाने का मतलब है कि आपका जो ट्रैफिक फ्लो है आपके between the between the branches, ये आपका प्री डिटरमाइंड है और आपका प्रिडिक्टेबल है। अचानक क्या हुआ, किसी रीजन से ये लिंक डाउन चली गई। इस, इस राउटर 31 की किसी रीजन से ये लिंक डाउन चली गई, तो राउटर 31 अपने सारे के सारे ट्रैफिक को सर्विस प्रोवाइडर 1 को दे देगा, क्योंकि सर्विस प्रोवाइडर 2 से उसकी रीचेबिलिटी ब्रेक हो गई। अब सर्विस प्रोवाइडर 1 जो आपके पास है, इसको ट्रैफिक एक्चुअल में सर्विस प्रोवाइडर 2 को भेजना चाहिए था और वहाँ से ट्रैफिक आपके आगे की तरफ जाना चाहिए था। लेकिन फे-, एक फेलोवर सिनारियो में जहाँ पे आर थर्ट, एक फेलोवर सिनारियो में जहाँ पे आपका आर थर्टी वन की एमप्लस सर्विस प्रोवाइडर 2 से रीचेबिलिटी ब्रेक हो जाने की वजह से आर थर्टी वन आपके सर्विस प्रोवाइडर 1 को अपना बेस्ट पाथ चूज करते हुए चलता है और MPLS service provider number 1 instead of sending the traffic via service provider 2, ये आपका एक दूसरे ब्रांच से होके सारा का सारा ट्रैफिक आगे की तरफ भेज देता है। मतलब ये जो आपकी ब्रांच नंबर 41 है, ये आपके एक ट्रांजिट ब्रांच की तरह काम कर रही है between site number 3 and site number 5 for example. अब दिक्कत यह है कि अगर यहाँ से यहाँ तक जाने का सारा ट्रैफिक आपके इस ब्रांच नंबर 41 से होके जाएगा तो इस ब्रांच 41 के राउटर पे ओवरहेड बढ़ेगा, आपके जो सर्किट्स हैं वो ओवर यूटिलाइज या ओवर सैचुरेटेड कंसिडर किए जाएँगे। अब जो routing है वो प्रेडिक्टेबल नहीं है, अनप्रेडिक्टेबल है, नॉन डिटर्मिनिस्टिक है, समझ में नहीं आ रहा पैकेट कहाँ से जा रहा है कहाँ से आ रहा है। हो सकता है कि पैकेट यहाँ से यहाँ की तरफ गया, यहाँ से आपके यहाँ की तरफ गया, फिर यहाँ से यहाँ गया, फिर यहाँ से ऐसे ऐसे चला गया फॉर एग्जाम्पल। तो routing pattern can be unpredictable, unpredictable and non deterministic. Traffic from R thirty one में फ्लो थ्रू आर फोर्टी वन, मतलब ट्रैफिक आपके 31 से, अ, 50 यहाँ तक जाने के लिए ट्रैफिक आपके 41 से होके जा रहा है, बट वापसी का जो ट्रैफिक है, जो ट्रैफिक वापस आ रहा है वो ट्रैफिक आपके दूसरे, किसी दूसरे पाथ को लेके आ रहा है, ऐसे ऐसे आ जा रहा है। तो ट्रैफिक जा कहीं और से रहा है, आ कहीं और से रहा है, तो इस तरह की सिचुएशंस में आपके इश्यूज, दिस प्रिवेंट्स, मतलब, मतलब ये आपकी डिफरेंट डिफरेंट तरह की आपकी इश्यूज होती है। इसमें this prevents the deterministic routing and it complicates the troubleshooting. इसीलिए जब मल्टी होमिंग सिनारियो की बात करते हो, जहां पे आपका एक enterprise network multiple service provider के साथ कनेक्टेड है, जब आप मल्टी होमिंग सिनारियोज की बात करते हो तो आपको कुछ ऐसा कॉन्फ़िगर करना पड़ता है इन राउटर्स पे, ताकि आप, मतलब कुछ ऐसी पॉलिसीज आपको कॉन्फ़िगर करनी पड़ती हैं जिनको यूज करने के बाद आपकी राउटर्स कभी भी ट्रांजिट राउटर की तरह काम ना करें। जिनको यूज करने के बाद ये जितने भी राउटर्स हैं, multi homing environment should be configured so that branch routers cannot act as a transit router. कुछ भी हो जाए, आपके एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच तक जाने का ट्रैफिक किसी तीसरी ब्रांच से होके नहीं जाना चाहिए, अदरवाइज इस ब्रांच के राउटर्स पे आपका जो ओवरहेड है वो ओवरहेड बहुत ज्यादा बढ़ेगा। So we can configure some policies for that as well. Transit routing can be avoided by configuring some outbound route filtering policies on the branch side. Branch, ये जो ब्रांच साइड है, जो राउट ये लर्न करेगा, जैसे मान लो सपोज इस सबनेट की इंफॉर्मेशन इसने लर्न करी है, ये एडवर्टाइज नहीं करेगा, और जब राउट एडवर्टाइज नहीं करेगा तो ट्रैफिक भी नहीं आएगा। तो transit routing can be avoided by configuring outbound route filtering at each branch site. Branch sites do not advertise what they learn from the WAN, but advertise only local subnet. तो ये राउटर अपने लोकल सबनेट एडवर्टाइज करेगा, ये राउटर अपने लोकल सबनेट एडवर्टाइज करेगा, ये राउटर्स अपने लोकल सबनेट एडवर्टाइज करेंगे, लेकिन इस राउटर को जो राउट मिला है वो राउट ये आपके आगे की तरफ एडवर्टाइज नहीं करेगा, ताकि ये राउटर कभी भी ट्रांजिट राउटर की तरह काम ना करे। तो इन बोथ द केस इस तरीके की routing को हम ब्रांच ट्रांजिट routing कहते हैं, जहां पे आपके एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच का ट्रैफिक किसी तीसरी ब्रांच से होकर जा सकता है। तो इंटरनेट ट्रांजिट राउटर में, इंटरनेट ट्रांजिट routing में आपका जो ऑटोनॉमस सिस्टम है वो आपके इंटरनेट पे जाने के लिए जो ट्रैफिक है, इंटरनेट के ट्रैफिक के लिए ट्रांजिट बन सकता है। और ब्रांच ट्रांजिट routing की अगर जो बात करोगे तो एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच तक जाने वाला जो ट्रैफिक है वो ट्रैफिक आपके किसी तीसरी ब्रांच से होकर जा सकता है। दोनों ही तरह की सिचुएशंस में आपकी प्रॉब्लम्स आएंगी, उनको अवॉइड करने के लिए आपको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ BGP राउट पॉलिसीज आपको लगानी चाहिए। BGP की routing पॉलिसीज लगा के आप ये कंट्रोल करते हो कि आपका जो ऑटोनॉमस सिस्टम है वो ट्रांजिट ऑटोनॉमस सिस्टम कभी ना बने इंटरनेट के ट्रैफिक के लिए, और आपकी जो ब्रांच है ये कभी ट्रांजिट ब्रांच ना बने आपके किन्हीं भी दो ब्रांचेस के बीच में भेजे गए ट्रैफिक के लिए। ट्रैफिक जाए तो सर एम्प्लेस वगैरह से होके जाए, अदरवाइज ना जाए, I don't care, but traffic हमारी ब्रांच कभी ट्रांजिट नहीं बननी चाहिए एक ब्रांच से दूसरे ब्रांच तक ट्रैफिक लेके आने जाने के लिए। तो इंटरनेट ट्रांजिट routing और ब्रांच ट्रांजिट routing से बचने के लिए वैरायटी ऑफ BGP की routing पॉलिसीज आप फर्दर ऑन अप्लाई करोगे। Now BGP भी आपके तीन तरह की टेबल्स बनाता है। नेबर टेबल जिसमें आपके सारे नेबर्स की लिस्ट होती है, BGP टेबल जिसको आप फॉरवर्डिंग डेटाबेस कहते हो। BGP टेबल में क्या होता है, हर एक नेबर से जितने भी राउट लर्न होते हैं वो होते हैं, एक ही डेस्टिनेशन तक जाने के मल्टीपल पाथ हो सकते हैं, एट्रीब्यूट्स हो सकता है। आप जो राउट एडवर्टाइज कर रहे होते हो वो भी आपके BGP टेबल में होते हैं। तो BGP टेबल में आपकी BGP टेबल यानी कि फॉरवर्डिंग डेटाबेस में आपके जो राउट आपने नेबर से लर्न किए हैं वो होंगे, और जो राउट आप खुद एडवर्टाइज कर रहे हो वो भी आपको इसमें देखने को मिलेंगे। एंड फाइनली जो आपकी बेस्ट पाथ है, बेस्ट पाथ की इंफॉर्मेशन आपकी routing टेबल की है उसमें पेश की जाती है। तो जो राउट आपके रिसीव होंगे वो आपके BGP टेबल में जाएंगे, उसके बाद आपके वो नेबरिंग राउटर को एडवर्टाइज के जाएंगे, फिर नेबरिंग राउटर को, फिर वहां से आपके आगे की तरफ पास होते हैं। तो BGP जैसा routing protocol भी इनफैक्ट आपकी टोटल तीन टेबल्स बना के चलता है, नेबर टेबल, BGP टेबल और आपकी routing टेबल। नेबर टेबल में list of BGP neighbour, BGP table में जो आपके फॉरवर्डिंग डेटाबेस है वो, और routing टेबल में जो आपका राउट्स की इंफॉर्मेशन है।
अब याद आपको ये रखना है कि BGP में इन तीन टेबल्स के अलावा और भी कई सारी टेबल्स होती हैं। तो सपोज एक राउटर पे जाके हमने नेटवर्क कमांड को यूज करते हुए एक प्रीफिक्स को एडवर्टाइज किया। लेट्स से कि हमने नेटवर्क कमांड को यूज करते हुए एक प्रीफिक्स को एडवर्टाइज किया। जब आप नेटवर्क कमांड को यूज करते हुए किसी भी प्रीफिक्स को एडवर्टाइज करते हो तो BGP सबसे पहला काम ये करता है कि वो routing, आपकी लोकल routing टेबल को चेक करता है कि क्या वो प्रीफिक्स एग्जिस्ट करता भी है कि नहीं करता। मे भी हो सकता है कि आप स्लैश ट्वेंटी फोर पे एडवर्टाइज कर रहे हो जबकि वो सबनेट स्लैश थर्टी टू पे है। तो नेटवर्क कमांड को चलाते ही BGP ये चेक करता है कि जो सबनेट आप एडवर्टाइज करना चाह रहे हो वो सबनेट आपके लोकल routing इंफॉर्मेशन बेस में है या नहीं है। अगर वो लोकल routing इंफॉर्मेशन बेस में है देन ही आपके उस प्रीफिक्स को आगे एडवर्टाइज किया जाएगा, और ऐसा है अगर तो उस प्रीफिक्स की इंफॉर्मेशन को वो अपने लोकल routing इंफॉर्मेशन बेस यानी कि BGP टेबल, BGP डेटाबेस में इंस्टॉल करता है। देन वो ये चेक करेगा कि जो प्रीफिक्स है इस प्रीफिक्स तक जाने का नेक्स्ट हॉप क्या है, क्या वो वैलिड है नहीं है, वो सब चीज़ें चेक करेगा। जब सब चेक कर लेगा उसके बाद वो जो आपने पॉलिसीज लगा रखी हैं उन पॉलिसीज को अप्लाई करेगा। पॉलिसीज क्या कहती हैं कि जब ये राउट आपका एडवर्टाइज किया जाएगा तो क्या एज इट इज एडवर्टाइज किया जाएगा या कुछ चेंज किया जाएगा। तो अगर कुछ आउटबाउंड राउट पॉलिसीज वगैरह आपने अप्लाई की होंगी तो उन पॉलिसीज को अप्लाई करेगा। पॉलिसीज अप्लाई करने के बाद वो A D J adjacency rib out table में उन प्रीफिक्सेस को पुट करेगा और फिर नेबर राउटर को एडवर्टाइज करता है। तो BGP only advertises the best route to the other path, other BGP peers, regardless of the number of NLRI in the BGP table. Three tables, BGP आपकी तीन टेबल्स को मेंटेन करता है to maintain the prefix and path attribute information for the route, ADJ rib in, local rib and ADJ rib out. Local rib को आप BGP का डेटाबेस कहते हो। ADJ rib in का मतलब क्या होता है, जो राउट आपको नेबर से मिलता है वो राउट आप ADJ rib in table में पेस्ट करते हो। एडजेसेंसी रिब इन टेबल में आपके वो राउट्स होते हैं जो राउट्स आपके किसी पीयर से मिलते हैं। उसके बाद उनकी वैलिडिटी चेक की जाती है, पॉलिसीज अप्लाई की जाती है। उसके बाद वो लोकल routing इंफॉर्मेशन बेस यानी कि BGP टेबल में डाले जाएँगे। उसके बाद वो कहीं ना कहीं आपके एडीजे रिब आउट टेबल में सेंड किए जाते हैं। तो टोटल BGP तीन टेबल्स तो आपकी ये है जिनको वो यूज करता है आपके राउट्स की इंफॉर्मेशन को फर्दर ऑन आगे एडवर्टाइज वगैरह करने के लिए।
तो ऐसा होता है, नेटवर्क कमांड चलाई, राउटर ने लोकल routing टेबल को चेक किया, पता लगाया कि क्या वो प्रीफिक्स वैलिड है या नहीं है, सब ठीक था तो उसने BGP टेबल में प्रीफिक्स को डाला, नेक्स्ट हॉप वैलिडिटी चेक किया, सब ठीक था तो बेस्ट पाथ फाइंड आउट किया, routing टेबल में इंस्टॉल किया और routing टेबल में इंस्टॉल किया और उस बेस्ट पाथ को जब नेबर राउटर को एडवर्टाइज करना होगा तो जो भी आपने पॉलिसी लगाई है उन पॉलिसीज को अप्लाई करने के बाद वो प्रीफिक्स की इंफॉर्मेशन को एडीजे रिब आउट टेबल में पेस्ट करेगा और यहाँ से आगे की तरफ एडवर्टाइज करेगा। और जो राउट नेबर से मिल रहे होते हैं उनको एडीजे रिब इन टेबल में रखता है, वहाँ पॉलिसी अप्लाई करता है और फिर लोकल routing टेबल में एडवर्टाइज करता है। तो ADJ rib in, ADJ rib out और लोकल रिब, ये तीन टेबल्स होती हैं जिनको BGP आपका मेंटेन करते हुए चलता है, जितने भी इनकमिंग और जितने भी आउटगोइंग प्रीफिक्सेस हैं उनको मेंटेन करने के लिए। तो एडीजे रिब इन में आपके वो सारे प्रीफिक्सेस होते हैं जो नेबर से मिलते हैं, एडीजे एडीजे रिब आउट में आपके वो सारे प्रीफिक्सेस होते हैं जो नेबर को दिए जाने होते हैं, और लोकल डेटाबेस में वो सारे प्रीफिक्सेस होते हैं जो आप खुद एडवर्टाइज कर रहे हो और जो आपको नेबर से मिले हुए हैं, मतलब locally advertised, locally injected and received, सारे प्रीफिक्सेस जो वैलिड हैं, ओके हैं, वो सारे आपके लोकल रिब में आपके रहते हैं। तो routes are exchanged between the BGP peers by the way of the update message. BGP routes receive the update message, they run the policies, filters over the update and then pass it to the neighbor router. तो BGP में routing प्रोसेस होता अपडेट मैसेजेस के थ्रू ही है। हालाँकि जब अपडेट मैसेज आता है तो जो आपने इनकमिंग अपडेट्स पे पॉलिसी लगा रखी है वो अप्लाई की जाएँगी। जब किसी दूसरे राउटर को दिया जाएगा तो जो आउटगोइंग पॉलिसीज हैं वो अप्लाई की जाएँगी एंड then further आपके प्रीफिक्सेस को एडवर्टाइज किया जाएगा। फाइन। Now BGP आपका एड्रेस फैमिलीज को यूज करता है। और मतलब ओरिजिनली जो आपका BGP बनाया गया था, ओरिजिनली जो आपका BGP बनाया गया था वो केवल IPv4 prefixes के लिए ही बनाया गया था। ओरिजिनल इंप्लीमेंटेशन जो आपके BGP का था वो आपके स्पेसिफिकली IPv4 prefixes के लिए बनाया गया था। बाद में क्या किया गया R F C two two eight five eight में बाद में क्या किया गया कि आपके BGP की फैसिलिटीज को, BGP के जो आ, आ, मतलब आपके फंडामेंटल कॉन्सेप्ट हैं उनको थोड़ा सा इम्प्रूव किया गया और इम्प्रूव करके वो उन्होंने एक नया BGP बनाया जो कि आपके मल्टीपल protocols को सपोर्ट करता है। नया protocol उन्होंने बनाया जो आपके मल्टीपल इनको मल्टीपल जो आपके BGP के वो है उनको सपोर्ट करता है। तो although BGP was developed to route IPv4 prefixes only, later it was enhanced to support multiple protocol. और इसको हम बोलते हैं एमपी BGP या मल्टी protocol BGP.
तो एक ही BGP, BGP में ऐसा होता है कि जैसे दो राउटर के बीच में आपका एक BGP का सेशन बना है, इस BGP सेशन के ऊपर एक सिंगल BGP सेशन के ऊपर IPv4, IPv6, VPN, VPN v6, VRF, ये सारे के सारे राउट आपके एक्सचेंज किए जाते हैं। तो MP BGP का जो कॉन्सेप्ट है, जो मल्टी protocol BGP का जो कॉन्सेप्ट है, MP BGP का कॉन्सेप्ट आपको अलाउ करता है, मल्टी protocol BGP आपको अलाउ करता है कि आप BGP routing protocol को मल्टीपल एड्रेस फैमिलीज के लिए रन करा सकते हो। और मल्टीपल एड्रेस फैमिलीज को सपोर्ट करने के लिए BGP एक एड्रेस फैमिली आइडेंटिफायर या AFI का कॉन्सेप्ट इंक्लूड करता है। तो MP BGP, multi protocol BGP supports multiple protocols such as IPv4, unicast, multicast, VRF, IPv6 unicast, multicast, VRF। और इन मल्टीपल protocols का सपोर्ट ऐड करने के लिए एक एड्रेस फैमिली आइडेंटिफायर करके एक फील्ड है जो आपकी जो है लगाई गई है। एड्रेस फैमिली आइडेंटिफायर और AFI correlates to specific protocol such as IPv4, IPv6। मतलब AFI field address family identifier field ये बताती है कि आपका ये प्रीफिक्स कौन सी एड्रेस फैमिली को बिलोंग करता है, IPv4 को बिलोंग करता है, IPv6 को बिलोंग करता है। और एड्रेस फैमिली आइडेंटिफायर के अंदर में एक सबसीक्वेंट एड्रेस फैमिली आइडेंटिफायर का भी कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है, जो आपकी बताता है कि IPv4 में यूनिकास्ट है, IPv4 में मल्टीकास्ट है, IPv4 में VRF है, VPN v4 है, VPN v6 है, क्या है क्या नहीं। तो under the address family identifier we also have the subsequent address family identifier. Under the address family identifier we have subsequent address family identifier. और सबसीक्वेंट एड्रेस फैमिली आइडेंटिफायर जो आपके पास है वो आपका ये बताता है कि IP4 unicast है, IP4 multicast है, VPN है, क्या है क्या नहीं, वो आपका ये इंक्लूड करता है। और ये इंफॉर्मेशन, ये इंफॉर्मेशन आपके पास जो है, ये इंफॉर्मेशन आपके पास जो लग के जाती है, ये आपके पास कहीं ना कहीं BGP में एक पाथ एट्रीब्यूट में लग के जाती है। मतलब ये बताना कि ये जो आपका राउट है, ये राउट कौन सी एड्रेस फैमिली को बिलोंग करता है, ये राउट आपके कौन से सबसीक्वेंट एड्रेस फैमिली को बिलोंग करता है, क्या ये राउट IPv4 का राउट है, और IP4 का राउट है तो IP4 में यूनिकास्ट है या मल्टीकास्ट है। तो ये बताना कि आपका जो राउट है उस राउट की एड्रेस फैमिली क्या है और सबसीक्वेंट एड्रेस फैमिली क्या है, ये बताना, ये बताने के लिए BGP के अपडेट मैसेज में एक एट्रीब्यूट ऐड कर दिया जाता है, एक नया एक एट्रीब्यूट। जब से मल्टी protocol BGP, जब से MP BGP आपके इसमें आया, MP BGP के केस में कहीं ना कहीं आपके पास जो है मल्टी protocol BGP के केस में एक पाथ एट्रीब्यूट होता है जिसको हम बोलते हैं MP multi protocol reachable NLRI. ये एमपी रीच एनएलआरआई करके जो एट्रीब्यूट है, ये एट्रीब्यूट आपके स्पेसिफिक एड्रेस फैमिली और सबसीक्वेंट एड्रेस फैमिली की इंफॉर्मेशन को लेके जाता है। मतलब कौन सा प्रीफिक्स कौन सी एड्रेस फैमिली और कौन सी सबसीक्वेंट एड्रेस फैमिली को बिलोंग करता है, ये इंफॉर्मेशन आपके एमपी रीच एनएलआरआई में आपको देखने को मिलेगी। एमपी रीच और एमपी मतलब मल्टी protocol रीचेबल एनएलआरआई में आपको ये देखने को मिलेगी। और मान लो आपने किसी प्रीफिक्स की इंफॉर्मेशन को डिलीट कर दिया, अगर आपने किसी प्रीफिक्स की इंफॉर्मेशन को डिलीट कर दिया तो ये कैसे बताया जाएगा कि इस प्रीफिक्स को आपने डिलीट कर दिया है? उसके लिए एमपी अनरीच एनएलआरआई, अनरीच का मतलब है अनरीचेबल, मतलब जो प्रीफिक्स आपने डिलीट कर दिया है, जो प्रीफिक्स आपने डिलीट कर दिया है उस प्रीफिक्स की इंफॉर्मेशन ये बताने के लिए कि उस प्रीफिक्स को डिलीट कर दिया गया है, आपके पास जो है ये एमपी अनरीच एनएलआरआई करके जो आपके पास है वो आपके पास एट्रीब्यूट ऐड कर दिया जाता है। मतलब इन एमपी रीच और एमपी अनरीच एनएलआरआई करके जो है, एमपी रीच और एमपी अनरीच एनएलआरआई करके जो है, these are used to carry the reachability information for different different address families. अलग अलग एड्रेस फैमिलीज के लिए आपके ये प्रीफिक्सेस की इंफॉर्मेशन को लेके जाते हैं। हर एक एड्रेस फैमिली की अपनी अपनी डेटाबेस होता है, हर एक एड्रेस फैमिली का अपना अपना कॉन्फ़िगरेशन होती है। चाहे आप एड्रेस फैमिली की बात करो, चाहे सबसीक्वेंट एड्रेस फैमिली की बात करो, सबकी अपनी अपनी कॉन्फ़िगरेशन और अपना अपना डेटाबेस होता है। मतलब BGP में आपकी अब, अब खैर अगर आप आईओएस उसकी बात करोगे, अगर आप आईओएस 15 की बात करोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि आईओएस 15 जो आपका लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम वर्जन है, वहाँ पे आपके कई सारी एड्रेस फैमिलीज BGP की सपोर्ट करती हैं। IPv4 में तो फिर भी नहीं चलती इतनी, IPv4 में तो बहुत, सॉरी वो iOS 12 में, iOS 12 जो पुराना वर्जन है ऑपरेटिंग सिस्टम का, वहाँ पे बहुत ज़्यादा एड्रेस फैमिली का सपोर्ट नहीं है, बट iOS 15 में BGP के केस में काफ़ी सारी एड्रेस फैमिलीज का सपोर्ट इन्होंने ऐड किया है। तो आपको ऐसा नहीं करना पड़ेगा कि जैसे IPv4 का BGP अलग चलाओ, IPv6 का अलग चलाओ, यूनिकास्ट का अलग चलाओ, मल्टीकास्ट का अलग चलाओ, ऐसा नहीं करना पड़ेगा। VPN का अलग चलाओ। आप दो राउटर के बीच में, आप दो राउटर के बीच में एक ही BGP की नेबरशिप बनाओ, और जैसे मान लो आपका राउटर वन पे आपने राउटर टू को नेबर बनाया, इसी नेबर को, इसी 12.1.1.2 नेबर को आप चाहो तो अलग-अलग एड्रेस फैमिलीज में एक्टिवेट कर सकते हो। मतलब एक ही BGP सेशन के ऊपर IPv4 unicast का राउट भी जाएगा, मल्टीकास्ट का राउट भी जाएगा, VRF का भी जाएगा, VPN का भी जाएगा, सब सारे राउट आपके एक्सचेंज हो सकते हैं। ऐसा नहीं करना पड़ेगा कि आपको चार सेशन बनाने पड़े, एक ही सेशन बनेगा, उसी सेशन के ऊपर आपका IPv4 unicast, multicast, VRF, आपके सारे के सारे राउट इनफैक्ट एडवर्टाइज कर दिए जाते हैं।
तो वन मतलब जो आपका लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम है उसमें आपके कई सारे BGP के आपके जो प्रोसेसेस हैं वो आपको रन करने को दिख जाते हैं। तो I am not sure कि मैंने यहाँ पे कौन सा ये दे रखा है, बट अगर मैं जैसे कहाँ गया, अगर मैं मान लो जैसे ये 15.4 है वैसे अभी यहाँ पे वी आई ओ एस वाला अगर हम देखें, ये देखो 15.6 है। मैं एक काम करता हूँ, मैं 15.6 को यूज़ करता हूँ, देखते हैं इसमें क्या होगा। इसको मैं ऑन करता हूँ और देखते हैं इसमें BGP के कितने एड्रेस फैमिलीज चलती हैं। तो every address family maintains a separate database, separate configuration for each protocol. अब इसका एडवांटेज ये होता है कि अगर एक एड्रेस फैमिली के लिए आप कोई routing पॉलिसी लगाते हो तो उसका दूसरी एड्रेस फैमिली से कोई रिलेशन नहीं होता। मतलब आप हो सकता है कि I P four unicast के लिए कुछ पर्टिकुलर routing पॉलिसीज लगाना चाहो और वो routing पॉलिसीज आपके I P V four multicast को कोई इफेक्ट नहीं डालेंगी, I P V six को कोई इफेक्ट नहीं डालेंगी, किसी और को कोई इफेक्ट नहीं डालती। This allows for a routing policy in one address family to be completely different from the routing policies in other address family, even though same BGP session आपके पास बना हुआ है। और ये सारी information BGP includes the address family and subsequent address family information, uh, with every route advertisement to differentiate between the address family and subsequent address family. कैसे बताया जाएगा कि ये राउट जो आपके पास है ये कौन सी एड्रेस फैमिली को बिलोंग करता है या कौन सी सबसीक्वेंट एड्रेस फैमिली को बिलोंग करता है, ये इंफॉर्मेशन एमपी रीच एनएलआरआई में अपडेट मैसेज में लगा के भेजी जाती है। तो BGP को पता रहता है, BGP को पता रहता है कि आपका कौन सा प्रीफिक्स कौन सी एड्रेस फैमिली को बिलोंग करता है। हमें अपने BGP स्पीकिंग पीयर को, BGP नेबर को, BGP राउटर को हमें अप्रोप्रिएट एड्रेस फैमिली में जा जाके एक्टिवेट करना पड़ेगा, तब जाके कहीं ना कहीं आपका जो नेबरशिप है वो आ पाती है। ये तो देखेंगे बाद में। आ, मतलब जैसे कमांड एक आपको चलानी पड़ती है, जैसे आप चाहते हो कि आपका जो BGP नेबर है, आपको पता है कि वो BGP नेबर आपके पास जो है वो आपको IPv4 unicast address family का पार्ट है, तो आपको मैनुअली एड्रेस फैमिली के अंदर जाना पड़ेगा और बताना पड़ेगा कि ये जो नेबर है ये neighbour IP4 unicast address family का पार्ट है। तो ये बताने के लिए कि नेबर आपकी कौन सी एड्रेस फैमिली का पार्ट है, हमें उस नेबर को उस एड्रेस फैमिली में एक्टिवेट करना पड़ता है। It's like कि देखो ऐसा होता है, आईओएस होता है, आईओएस एक्स ई है और आईओएस एक्स आर है। डिफरेंट डिफरेंट तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम के वर्जन आते हैं। Most of the operating system version में अगर आप कोई भी नेबर डिफाइन करते हो BGP में तो बाय डिफॉल्ट अपने आप वो IPv4 unicast address family का पार्ट मान लिया जाता है अपने आप। तो आपको कोई एक्टिवेट एक्टिवेट कुछ नहीं करना पड़ता। बट कई सारे ऑपरेटिंग सिस्टम के वर्जन ऐसे भी हैं जहां पे ऐसा नहीं होता है। कई सारे ऑपरेटिंग सिस्टम के वर्जन ऐसे भी हैं जहां पे आपका जो राउटर है वो राउटर आपके IPv4 unicast address family का पार्ट नहीं होता बाय डिफॉल्ट। स्पेसिफिकली जैसे आप iOS XR की बात करोगे तो वहां पे नहीं होता। तो मान लो आपने राउटर BGP में नेबर डिफाइन किया है, आपने कहा है नेबर 12.1.1.2 और उसका रिमोट ऑटोनॉमस सिस्टम 100 है, ये नेबर कौन सी एड्रेस फैमिली का पार्ट है ये नहीं पता। तो जब आपका यही नहीं पता है कि नेबर कौन सी एड्रेस फैमिली का पार्ट है तो कौन सी एड्रेस फैमिली के साथ नेबरशिप बनाई जाए, नहीं बनाई जाएगी। तो आपको बताना पड़ेगा खुद। जब मैं यहाँ पे BGP रन कराता हूँ, enable configure terminal router BGP, देखो पहली बात तो एएस नंबर ऐसे लिख सकते हो आप, मतलब नॉर्मल एएस नंबर 1 से 4.2 तक लिख सकते हो, 4294 वगैरह तक, और दूसरा आप एक्स कॉलन वाई में भी लिख सकते हो। तो मान लो 100 लिख देते हैं। BGP राउटर आईडी देना पड़ेगा क्योंकि अपने आप चूज करता है, नहीं चूज कर पाएगा तो देना पड़ेगा। अब देखो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट आपकी ये कमांड चलती है BGP default IPv4 unicast, ये कमांड बाय डिफॉल्ट चलती है, दिखाई नहीं देती बट चलती है। सॉरी, ये कमांड आपकी बाय डिफॉल्ट चलती है, दिखाई नहीं देती बट ये कमांड बाय डिफॉल्ट चलती है, क्योंकि चल रही है इसलिए दिखाई नहीं दे रही है। तो जब भी आप कोई नेबर डिफाइन करते हो तो ये नेबर अपने आप IPv4 unicast address family का पार्ट मान लिया जाता है। तो जब आप do show IP BGP summary करते हो तो यहाँ आपको दिखता है कि नेबर कौन है कौन नहीं है। अब यहाँ पे आपको कहीं एड्रेस फैमिली नहीं दिख रही है, देखना है आपको एड्रेस फैमिली तो show IP BGP all summary करके देखना, तो ये सारी एड्रेस फैमिली के बारे में आपको दिखाता है। तो साफ साफ लिखा हुआ है कि अभी ये जो नेबर है ये कौन सी एड्रेस फैमिली का पार्ट है, IP4 unicast. By default अगर आप इन राउटर्स में आप नेबरशिप डिफाइन करोगे तो बाय डिफॉल्ट वो IP4 unicast address family का पार्ट मान लिया जाता है। बट मान लो ये कमांड चल रही है, मान लो ये कमांड चल रही है, BGP default IPv4 unicast, इसको नो कर दो। तो ये कमांड चल रही है। अब अगर आपकी कई आईओएस में ये कमांड बाय डिफ़ॉल्ट चलती है, तो अगर ये कमांड चल रही है, अब डिफाइन करो आप नेबर। जब आपने नेबर डिफाइन किया तो कौन सी एड्रेस फैमिली का पार्ट है ये पता नहीं चल सकता, ये नहीं, ये नहीं पता लग सकता कि ये कौन सी एड्रेस फैमिली का पार्ट है, क्योंकि अब नहीं माना जाएगा कि ये default I P four unicast address family का पार्ट है, इसीलिए यहाँ पे कुछ नहीं है और यहाँ पे भी कुछ नहीं है। मतलब काइंड ऑफ इसने अभी BGP स्टार्ट ही नहीं किया, क्योंकि बताया नहीं आपने कि कौन सी एड्रेस फैमिली का पार्ट है। तो कई आईओएस में कमांड बाय डिफॉल्ट चलती है, इसका मतलब है कि ये नहीं माना जा सकता कि नेबर कौन सी एड्रेस फैमिली का पार्ट है। तो आपको खुद, खुद एड्रेस फैमिली बनानी पड़ेगी, इतनी ही सपोर्ट करता है। IPv4, IPv6, Layer 2 VPN, L2 VPN, NSAP, RT filter, VPN v4, VPN v6। हम सारी नहीं पढ़ेंगे, जितने हमारे काम किए हम वो पढ़ेंगे। IPv4, IPv6, VPN v4, VPN v6, इतनी हम पढ़ेंगे। तो एड्रेस फैमिली IPv4 और IP4 में भी unicast, multicast, VRF, MVPN, MDT, flow specs जो भी है, मतलब ये इतनी ही एड्रेस फैमिली सपोर्ट करता है। तो हमें बताना है कि वो यूनिकास्ट का पार्ट है। Neighbour 12.1.1.2 एक्टिवेट। अब वो आपका जो राउटर है वो नेबर को उस एड्रेस फैमिली का पार्ट मानेगा और उसके लिए BGP प्रोसेस रन कराना शुरू करेगा। Do show IP BGP summary. अब इसी नेबर को आप address family IPv4, unicast, VRF A और आप नेबर एक्टिवेट कर सकते थे ऐसे। ऐसे ही इसी को एड्रेस फैमिली IPv4 मल्टीकास्ट और नेबर 12.1.1.2 को एक्टिवेट कर सकते थे। एड्रेस फैमिली आप address family IPv6 unicast neighbour IPv6 unicast routing IPVRF A। तो router BGP address family IPv6 unicast neighbour 12.1.1.2 IPv6 है बट IPv4 नेबर को एक्टिवेट करे दे रहे हो, चलता है। BGP ऐसा protocol है जो IPv4 नेबर के ऊपर IPv6 के राउट एक्सचेंज कर लेता है। Address family IPv6 multicast, multicast neighbour 12.1.1.2 activate. Address family IPv4 VRF A neighbour, अरे RD भी देनी पड़ेगी, IP VRF A RD one colon one, कुछ भी दे दो, बाद में बात करेंगे कि RD RD क्या होती है। तो राउटर BGP और एड्रेस फैमिली और नेबर एक्टिवेट। अच्छा, रिमोट एएस भी तो लेना पड़ेगा बाहर, जो भी है, मतलब ऐसे आप डिफाइन कर सकते हो। अब आपने देखो एक ही BGP प्रोसेस के अंदर आपने कितनी सारी एड्रेस फैमिलीज बना डाली। आपने नेबर डिफाइन किया, उसको रिमोट एएस वगैरह दिया, फिर इसी नेबर को आपने IPv4 unicast, multicast, IPv6 unicast, multicast, VRF में भी कर सकते थे, वीआरएफ में जाके एक्टिवेट कर दिया। तो ये शो आईपी BGP समरी करोगे ना, तो यहाँ पे केवल आपको शो आईपी BGP समरी में केवल आईपी फोर यूनिकास्ट दिखाता है। तो ऐसे शो, शो BGP आईपीवी कौन सा फोर यूनिकास्ट समरी, ये आपको दिखाएगा IP four unicast. Show BGP IPv four multicast summary, ये आपको दिखाएगा IP four multicast. Show BGP IPv four VRF, VRF ऐसे नहीं आएगा। Show BGP IPv four unicast, VRF नहीं आ रहा इसमें, कमांड ऐसी ही होती है। शो BGP आईपीवी फोर के बाद यूनिकास्ट मल्टीकास्ट यही तो दिखा रहा है। चलो ऑल करके चेक कर देते हैं, वैसे नहीं तो ऐसे भी होती है। Show IP BGP VPN V four unicast या वीआरएफ जो भी है, जिस भी वीआरएफ के लिए आपको चेक करना है, मतलब आपके पास डिफरेंट डिफरेंट, या show IP BGP all summary करके देखो अगर आपको सारी सब एक बार में चेक करनी है। Show IP BGP all summary मतलब सारी एड्रेस फैमिलीज के बारे में दिखाओ। तो कह रहा है कि आईपी फोर यूनिकास्ट में भी एक नेबर है, आईपीवी सिक्स यूनिकास्ट में भी एक नेबर है, आईपी फोर मल्टीकास्ट में, आईपीवी सिक्स मल्टीकास्ट में। कल को कल को आप router BGP address family VPN V four VPN V four unicast neighbour twelve dot one dot one dot two activate, ऐसे ही address family VPN V six unicast, मतलब आप सिंपल सा फंडा ये है कि आप एक ही नेबर को मल्टीपल एड्रेस फैमिलीज का पार्ट बना सकते हो। और कैसे पता लगेगा कि कौन सा नेबर कौन सी एड्रेस फैमिली का पार्ट है, तो show IP BGP all summary करके देख लेना, वो दिखा देगा कि आपका कौन सा नेबर कौन सी एड्रेस फैमिली का पार्ट है। तो BGP मल्टीपल एड्रेस फैमिलीज को सपोर्ट करता है। BGP में आपकी कई सारी एड्रेस फैमिलीज होती हैं और इन एड्रेस फैमिलीज को सपोर्ट करने के लिए BGP अब एक अपडेट मैसेज भेजेगा। उस अपडेट मैसेज में ये बताने के लिए कि आपका नेबर कौन सी एड्रेस फैमिली का पार्ट है कौन सी नहीं, एक MP reach, MP reach NLRI करके एक आपके पास जो है इंफॉर्मेशन अटैच होके जाती है। तो ये BGP की जो एमपी रीच एनएलआरआई करके है वो आपके पास BGP के अपडेट मैसेज में लग के जाती है। ये इन्फॉर्मेशन आपके BGP के अपडेट मैसेज में कुछ इस तरीके से लग के जाती है।
इस तरीके से ये लिखा है M P reach N L I. जैसे अपडेट मैसेज में M P reach N L I या M P unreach N L I में आपकी वो इन्फॉर्मेशन अटैच होकर जाती है, उसमें लिखा रहता है कि कौन सा प्रीफिक्स कौन सी एड्रेस फैमिली का पार्ट है। ये रहा, ये थोड़ा बेटर दिखाएगा आपको। ये तो आप पाथ एट्रीब्यूट ओपन करोगे, M P reach N L I, इसमें लिखा हुआ है address family unicast I P V six, तो I P V six unicast update है, कौन से नेक्स्ट हॉप क्या है, सबनेट क्या है, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपके अटैच होके जाती है। तो M P reach N L I, M P unreach N L I आपकी अलग अलग तरीके की जो एड्रेस फैमिलीज हैं उनको सपोर्ट करने के लिए आपके ये बनाए गए हैं। तो कुल मिला के BGP आपको अलाउ करता है, BGP आपको इस बात के लिए अलाउ करता है कि आप एक ही सेशन के ऊपर आप मल्टीपल एड्रेस फैमिलीज के राउट्स को एक्सचेंज करा सको। मतलब एक ही BGP सेशन के ऊपर I P V four unicast, multicast, P R F, V P N V four unicast, multicast, वो सब आप जो है अपने हिसाब से राउट्स वगैरह एक्सचेंज करा सकते हो। BGP इतना फ्लेक्सिबल है। और इस बात को सपोर्ट करने के लिए कि कौन सा क्या है क्या नहीं, वो एम पी रीच और M P unreach N L I की हेल्प लेता है। That's it. तो बेसिक फंडामेंटल में यही था जो आपको इसमें पता करना था। बाकी अब इसमें आपके पास आएगा BGP के मैसेजेस। तो कल बात करेंगे कि कल किस किस तरीके से आप जो है BGP की नेबरशिप बनाते हो और नेबरशिप बनाते वक्त कौन कौन से मैसेजेस और क्या स्टेट्स यूज होंगी। तो कल हम ये फिनिश कर लेंगे ताकि हम मंडे से फिर फर्दर प्रॉपर आपके पास जो BGP की कॉन्फ़िगरेशन है बेसिक वो स्टार्ट कर सकें। तो कल एक बेसिक लैब होगी जिसमें दो राउटर के बीच में BGP की जो नेबरशिप है वो कैसे बनानी है वो हम बात करेंगे, और उसमें क्या क्या आपके स्टेट्स और क्या क्या आपके पास जो है मैसेजेस यूज होंगे इनके बारे में हम कल बात करेंगे। BGP अपने ऑपरेशंस के लिए टोटल चार पैकेट्स यूज़ करता है, ठीक है, उसी के बारे में हमें डिस्कस करना है। इन चार पैकेट्स को यूज़ करते हुए ही BGP जो नेबरशिप है वो बनाएगा और आपके पास जो अपडेट मैसेजेस हैं वो सब आपके पास एक्सचेंज करेगा। अच्छा, BGP में जो नेबरशिप है वो स्टैटिकली कॉन्फ़िगर करनी पड़ती है। तो जब भी आप राउटर BGP चलाओगे और आप नेबर कमांड दोगे तो नेबर कमांड देते वक्त आपको जो है नेबर का आईपी डिफाइन करना पड़ता है। अब आइडियली क्या होता है कि हम नेबर का आईपी स्टैटिकली डिफाइन करते हैं और हम चाहें तो ऐसा कर सकते हैं कि BGP में डायनेमिक नेबरशिप डिस्कवर कराने को अलाउ कर दें। मतलब वैसे तो BGP सारा वैसे तो BGP सारा यूनिकास्ट ही करता है, बट BGP में ऐसा भी पॉसिबल है कि हम जो है जो BGP की राउटर है उसको हम बोल दें कि भाई ऐसा है कि अगर इस आईपी से पैकेट आता है तो उसको एक्सेप्ट कर लो। मतलब हम उसको बोल दें डायनेमिकली आप जो है नेबर को डिस्कवर कर सकते हो। हालांकि उसकी भी कॉन्फ़िगरेशन आपको करनी पड़ेगी, ऐसा नहीं होगा।
तो फिलहाल जैसे मान लो एक सिंपल हम BGP पेयरिंग की बात करते हैं कि आप राउटर मतलब ये जो आपका वी आई ओ एस जो यहाँ पे डिवाइसेस हैं, वी आई ओ एस डिवाइसेस मैंने इसलिए यूज़ करी हैं क्योंकि इसमें एक्चुअल में जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम का वर्जन है वो 15.6 है, ठीक है। लेटेस्ट 15.9 चल रहा है फिलहाल, जी एन एस पे 15.0 चलता है, 0 2 ऐसे चलता है। तो मतलब पॉइंट ये है कि अगर मैं उसमें यूज़ करूँगा तो कुछ चीज़ें हैं जो हम देख नहीं पाएंगे। फिलहाल हमें टोपोलॉजी कॉन्फ़िगर नहीं करनी, फिलहाल हमारा फोकस है कि BGP में जो छोटे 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 जो टॉपिक्स हैं वो आपके फिनिश कर लें, जैसे BGP की नेबरशिप हो गई और BGP में और भी कुछ और चीज़ें हैं जैसे राउट एडवर्टीजमेंट करना, ये सब चीज़ें एक बार देख लेते हैं, राउटर फैक्टर वगैरह किस तरीके से काम करते हैं। तो ये जो वी आई ओ एस वन है इसको मैं एक ए एस का पार्ट मानूंगा, इसको दूसरे ए एस का पार्ट मानूंगा और इन तीनों को एक अलग मतलब एक सेम ए एस का पार्ट मानूंगा, ठीक है। तो यहाँ आई बी जी पी हो जाएगा, ये ई बी जी पी हो जाएगा और ये भी ई बी जी पी हो जाएगा। दो ए एस नंबर्स आप यूज़ कर सकते हो, दो तरीके के आप ए एस नंबर्स यूज़ कर सकते हो, पब्लिक ए एस यूज़ कर सकते हो और आपका जो प्राइवेट ए एस है वो आप यूटिलाइज कर सकते हो। तो आई विल गो ऑन, इसको कैप्चर पे लगा देता हूँ मैं। ये जो हमारा कैप्चर है गीगाबिट ज़ीरो बाय ज़ीरो पे, ये मैं सेट कर देता हूँ। तो fine, let's go on V I O S one. ये वी आई ओ एस डिवाइसेस थोड़ा बूटअप करने में टाइम लेती हैं। वी आई ओ एस वन और वी आई ओ एस टू के बीच में बेसिक कन्फ्यूजन जो करनी है वो कर देते हैं। आ, अभी टाइम लगेगा थोड़ा। तो BGP का जो ओपन मैसेज होता है, सबसे पहला मैसेज जो BGP यूज़ करता है वो है BGP का ओपन मैसेज। और BGP का ओपन मैसेज यूज़ करके जो आपकी नेबरशिप है वो वो नेबरशिप आपकी बनाई जाती है। तो पहले क्या होगा कि दो राउटर्स आपके BGP के आपस में T C P three way handshake करेंगे, मतलब सिन सिनैक एक् वाला प्रोसेस कंप्लीट करेंगे। जब वो सिन सिनैक एक् वाला प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद वो राउटर्स आपके आपस में after the TCP session is establish both neighbours will send an open message which includes a set of parameters that have to be agreed upon before a full BGP adjacency can be established. तो दो राउटर के बीच में आपकी BGP की फुल नेबरशिप बन सके, इसके लिए जो पैरामीटर मैच करने हैं या जो पैरामीटर मैच नहीं करने हैं वो पैरामीटर आपके BGP के ओपन मैसेज में लग के जाते हैं। तो BGP का ओपन मैसेज वो पैरामीटर कंटेन करता है जिन पैरामीटर्स के ऊपर एग्री करना, जिन पैरामीटर्स का मैच करना या जिन पैरामीटर्स का मैच ना करना जरूरी है ताकि दो राउटर्स आपके BGP में नेबरशिप वगैरह बना सकें। और BGP का मतलब BGP का जो ओपन पैकेट है इसको यूज़ करके आपकी ये ये इन्फॉर्मेशन आपकी भेजी जाती है। तो एक होता है BGP का version, AS number, router ID और optional parameter such as authentication, multi protocol support, route refresh capabilities and these things.
तो ये हेडर होता है, इतना आपके BGP का आप कह सकते हो पैकेट का हेडर है, जिसमें मार्कर ये कुछ नहीं होता है, F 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 ऐसे मतलब आपकी एक वैल्यू होती है। लेंथ बताता है कि आपका साइज कितना है पूरे पैकेट का, टाइप बताता है कि किस तरह का पैकेट है, ओपन पैकेट है, कीप लाइव पैकेट है, क्या है क्या नहीं। वर्जन, BGP का वर्जन, कौन सा वर्जन चल रहा है BGP का, करंट BGP का वर्जन। ये BGP फॉर IPv4 या IPv6 नहीं है, ये सिंपल है BGP का वर्जन। तो BGP का वर्जन आपके पास 4 है, करंट BGP का वर्जन, तो डिफॉल्ट वर्जन 4 ही रन करता है। वर्जन का मैच करना दो राउटर के बीच में ज़रूरी है, तो अगर दो राउटर आपके अलग अलग वर्जन पे काम कर रहे हैं तो आपके BGP की नेबरशिप नहीं बनेगी। हालांकि मेरे को ऐसी कोई कमांड नहीं पता जिसके थ्रू आप BGP का वर्जन चेंज कर सको, मतलब जो करंट वर्जन चलता है वो 4 है और जो चेंज कर सकते हो वो भी 4 है। तो I don't think कि आप BGP का वर्जन 3, वर्जन 2 या वर्जन 1 कहीं पे सेट कर पाओगे। Then AS number, तो राउटर 1 जब अपना BGP का ओपन पैकेट भेजेगा तो अपना जो AS number है उस AS number की इंफॉर्मेशन को उस अपडेट मैसेज में लगा के पास करता है। उसके बाद होल्ड टाइम, होल्ड टाइम मतलब ये कि कितनी देर तक के लिए अगर मैं आपको मैसेज ना दूं, कीप लाइव मैसेज ना दूं, तो आप जो है नेबरशिप को होल्ड करके रखोगे। तो होल्ड टाइम मतलब how long the router must wait before it declares the neighbour dead, neighbours को डेड डिक्लेयर करने से पहले कितनी देर तक आपका वेट करे। BGP आईडी मतलब BGP की router ID, every router in BGP will have a unique router ID, तो वो अपने आप वैसे ही पिकअप करेगा highest IP of the loop back या हाईएस्ट आईपी ऑफ फिजिकल, अगर आप नहीं दोगे तो। अब बेटर यही रहेगा कि आप राउटर आईडी खुद स्पेसिफाई करो। Optional parameters and optional length, कई बार क्या होता है, जैसे मान लो आपके BGP स्पीकिंग राउटर पे कुछ एक्स्ट्रा कैपेबिलिटीज़ हैं, जैसे मान लो सपोज आपकी राउटर फ्रेश कैपेबिलिटी हो गई या आपकी मल्टी protocol सपोर्ट कैपेबिलिटी हो गई, तो आप बताते हो नेबर राउटर को कि भाई मेरे अंदर ये कैपेबिलिटी हैं जो मैं सपोर्ट करता हूँ। तो डिफरेंट डिफरेंट तरह की जो कैपेबिलिटीज़ हैं जिनके बारे में आपका BGP राउटर बताना चाहता है अपने नेबर राउटर को, वो फिर ऑप्शनल पैरामीटर में लगा के देता है। तो दो राउटर्स आपस में BGP का ओपन मैसेज एक्सचेंज करते हैं और ओपन मैसेज एक्सचेंज करके उनके बीच की जो नेबर रिलेशनशिप है वो नेबर रिलेशनशिप बनाई जाती है। याद रखना, डिस्कवर नहीं होती। BGP में नेबर्स ऑटोमेटिकली डिस्कवर नहीं होते, ठीक है। BGP में नेबरशिप आपकी स्टैटिकली डिफाइन करनी पड़ती है। हालांकि there are some configuration command जहां से आप जो है BGP की नेबरशिप को ऑटोमेटिकली डिस्कवर करवा सकते हो, ठीक है। बट खैर आइडियली आपकी BGP में जो नेबर्स हैं वो नेबर्स आपके स्टैटिकली डिफाइंड होते हैं। अच्छा, सेकंड, बाकी के प्रोटोकॉल्स में जैसे अगर आप किसी भी आईजीपी protocol की बात करो, आप रिप routing protocol की बात करो, रिप routing protocol में तो खैर कीप अलाइव का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं होता, उसमें जो रिप का जो अपडेट मैसेज है वही आपके हर थर्टी थर्टी सेकंड्स में जाता रहता है। अगर आप बात करते हो जैसे ई I G R P protocol की, अगर आप बात करते हो आप O S P F protocol की, तो वहाँ पे जो हेलो मैसेज होता है वो हेलो मैसेज ही आपका नेबरशिप डिस्कवर करता है, बनाता है, और वही हेलो मैसेज आपकी नेबरशिप को अलाइव भी रखता है।
आप ऐसा कह सकते हो कि आईजीपी प्रोटोकॉल्स में हेलो मैसेज आपके एज अ कीप अलाइव काम करते हैं। अब दिक्कत ये है, आपको अगर याद हो जैसे ओएसपीएफ routing protocol है तो ओएसपीएफ में हर एक पैकेट आपका 24 बाइट हेडर से इनकैप्सुलेट होता है। तो अगर ओएसपीएफ का हेलो पैकेट बनेगा तो उस हेलो पैकेट के ऊपर 24 बाइट का हेडर तो लगेगा ही लगेगा। तो आप हर 10-10 सेकंड में, अगर हम ये मानते हुए चलें कि हेलो पैकेट का साइज 20 बाइट है, तो आप हर 10-10 सेकंड में 44 बाइट्स का पैकेट आप भेज रहे हो, ठीक है। जबकि एक बार जब नेबरशिप बन गई तो हेलो पैकेट को पीरियोडिकली भेजने की जरूरत नहीं है, आप कोई छोटा सा कीप अलाइव मैसेज भी भेज सकते थे। बट सिंस हेलो पैकेट आपके कई सारे पैरामीटर सच एज ऑथेंटिकेशन वगैरह कैरी करके लेके जाता है, इसलिए हेलो मैसेजेस में फुल कंटेंट आपका भेजा जाता है। तो BGP का जो हेलो पैकेट है, BGP का जो आपका हेलो पैकेट है, ये हेलो पैकेट आपका, सॉरी ओएसपीएफ में और आईजीपी में जो हेलो पैकेट है, यही आपका नेबरशिप डिस्कवरी, नेबरशिप को एस्टैब्लिश करने और एज अ कीप लाइव आपके पास काम करता है। हालांकि जब हम बात करते हैं BGP में तो ये काम दो अलग-अलग लोगों को दे दिया गया है। तो BGP का जो ओपन पैकेट है, ये ओपन पैकेट केवल आपकी नेबरशिप एस्टैब्लिश करेगा, और जो आपका कीप अलाइव मैसेज है, ये कीप अलाइव मैसेज आपके पास नेबरशिप को अलाइव रखता है। ये दोनों काम आपके आईजीपी protocol में हेलो मैसेज ही करता है, जबकि ओएस, BGP जैसे protocol में कीप अलाइव मैसेज होता है। कीप अलाइव मैसेज आपके पास हर 60 सेकंड्स में भेजा जाता है। इसमें केवल और केवल हेडर लग के जाता है, इसमें बाकी का जो कंटेंट है आपका, मतलब ओपन मैसेज का, वो लग के नहीं जाता, ताकि बेवजह आपके जो है पैकेट का साइज ना बढ़े। तो बहुत लाइट वेटेड मैसेज होते हैं, 19 बाइट्स के आपके टोटल। ये एक BGP का कीप अलाइव मैसेज होता है, हर 60 सेकंड्स में भेजा जाता है, और होल्ड टाइम आपके 3 टाइम्स होता है BGP के कीप अलाइव टाइमर का। मतलब अगर 60 सेकंड्स का की, कीप अलाइव टाइमर है तो होल्ड टाइम आपके टोटल 180 सेकंड्स का कंसीडर किया जाएगा। पीरियोडिक टाइमर को जीरो सेट करके आप कीप अलाइव टाइमर्स को भेजना, कीप अलाइव मैसेजेस को भेजना बंद कर सकते हो। तो जस्ट इन केस अगर आप चाहते हो कि कोई कीप अलाइव मैसेजेस ना भेजे जाएं, so you can set the periodic timer to be zero. और कीप अलाइव टाइमर मतलब जो आपका कीप अलाइव टाइमर है, ऐसा कहा जाता है कि आप उसको जो है होल्ड टाइम का 1/3 रखो। अगर आपका होल्ड टाइम मान लो 180 सेकेंड्स है तो इसका 1/3 आप रखो कीप अलाइव टाइमर। या जैसे मान लो अगर होल्ड टाइम आपने 240 किया हुआ है तो अराउंड आप 80 सेकेंड्स तक रखो आप अपना कीप अलाइव टाइमर, मतलब 1/3 रखना रिकमेंडेड होता है। तो कीप अलाइव मैसेजेस आपके वो लाइट वेटेड मैसेजेस होते हैं जो आपके हर 60-60 सेकेंड्स में आपके नेबर राउटर को सेंड किए जाते हैं, ताकि आपकी जो BGP की नेबरशिप है वो नेबरशिप आपकी बनी रहे। तो देखते हैं एक बार।
तो यहाँ पे मैं राउटर वन राउटर टू के बीच में जो BGP की नेबरशिप है वो BGP की नेबरशिप बनाऊंगा, और इसको एएस नंबर हंड्रेड का पार्ट मान लो, इसको एएस नंबर टू हंड्रेड का पार्ट मान लो। तो बेसिकली हंड्रेड और टू हंड्रेड के बीच में आपकी जो BGP की नेबरशिप है वो BGP की नेबरशिप आपकी बनाई जाएगी। और एक बार हम पैकेट कैप्चर करके देखेंगे कि क्या है क्या नहीं। तो enable configure terminal, no IP domain lookup, ये जस्ट फॉर और लाइन कंसोल ज़ीरो, लॉगिंग सिंक्रोनस और एग्जैक्ट टाइम आउट ज़ीरो ज़ीरो। उसके बाद आपके पास होस्ट नेम से आर, तो यहाँ पे जाके होस्ट नेम आर वन, यहाँ पे जाके राउटर टू, यहाँ पे जाके राउटर थ्री, यहाँ पे जाके राउटर फोर और यहाँ पे जाके राउटर फाइव। कई सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपके नए आईओएस में ही मिलेंगी, पुराने आईओएस में आपको मिलेंगी नहीं। तो ये हो गया। उसके बाद हमें यहाँ पे सभी जगहों पे इसको सेव कर देते हैं। तो इंटरफेसेस पे आईपी देना है, इंटरफेस गीगाबिट ज़ीरो बाय ज़ीरो और यहाँ पे हमें आईपी देना है। तो इसके इंटरफेस पे हम आईपी दे देते हैं, मान लो जैसे twelve dot one dot one dot one का आईपी देते हैं और नो शट कर देते हैं। राउटर नंबर टू पे जाके भी सेम ऐसे ही इंटरफेस पे हम जाके आईपी एड्रेस twelve dot one dot one dot two दे देते हैं और आईपी सेट कर देते हैं, नो शट यहाँ पे और नो शट यहाँ पे। तो आपने दोनों राउटर्स के बीच में आईपी वगैरह सेट कर दिया, ठीक है। Do show IP int brief gig zero by zero, यहाँ पे भी आईपी सेट है और यहाँ पे भी आपके पास do show IP int brief gig zero by zero आप यहाँ पे चेक कर लोगे। पिंग जरूर करा लेना, कभी-कभी क्या होता है कि सब ठीक होता है लेकिन पिंग नहीं होती, तो उस केस में आप राउटर ऑफ करो, केबल डिलीट करो, दोबारा से लगाओ, चल जाएगा। वो कभी-कभी सॉफ्टवेयर का इशू है। जब ये आप डन कर लो उसके बाद अब आप यहाँ पे BGP कॉन्फ़िगर करना शुरू करो। अब BGP आप दोनों तरीके से इनफैक्ट कॉन्फ़िगर कर सकते हो। BGP कॉन्फ़िगर करने के लिए आप 16 बिट्स के एएस भी यूज़ कर सकते हो और 32 बिट्स के एएस भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि जो हम आईओएस यूज़ कर रहे हैं वो दोनों सपोर्ट करता है। हमारा जो आईओएस है वो आपके थर्टी, सिक्सटीन बिट्स और 32 बिट्स दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम, दोनों मतलब एएस नंबर फॉर्मेट को सपोर्ट करता है। तो कॉन्फ़िगर टर्मिनल, राउटर BGP, और यहाँ पे आप जो है दोनों आप डिफाइन कर सकते हो। आप 100 डिफाइन कर दो या हंड्रेड डॉट हंड्रेड डिफाइन कर दो, बात एक ही है।
तो मैंने कहा router BGP hundred. It's always recommended कि आप राउटर आईडी खुद दो, तो BGP राउटर आईडी आप खुद डिफाइन करो। और नेबर, अब BGP ऐसा protocol है जो दो राउटर्स के बीच में जब आप नेबरशिप बनाने की बात करते हो तो फिजिकल आईपी पे भी नेबरशिप बना सकता है और लूपबैक आईपी पे भी नेबरशिप बना सकता है। ठीक है, कुछ रूल्स हैं जो आपको याद करने पड़ेंगे, जैसे कि ई BGP नेबर में कभी भी आप नेबरशिप बनाते हो तो रूल होता है कि ई BGP नेबर आपसे डायरेक्टली कनेक्टेड होना चाहिए। तो मैंने लिखा नेबर 12.1.1.2 और रिमोट एएस 200। जैसे ही मैं एंटर मारूंगा राउटर तुरंत चेक करेगा, BGP तुरंत ये चेक करेगा कि 12.1.1.2 राउटर 1 पे डायरेक्टली कनेक्टेड है या नहीं है। और अगर राउटर 1 पे 12.1.1.2 डायरेक्टली कनेक्टेड नहीं है तो BGP की नेबरशिप नहीं बनाएगा, सिंपल, वो नेबरशिप आपकी आइडल स्टेट में ही पड़ी रहेगी। तो पहला रूल है सिंपल सा कि BGP में ई BGP के केस में जो आपके नेबर्स हैं they must be directly connected, ये रूल है। तो खैर नेबर, नेबर का IP and then remote AS, उसके बाद वी आई एस टू पे गए, यहाँ पे जाके भी सेम ऐसे ही राउटर BGP 200, BGP राउटर आईडी, और आपने कहा BGP राउटर आईडी 2.2.2, और आपने कहा नेबर, नेबर का आईपी एड्रेस, और आपने कहा रिमोट एएस। तो जैसे आप ये कमांड चलाओगे अब दोनों राउटर आपस में BGP के मैसेजेस भेजेंगे और BGP के मैसेजेस भेज के उनकी जो पेयरिंग है वो पेयरिंग अप आने का प्रोसेस स्टार्ट होगा। तो सबसे पहला राउटर 1 राउटर 2 के साथ, राउटर 2 राउटर 1 के साथ थ्री वे हैंडशेक परफॉर्म करेगा। बेसिकली राउटर 1 राउटर 2 के बीच में एक टीसीपी का सेशन इस्टेब्लिश होगा। उस टी सी, क्योंकि BGP एक टीसीपी protocol है और एक, हर एक टीसीपी protocol आपका एक टीसीपी कनेक्शन बना के रखता है। तो अगर आप शो टीसीपी ब्रीफ करके देखोगे तो आपको दिख जाएगा क्या है क्या नहीं। हमेशा याद रखना जिस भी राउटर का आईपी हाईएस्ट होता है वो आपके BGP की पेयरिंग को मैनेज करता है। तो हमारे राउटर नंबर 12.1.1.2 का आईपी हाईएस्ट है, तो जब BGP का पेयरिंग अप आई होगी तो BGP की पेयरिंग मैनेज कौन कर रहा होगा आपका 12.1.1.2। तो शो टीसीपी ब्रीफ कमांड चलाओगे तो यहाँ पे दिख जाएगा कि आपके 12.1.1.2 के पोर्ट नंबर 179 से 12.1.1.1 के एक रैंडम पोर्ट नंबर के साथ टीसीपी कनेक्शन इस्टेब्लिश किया गया है। और 179 का मतलब ही है BGP, तो मतलब आपके राउटर ने BGP की पेयरिंग बना ली है। And that's it. Check करो एक बार, यहाँ पे जब आप कैप्चर्स चेक करोगे तो आपको दिखाई देगा कि सबसे पहला काम आपके राउटर्स के बीच में ये हुआ। पहले क्या हुआ, जब मैंने पहली पहली बार BGP इनेबल कराया तो राउटर 1 ने राउटर नंबर 2 को एक, एक टीसीपी का मैसेज भेजा, सिन मैसेज था वो, और उसके रिस्पॉन्स में राउटर नंबर 2 ने रीसेट भेज दिया। रीसेट क्यों भेज दिया? क्योंकि हमने राउटर नंबर 2 पे BGP चलाया नहीं था।
तो राउटर वन से राउटर टू की तरफ टीसीपी का मैसेज सिन मैसेज गया टीसीपी का, ये कहने के लिए कि भाई ऐसा है मेरे को कनेक्शन इस्टेब्लिश करना है पोर्ट नंबर 179 से। तो राउटर वन ने राउटर टू की तरफ एक टीसीपी का मैसेज भेजा, उस टीसीपी के मैसेज में सोर्स पोर्ट नंबर एक रैंडम पोर्ट नंबर और डेस्टिनेशन पोर्ट नंबर 179 भेजा। और ये टीसीपी का सिन मैसेज था। सिन मैसेज मतलब कनेक्शन एस्टैब्लिशमेंट की रिक्वेस्ट है, कौन से पोर्ट नंबर पे, 179 के। तो राउटर वन राउटर टू को कह रहा है कि भाई अपने पोर्ट नंबर 179 से कनेक्शन करो। बट एक्चुअल में बात ये थी कि राउटर नंबर टू के पोर्ट नंबर 179 पे सर्विस चली नहीं रही थी, क्योंकि हमने राउटर टू पे BGP चलाया ही नहीं था। तो इसलिए सिन के रिस्पॉन्स में राउटर नंबर टू RST reset भेज दे रहा था, सिन के रिस्पॉन्स में रीसेट भेज दे रहा था, क्योंकि राउटर नंबर टू पे सर्विसेज रन नहीं कर रही थी। अब जैसे ही आपने राउटर नंबर टू पे सर्विसेज रन करा दी, राउटर टू पे सर्विसेज रन कराते ही इमीडिएटली अब जब आपका टीसीपी का मैसेज गया, जो आपके टीसीपी का सिन मैसेज गया, तो इस सिन मैसेज के रिस्पॉन्स में सिनैक आ गया। सिन के रिस्पॉन्स में सिनैक आया, फिर आपके राउटर ने एक्नॉलेजमेंट भेजा। तो सिन सिनैक एक् का प्रोसेस जो था ये कंप्लीट करने के बाद आपका जो ये टास्क है, ये टास्क आपका कंप्लीट किया गया। सिन सिनैक और एक् का जो प्रोसेस था इसको कंप्लीट करने के बाद आपका ये जो थ्री हैंडशेक का जो प्रोसेस है वो थ्री हैंडशेक का प्रोसेस आपके पास कंप्लीट हुआ। ये रहा सिन सिनैक एक् का प्रोसेस यहाँ पे कंप्लीट हुआ। ये सिन सिनैक एक् का प्रोसेस जो कंप्लीट हुआ, ये थ्री हैंडशेक से कंप्लीट होने के बाद आपके राउटर वन ने राउटर टू की तरफ एक BGP का ओपन मैसेज भेजा। इस ओपन मैसेज को आप ओपन करके देखो एक बार जो है, तो इस ओपन मैसेज में लिखा हुआ है ये BGP का ओपन मैसेज है और इसमें क्या-क्या इन्फॉर्मेशन लग के जा रही है। तो सबसे पहले आपके पास यहाँ पे मार्कर लग के जा रहा है। मार्कर कुछ नहीं होता, F F F F F F F F एक वैल्यू होती है, लेंथ लिखी हुई है, ओपन मैसेज का साइज लिखा हुआ है कि what is the size of that open message, वो लिखा हुआ है यहाँ पे। वर्जन, BGP का वर्जन फोर ही होता है, एएस नंबर मतलब आप कौन सा एएस नंबर बिलोंग करते हो वो लिखा हुआ है, होल्ड टाइम लिखा हुआ है, राउटर आईडी लिखी हुई है। और ऑप्शनल पैरामीटर में अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये राउटर वन बता रहा है कि मेरे पास इतनी कैपेबिलिटीज़ हैं, एक दो तीन चार पाँच कैपेबिलिटीज़ हैं। कौन कौन सी कैपेबिलिटीज़ हैं तो आप जैसे चेक करो, कह रहा है मल्टी protocol एक्सटेंशन कैपेबिलिटी है, मतलब मैं एम पी BGP रन करा सकता हूँ। पुराने वर्जन्स में BGP के एम पी BGP नहीं होता था क्योंकि BGP was originally design for I P V four routing, but बाद में जैसे जैसे BGP को इनहेंस किया गया तो कह रहा है कि देखो ऐसा है मेरे पे मल्टी protocol एक्सटेंशन कैपेबिलिटी है, मतलब मैं एम पी BGP रन करा सकता हूँ और मैं I P V four address family identifier मतलब आई पी वी फोर और सबसीक्वेंट एड्रेस फैमिली आइडेंटिफायर मतलब यूनिकास्ट, कह रहा है कि मैं I P V four unicast address family run कराने की कैपेबिलिटी रखता हूँ। फिर यहाँ पे राउटर फिश कैपेबिलिटी, ये राउटर फिश कैपेबिलिटी के बारे में बता रहा है। ये भी आपके पास इन्हेंस्ड राउटर फिश कैपेबिलिटी, एक आपके पास फोर ऑक्टेट का एएस में सपोर्ट करता हूँ, ये सब बता रहा है। वो बता रहा है कि भाई मैं क्या कैपेबिलिटीज मेरी हैं जो मैं इनफैक्ट आपके पास सपोर्ट करता हूँ।
राउट रिफ्रेश आपका जैसे BGP में आप कभी भी कोई पॉलिसी लगाते हो तो पॉलिसी का इफेक्ट तुरंत नहीं पड़ता, तो क्लियर आईपी BGP वगैरह करते हो। तो अगर आप क्लियर आईपी BGP स्टार कर दोगे तो आपकी BGP की नेबरशिप हार्ड रिसेट हो जाएगी। तो हार्ड रिसेट हो जाएगी तो फिर BGP की नेबरशिप को आप आने में टाइम लगेगा। फिर जो है उसके बाद अगर आप बात करोगे तो पहले नेबरशिप अप आएगी, उसके बाद फिर आपके अपडेट्स आएंगे, फिर एल्गोरिथम रन करेगी, फिर बेस्ट पाथ बनेगा, तो टाइम लगेगा। कभी कभी पंद्रह मिनट बीस मिनट लग जाता है। तो कई बार हम नहीं चाहते कि भाई हम हार्ड रीसेट करें, तो उस केस में हम क्या करते हैं, हम नेबर को एक राउट रिफ्रेश मैसेज भेज देते हैं। नेबर को हम जैसे हम क्या कहते हैं, क्लियर आईपी BGP नहीं करते, हम क्लियर आईपी BGP इन कर देते हैं। इसका मतलब है कि हम नेबर को एक मैसेज भेज रहे हैं कि भाई सारे राउट मेरे को दोबारा से दो। तो उस केस में फिर आपके राउट रिफ्रेश मैसेजेस का यूज़ लिया जाता है। तो ये BGP का ओपन मैसेज है। इस BGP के ओपन मैसेज को टीसीपी से इनकैप्सुलेट किया गया, सोर्स पोर्ट नंबर लगाया गया, डेस्टिनेशन पोर्ट नंबर लगाया गया, फिर आईपी से इनकैप्सुलेट किया गया। एक चीज़ और ध्यान देने वाली बात यह है कि ई BGP के जितने भी पैकेट जाते हैं उनका टी टी एल वन होता है। बाय डिफ़ॉल्ट जितने भी ई BGP के मैसेजेस होते हैं उनका टी टी एल वन होता है। इनफैक्ट ये टीसीपी मैसेज का भी टी टी एल वन है, क्योंकि ये है तो ई BGP नेबर की तरफ ही गया हुआ। तो ई BGP के जो भी मैसेजेस होते हैं उनका टी टी एल आपको वन देखने को मिलेगा। तो राउटर वन ने राउटर टू की तरफ एक BGP का ओपन मैसेज भेजा, देन राउटर टू ने राउटर वन की तरफ BGP का ओपन मैसेज भेजा, पैरामीटर चेक करे गए, पैरामीटर ओके थे, सब ठीक था। तो राउटर्स ने आपस में फिर कीप अलाइव मैसेज भेज लिया। कीप अलाइव मैसेज बस इस बात की कंफर्मेशन है कि सब ठीक है। कीप अलाइव मैसेज अगर भेजे जा रहे हैं, कीप अलाइव मैसेजेस इस बात की कंफर्मेशन है कि एवरीथिंग इज ओके। तो ओपन मैसेज BGP का जो है, BGP का जो ओपन मैसेज है, इसको यूज करते हुए आपकी नेबरशिप इस्टेब्लिश की जाती है और कीप अलाइव मैसेजेस को यूज करते हुए इस नेबरशिप को अलाइव रखा जाता है। ये कीप अलाइव मैसेजेस आपके हर सिक्सटी सिक्सटी सेकेंड्स में जाते रहेंगे। ट्वेल्व डॉट वन टू की तरफ, टू वन की तरफ आपके कीप अलाइव मैसेजेस भेजता रहेगा। ये, ये मैसेजेस का जो टाइमर है अप्रॉक्सीमेटली आपके सिक्सटी सेकेंड्स में आपको देखने को मिलेगा। तो twelve dot one dot one dot one से आपके मैसेजेस पास हुए, जैसे twelve dot one dot one dot two से वन की तरफ आपके थर्टी फोर पे मैसेज गया। उसके बाद अगर आप देखोगे तो ट्वेल्व डॉट टू से वन की तरफ फिर एटी फाइव के आसपास आपके पास मैसेज गया हुआ है। तो अराउंड थर्टी फोर से eighty five around fifty seconds के आसपास कुछ होता है। तो अप टू सिक्सटी सेकेंड्स तक का आपका जो है कीप अलाइव टाइमर रहता है, ठीक है। तो BGP का जो ओपन मैसेज है ये आपके नेबरशिप बनाता है, BGP का जो कीप अलाइव मैसेज है उसको अलाइव रखता है। और जब भी आप कोई अपडेट एडवर्टाइज करते हो, किसी भी नेटवर्क की इंफॉर्मेशन को आप एडवर्टाइज कर रहे होते हो, तो वो मैसेजेस आपके अपडेट मैसेजेस में लग के जाते हैं। आप चाहते हो कि आपका कोई सर्टेन नेटवर्क एडवर्टाइज किया जाए तो वो इन्फॉर्मेशन आपकी अपडेट मैसेज में लग के जाती है।
Update messages contains all the information BGP uses to construct a loop free picture of the internetwork. अब एक चीज आपको याद रखने वाली बात इसमें यह है कि जब भी आप BGP में कोई भी नेटवर्क एडवर्टाइज करोगे, जैसे मान लो आपने एक लूप बैक बनाया, इसका आपने ये आईपी दे दिया, अब आप सोचो कि आप राउटर BGP में जाके इसको एडवर्टाइज कर लो, नेटवर्क 1.1.1.1 करके एडवर्टाइज कर लो। बात यह है कि जब भी आप BGP में कोई नेटवर्क एडवर्टाइज करते हो तो BGP चेक करता है कि क्या वो नेटवर्क वैलिड है भी कि नहीं है एडवर्टाइज किए जाने के लिए। मतलब आपने नेटवर्क कमांड तो चला दी और आपने मास्क नहीं दिखा, तो राउटर BGP ये समझेगा कि वन मतलब क्लास ए है और क्लास ए का जो डिफ़ॉल्ट मास्क होता है वो होता है 255.0.0.0। तो राउटर वन क्या करेगा, अब लोकल routing टेबल को चेक करेगा ये पता करने के लिए कि क्या ये ये राउट एग्जिस्ट करता है, क्या ये राउट एग्जिस्ट करता है। अगर ये राउट एग्जिस्ट करता है केवल तभी वो उसको एडवर्टाइज करेगा। अब क्योंकि आपने routing टेबल में जब राउट चेक किया उसने तो पता लगा डू शो आईपी राउट करके जब उसने चेक किया तो पता लगा कि एक्चुअल में जो वन का सबनेट है वो वन का सबनेट एट पे तो है ही नहीं, वन का सबनेट तो आपके ट्वेंटी फोर पे है। तो इस केस में आपका वो BGP प्रीफिक्स को एडवर्टाइज नहीं करेगा। Do show IP BGP command चलाओ, एडवर्टाइज नहीं करेगा। तो आपको याद रखना है कि BGP ऐसा नहीं करता, BGP ऐसा नहीं करता कि आपका जो मन करे आप वो एडवर्टाइज कर सकते हो। BGP में अगर आप किसी भी प्रीफिक्स को एडवर्टाइज करना चाहते हो तो उस प्रीफिक्स का एग्जिस्ट करना जरूरी होता है। तो नेटवर्क 1.1.1.1 मास्क आपको डिफाइन करना पड़ेगा। आपने क्या किया, नेटवर्क 1.1.1.1 और मास्क आपने 255 255 255 255 दिया, ठीक है। अब राउटर क्या करे, कोई नहीं, ओके सो ये नेटवर्क कमांड जब आप चलाओगे तो आपको मास्क ध्यान से प्रॉपर देना पड़ेगा। अच्छा, ये पहला तरीका है, ये एक तरीका है जिसको यूज़ करके आप ये मतलब आप नेटवर्क एडवर्टाइज कर सकते हो, और भी तरीके हो सकते हैं। तो पहला तरीका है, अब जैसे ही आपने क्या किया, नेटवर्क एडवर्टाइज किया, नेटवर्क कमांड में आपने आईपी और मास्क दिया, राउटर चेक करेगा कि क्या ये आईपी और मास्क एग्जिस्ट करता है। जब राउटर ने चेक किया कि अच्छा 1.1.1.0/24 का आईपी और मास्क वैलिड है, एग्जिस्ट करता है आपके लोकल routing इंफॉर्मेशन बेस में, तो वो अब उस प्रीफिक्स को एडवर्टाइज कर सकता है। तो वो क्या करेगा, आपका राउटर BGP उस प्रीफिक्स की इंफॉर्मेशन को अपने लोकल BGP डेटाबेस में डाल देगा। और लोकल BGP डेटाबेस में जब सबनेट डाला, अब ये सबनेट एलिजिबल है कि ये दूसरे राउटर्स को अपडेट मैसेज में एडवर्टाइज किया जाए। तो BGP दूसरे राउटर्स को अपडेट मैसेज दे उससे पहले उसके खुद के लोकल BGP डेटाबेस में वो सबनेट होना चाहिए।
तो कह रहा है कि one dot one dot one dot zero, one dot one dot one dot zero slash twenty four तक जाने का नेक्स्ट हॉप है ज़ीरो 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 ज़ीरो, मतलब हम ही नेक्स्ट हॉप हैं। वहाँ तक जाने का जो आपका ये स्टार का मतलब है आपका वैलिड, एरो का मतलब है आपके पास बेस्ट। तो कह रहा है कि यहाँ तक जाने का बेस्ट पाथ यही है। और अगर आप इसको डिटेल में चेक करोगे तो अगर आप इसको डिटेल में चेक करते हो one dot one dot one dot zero slash twenty four command चला के, तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ तक जाने का एक ही रास्ता अवेलेबल है, वही आपका बेस्ट है। लोकल मतलब आपका लोकली इंजेक्टेड प्रीफिक्स है, मतलब ये प्रीफिक्स आप खुद ही इंजेक्ट कर रहे हो। यहाँ तक जाने का नेक्स्ट हॉप ये है, यहाँ तक जाने का अपडेट सोर्स ये है, और यहाँ तक जाने की राउटर की राउटर आईडी क्या है। तो नेक्स्ट हॉप, अपडेट सोर्स और राउटर आईडी, ये तीनों चीज़ें आपकी मेंशन रहती हैं। इस सबनेट तक जाने की आ, जो मतलब अब ये तो खैर आपके वो हैं, क्या नाम है, एट्रीब्यूट्स हैं थोड़े, ये वैलिड सबनेट है to be advertise to the neighbour router, sourced है, लोकल है, बेस्ट है, सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। और एक BGP का अपडेट मैसेज बना, BGP का जैसे आपने नेटवर्क एडवर्टाइज किया एक अपडेट मैसेज बना, अपडेट मैसेज तो सॉरी नीचे होना चाहिए फिर, हम्म, यहाँ पे आप आके चेक करो, ये रहा एक अपडेट मैसेज। तो अगर आप इस अपडेट मैसेज को ओपन करोगे तो इस अपडेट मैसेज में आपको एक सबनेट की इंफॉर्मेशन दिखाई देगी। तो N L R I, N L R I मतलब नेटवर्क लेयर रीचेबिलिटी इंफॉर्मेशन, उसमें आई पी और मास्क है। Basically N L R I is group of prefixes जिनके पाथ एट्रीब्यूट कॉमन है। तो कह रहा है कि अभी एक ऐसा प्रीफिक्स है जिसको एडवर्टाइज किया जा रहा है और उसका पाथ एट्रीब्यूट ये सब है। तो पाथ एट्रीब्यूट में origin, A S path, next hop, med, ये सब लग के जाता है। तो मार्कर, लेंथ और टाइप, ये हेडर हो गया। उसके बाद अगर कोई राउट आपने डिलीट किया है तो उनका साइज़ कितना है, टोटल पाथ एट्रीब्यूट का साइज़ कितना है, एन एल आर आई क्या है क्या नहीं, वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएगी। देन इसको टीसीपी से इनकैप्सुलेट किया गया तो source port number, destination port number, then IP से इनकैप्सुलेट किया गया, देन आगे भेज दिया गया। और इसका आपको एक्नॉलेजमेंट मिल जाएगा, क्योंकि टीसीपी है तो रिलायबल है, रिलायबिलिटी इंश्योर करने के लिए जो भी आपके टीसीपी के मैसेजेस आते हैं उनका एक्नॉलेजमेंट आपको दे दिया जाता है। और अब मान लो आप नेटवर्क को डिलीट कर दो, एडवर्टाइज करना बंद करा दो, आप नो कर दो यहाँ पे, तो अगर आप नो करते हो तो ये सबनेट एडवर्टाइज करना बंद कर दिया जाएगा। तो जैसे ही आपने नो किया तुरंत फिर से एक अपडेट मैसेज आएगा। इस अपडेट मैसेज को आप चेक करोगे तो इसमें ना विड्रॉन राउट्स में, विड्रॉन राउट्स का मतलब है कि ये राउट अब विड्रॉ कर लो, डिलीट कर दो, ये राउट पहले एडवर्टाइज हो रहा था बट अब ये राउट आपका एडवर्टाइज नहीं हो रहा है। तो एक्चुअल में अपडेट मैसेज ही, अपडेट मैसेज ही आपका प्रीफिक्स लेके जाता है और अपडेट मैसेज ही ये बताता है कि इस राउट को हमें अब विड्रॉ कर लेना है।
तो एक्चुअल में जो अपडेट मैसेज है इसमें आपके पास डिलीटेड प्रीफिक्सेस की इंफॉर्मेशन भी आपकी कैरी करती है। तो ये हो गया आपका हेडर। उसके बाद अनफीजिबल मतलब विड्रॉन राउट्स की डिस्टेंस, लेंथ मतलब, और withdrawn routes, attribute length, path attribute, NLRI, ये आपके अपडेट मैसेज में इंफॉर्मेशन कैरी होकर जाती है। अब मैं क्या करता हूँ, तीन लूप बैक बनाता हूँ। एक लूप बैक मैं ऑलरेडी बना चुका, एक लूप बैक में interface loop back one IP address थोड़ा मैं चेंज कर देता हूँ, interface loop back two IP address मैंने चेंज कर दिया, interface loop back three IP address one dot one dot one dot three करके मैंने चेंज कर दिया। तो पहले क्या होता था कि आप क्या करते थे, राउटर BGP, जैसे आपको याद हो, मान लो सपोज आपको जो है ई आई जी आर पी चलाना होता और आपको इन तीनों पे E I G R P enable कराना है, तो आप सिंपल one dot one dot one dot zero wild card mask देके तीनों पे एक बार में इनेबल करा सकते थे। उससे होता ये था कि आपका BGP, वो सॉरी, जो आपका ई आई जी आर पी या जो आपका O S P F protocol है वो उन इंटरफेसेस पे इनेबल हो जाता था जो आपके उस नेटवर्क रेंज के बीच में आते हैं। BGP में जो आपकी नेटवर्क कमांड है, BGP में जो आपकी नेटवर्क कमांड है वो, वो इंटरफेस पे protocol को इनेबल करने के लिए नहीं होती। BGP में जो नेटवर्क कमांड है उसका प्योर काम है नेटवर्क एडवर्टाइज करना। तो आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप network one dot one dot one dot zero और यहाँ पे ऐसे लिख दो, ये गलत हो जाएगा, क्योंकि वो तो फिर यही सबनेट एडवर्टाइज करना शुरू करेगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, तीनों सबनेट एक एक करके आपको एडवर्टाइज करने पड़ेंगे। तो नेटवर्क मास्क, देन सेकंड वाला आपको एडवर्टाइज करना पड़ेगा, देन आपको थर्ड वाला एडवर्टाइज करना पड़ेगा, ऐसे आपको तीनों एडवर्टाइज करने पड़ेंगे। तो तीनों सबनेट्स आपने इंडिविजुअली एडवर्टाइज करे, आप ऑब्जर्व करो तो BGP का एक अपडेट मैसेज गया, अपडेट मैसेज को आप ओपन करो तो इस अपडेट मैसेज में कौन-कौन से सबनेट लग के जा रहे हैं, एक ही सबनेट लग के गया अभी, अरे पहले यहाँ पे इनेबल हो गया, उसके बाद थोड़ा टाइम लग गया मेरे को दूसरे सबनेट पे इनेबल कराने के, तो पहला यहाँ पे गया, उसके बाद फिर से अभी अपडेट मैसेज आएगा, दूसरा अपडेट मैसेज गया, ठीक है, पहला अपडेट मैसेज गया, देन दूसरा अपडेट मैसेज गया, इसको आप ओपन करके देखो, इस अपडेट मैसेज में बाकी के जो दो प्रीफिक्सेस हैं वो लग के गए। ये ऐसा मत सोचना कि एक अलग क्यों जा रहा है, दो अलग क्यों जा रहे हैं, बात यह है कि डिले हो गया नेबर कमांड रन कराने में। अगर मैं इतनी जल्दी मिनिमम टाइम दो एडवर्टीजमेंट्स के बीच में थर्टी सेकेंड्स का होता है, तो अगर एक बार अपडेट भेजा गया तो अगला तो थर्टी सेकेंड्स के बाद ही भेजा जाएगा। उस थर्टी सेकेंड्स के बीच में आपने जितना भी चेंजेस करना है वो आप कर लो, ठीक है। तो पॉइंट ये है कि ये, ये जो आपके पास दो सबनेट्स हैं, ये देखो अब इन दोनों के क्योंकि पाथ एट्रीब्यूट कॉमन है तो इसलिए उन दोनों को एक ही एनएलआरआई के अंदर रखा गया और उनके पाथ एट्रीब्यूट लगाए गए, उठा के दे दिया गया। ऐसा नहीं किया गया कि हर एक प्रीफिक्स में इंडिविजुअली मैं सारे पाथ एट्रीब्यूट लगाऊं, क्योंकि उससे साइज बहुत बड़ा हो जाता।
ठीक है, तो ये अगर मैं ये करूँ कि क्लियर आईपी BGP स्टार, मैं हार्ड रीसेट मार देता हूँ, तो BGP की नेबरशिप डाउन जाएगी, उसके बाद BGP की नेबरशिप दोबारा से अप आएगी और दोबारा से अपडेट मैसेज आएगा। इस बार जब अपडेट मैसेज आएगा तो तीनों सबनेट की इंफॉर्मेशन, तीनों सबनेट्स की इंफॉर्मेशन आप चेक करो, तीनों सबनेट्स की इंफॉर्मेशन आपके अपडेट मैसेज जाने दो, ये रहा, तीनों सबनेट्स की इंफॉर्मेशन आपके एक ही एनएलआरआई में जाएगी। BGP तब तक प्रीफिक्सेस को आगे एडवर्टाइज नहीं करता जब तक कि वो आपके लोकल BGP टेबल में इंजेक्ट ना हो। तो अभी तक जो प्रीफिक्स है वो लोकल BGP टेबल में इंजेक्ट नहीं हुआ है। राइट, आपने कमांड तो चला दी है do show run five section router BGP, command तो चल रही है, बट ये प्रीफिक्स अभी तक आपके लोकल BGP टेबल में इंजेक्ट नहीं हुआ, अब जाके इंजेक्ट हुआ। अरे तुरंत नहीं होता, थोड़ा टाइम लगता है, BGP कंपैरेटिवली स्लो protocol है। तो जब ये प्रीफिक्स आपके BGP टेबल में इंजेक्ट हो जाएँगे तब कहीं जाके आपको यहाँ पे ये देखने को मिलेगा। और इस बार आप ऑब्जर्व करो तो एक ही एनएलआरआई के अंदर तीनों प्रीफिक्सेस लग के जा रहे हैं। अब क्योंकि इन तीनों के पाथ एट्रीब्यूट सेम है तो इसलिए इन तीनों की इंफॉर्मेशन एक ही अपडेट मैसेज में लग के जा रही है। मतलब हमेशा रखना, एक अपडेट एक एनएलआरआई को रिप्रेजेंट करता है, मतलब एक अपडेट एक पाथ को। अब पाथ एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं कि अगर आपको यहाँ जाना है, यहाँ जाना है, यहाँ जाना है, तो जो रास्ता है, जो पाथ है, उसका ओरिजिन कोड क्या है, उसका एएस पाथ क्या है, उसका नेक्स्ट हॉप क्या है, उसका मेड क्या है। सो सीन ऐसा है, एनएलआरआई मतलब network layer reachability information is group of prefixes with common path attribute. तो one NLRI will represent one path. तो मान लो अगर कुछ कुछ चेंज कर दो, मान लो अगर आप कुछ ऐसा चेंज कर दो कि जैसे एक काम करते हैं, टू का जो सबनेट है उसको थर्टी टू से हटा के ट्वेंटी फोर पे डाल देते हैं। तो आप एक काम करो, इंटरफेस जो लूप बैक टू है इसको आप क्या करो, बट पाथ एट्रीब्यूट तो दोनों तीनों के कॉमन कॉमन ही रहेंगे, कुछ और करना पड़ेगा। हम्म, उसमें फिर एडवर्टाइज कर सकते हैं, वैसे कर सकते हैं। चलो खैर एक चीज़ और कर सकते हैं, एक चीज़ और देखो, मैंने क्या किया, मैंने राउटर BGP में जाके जो टू का सबनेट है उसको एडवर्टाइज करना बंद कर दिया। ठीक है, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। ठीक है, मैं एक और तरीके से नेटवर्क एडवर्टाइज कर सकता हूँ। देखो मुझे पता है कि जितने भी लूप बैक हैं सारे राउटर से डायरेक्टली कनेक्टेड है, तो मैं एक कमांड और क्या चला सकता हूँ, रिडिस्ट्रीब्यूट कनेक्टेड। इसका मतलब क्या है कि जितने भी सबनेट्स होंगे सारे डायरेक्टली कनेक्टेड सबनेट्स आपके BGP में रिडिस्ट्रीब्यूट हो जाएँगे। लेकिन अब ऐसे में तो आपका ये सबनेट भी रिडिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, राउटर वन टू के बीच का जो सबनेट है ट्वेल्व वाला वो भी रिडिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। हम चाहते हैं कि केवल लूप बैक रिडिस्ट्रीब्यूट हो, हम चाहते हैं कि हम BGP में राउटर वन पे जितने भी डायरेक्टली कनेक्टेड सबनेट्स हैं सबको रिडिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं, लेकिन लेकिन केवल लूप बैक टू को। तो एक काम करो, इसके आगे क्या लगा दो, एक राउट मैप।
और राउट मैप बना लो। Cisco permit ten match match interface loop back two, done. आपका राउट मैप मैच करता है इंटरफेस टू को, लूप बैक टू को, और इंटरफेस लूप बैक टू का जो आईपी है वो अब रिडिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। तो रिडिस्ट्रीब्यूट कनेक्टेड का मतलब है कि अगर आपके राउटर पे आठ हज़ार दस हज़ार प्रीफिक्सेस हैं और आप उन सबको आगे एडवर्टाइज करना चाहते हो तो आप as simple as redistribute connected command चला के आप या एक एक्सेस लिस्ट बनाओ, उस एक्सेस लिस्ट में आप अपने प्रीफिक्सेस को मैच कराओ और राउट मैप में कॉल कर लो। अब होगा ये, इससे होगा क्या कि आपका जो लूप बैक टू है वो एडवर्टाइज होना शुरू तो हो जाएगा, बट इसका ओरिजिन कोड चेंज हो जाएगा। जितने भी प्रीफिक्सेस नेटवर्क कमांड के थ्रू एडवर्टाइज होते हैं उनका ओरिजिन कोड कुछ अलग होता है, और जो प्रीफिक्सेस आपके रिडिस्ट्रीब्यूट कराते हो उसका ओरिजिन कोड कुछ अलग होता है। क्या होता है क्या नहीं उससे हमें मतलब नहीं है, हमारे मतलब ये है कि पाथ एट्रीब्यूट चेंज हो गया। तो अब आप, अच्छा ट्वेल्व का सबनेट एडवर्टाइज नहीं हुआ है क्योंकि as per the route map केवल लूप बैक टू रिडिस्ट्रीब्यूट होगा। तो हमने एक राउट मैप बनाया, उसका नाम दिया और उस राउट मैप में हमने interface two, interface loop back two को मैच करा दिया। तो इंटरफेस लूप बैक टू का आईपी मैच कर गया। फिर मैंने कहा रिडिस्ट्रीब्यूट कनेक्टेड राउट मैप सिस्को, इसका मतलब है कि जो डायरेक्टली कनेक्टेड सबनेट्स उनको रिडिस्ट्रीब्यूट करो और रिडिस्ट्रीब्यूट करते वक्त राउट मैप का रेफरेंस ले लेना। तो राउट मैप सिस्को में जो मैच करता है केवल वही रिडिस्ट्रीब्यूट होगा, और राउट मैप सिस्को में क्या मैच करता है आपका जो है लूप बैक टू, तो लूप बैक टू रिडिस्ट्रीब्यूट हो गया, डन। अब मैं दोबारा से क्लियर मारता हूँ एक बार, क्लियर आईपी BGP स्टार। तो BGP की नेबरशिप डाउन जाएगी, दोबारा से अप आएगी, दोबारा से आपके अपडेट्स एक्सचेंज होंगे और आप देख पाओगे कि वन और थ्री जो प्रीफिक्सेस हैं वो एक एनएलआरआई के अंडर कंसीडर किए जाएँगे क्योंकि उनके सारे पाथ एट्रीब्यूट सेम है, और जो टू वाला सबनेट है ये आपके एक दूसरे एनएलआरआई में कंसीडर किया जाएगा क्योंकि इसका जो ओरिजिन कोड एट्रीब्यूट है वो अलग है। तो let's wait for the update message, let's wait for, अभी क्या है, अभी इसने लोकल BGP टेबल में प्रीफिक्स को नहीं डाला है, तो डू शो आईपी BGP करके देखो अभी तक नहीं है, थोड़ा वेट करना पड़ेगा। जब इसके लोकल BGP टेबल में सबनेट जाएगा, जब राउटर वन के लोकल BGP टेबल में आपके प्रीफिक्स की इंफॉर्मेशन को इंजेक्ट किया जाएगा, अभी मतलब वो वैलिडिटी चेक कर रहा होगा, रिब चेक कर रहा होगा, जब वो सब कर लेगा उसके बाद आपके लोकल BGP टेबल में जाएगा। अब लोकल BGP टेबल में गया और अब आपका जो अपडेट मैसेज है वो आपका कैरी होके जा रहा है। इसको ओपन करके देखो, इसमें अब एक नहीं, इसमें आपके दो एनएलआई है, तो दो दो क्या लिखा हुआ है, अपडेट मैसेज। अरे मतलब ओवरऑल अपडेट मैसेज एक ही है, ठीक है, लेकिन इंफॉर्मेशन में दो दो हैं, क्योंकि देखो अगर ऐसा होता है कि मैंने कुछ सबनेट अभी कुछ सबनेट बाद में एडवर्टाइज करे तब तो दो अलग अलग अपडेट मैसेज बन जाते। अब BGP की नेबरशिप आप आ रही है, एमटीयू के बराबर पैकेट आप बना ही सकते हो 1500 बाइट्स का, तो उसने एक अपडेट मैसेज बनाया, इसमें इसने क्या किया, दो सबनेट्स रखे क्योंकि इन दोनों की एनएलआरआई, इन दोनों के पाथ एट्रीब्यूट सेम है, और दूसरा जो अपडेट मैसेज है इसमें इसने कौन सा सबनेट रखा है, थ्रू वाला। क्यों? क्योंकि इसका जो ओरिजिन कोड है वो आपका अलग है, इसका जो ओरिजिन कोड है वो आपका अलग है। तो याद रखना कि one update message, one update message will describe only one path. अब अपडेट मैसेज को आप ये मत समझना, ये मत समझना कि ये अपडेट मैसेज, मतलब एक्चुअल में अपडेट मैसेज के अंदर जो इंफॉर्मेशन है उसकी बात की जा रही है, जो एनएलआरआई है उसकी बात की जा रही है। तो this point BGP update message has the information on one path only. अगर मल्टीपल पाथ हैं तो मल्टीपल अपडेट मैसेज रिक्वायर्ड होंगे। तो आपने देखा कि BGP अपडेट मैसेज के अंदर दो दो मैसेजेस आपके वहां पे आपको देखने को मिल रहे हैं, एक ही अपडेट मैसेज के अंदर दो दो मैसेजेस आपको देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, इसको हम बोलते हैं एनएलआरआई या network layer reachability information. NLRI is set of prefixes sharing common path attribute. तो जिन भी प्रीफिक्सेस के पाथ एट्रीब्यूट कॉमन है वो सारे के सारे आपके एनएलआरआई के अंदर में आते हैं। All the path attributes in the update message refer to only one path. Path attributes आपके अपडेट मैसेज में जो होते हैं वो कॉमन माने जाते हैं सभी के सभी प्रीफिक्सेस के लिए, और कोई भी प्रीफिक्स अगर आप डिलीट कर दोगे तो उसकी इंफॉर्मेशन भी आपके विड्रॉन राउट्स में अटैच की जाती है। तो purely based on the update message, purely based on the update message आपके BGP में जो प्रीफिक्सेस की इंफॉर्मेशन है उसको एडवर्टाइज किया जाता है और उसको टाइमली विड्रॉ भी कर लिया जाता है। जो भी आपके अपडेट मैसेजेस हैं, ये अपडेट मैसेजेस आपके यूनिकास्ट होंगे, और ये जो अपडेट मैसेज आपके यूनिकास्ट होते हैं, आ, इनका सोर्स आईपी और डेस्टिनेशन आईपी यूनिकास्ट होता है। इनका टीटीएल 1 होगा अगर ई BGP है। आई BGP के केस में ऐसा कुछ नहीं होता, बाद में बात करेंगे उसकी, बट ई BGP मैसेजेस का जो टीटीएल है वो 1 रहता है। अब राउटर नंबर 2 इस सबनेट, इस अपडेट मैसेज को रिसीव करेगा, और जब राउटर नंबर 2 इस अपडेट मैसेज को रिसीव करेगा तो अपने लोकल रिसीव करने के बाद वो अपनी लोकल BGP टेबल में उस इंफॉर्मेशन को मेंशन करेगा। तो कह रहा है कि 1.1.1 तक जाने का नेक्स्ट हॉप ये है, यहाँ तक जाने का ये है, यहाँ तक जाने का ये है। तो आप डिटेल में चेक करो, 1.1.1.1/32 करके आप चेक करो तो कह रहा है कि यहाँ तक जाने की एंट्री आपके BGP टेबल में है, एक पाथ अवेलेबल है, एक बेस्ट है। ठीक है, यहाँ तक जाने का जो एएस है वो 100 है, next hop, update source, router ID, ये आपको दिख जाएगा। तो कह रहा है कि यहाँ तक जाने का नेक्स्ट हॉप ये है, यहाँ तक जाने की इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से मिली थी, और यहाँ तक जाने का जो राउटर आई है, जिसकी राउटर आईडी है, वो आपकी वन डॉट वन डॉट वन है। अच्छा, ये एक्सटर्नल प्रीफिक्स है, क्यों? क्योंकि आपको आपके ई BGP नेबर से मिला हुआ है, बेस्ट है, ठीक है। तो जो प्रीफिक्स आपको आपके ई BGP नेबर से मिलता है उसकी एडी वैल्यू को आपकी टू जीरो यानी कि ट्वेंटी रखा जाता है। एक और चीज़ ध्यान रखने वाली बात यह है कि जो भी प्रीफिक्स आपको आपके नेबर राउटर से मिलेगा, जो भी प्रीफिक्स आपको आपके नेबर राउटर से मिलेगा, ठीक है, जो भी प्रीफिक्स आपको आपके नेबर राउटर से मिलेगा उसमें जो नेबर का एएस नंबर है वो एज अ टैग लग के आता है। जो नेबर का एएस नंबर है वो आपको एज अ टैग लग के दिखाई दे जाएगा। देखना, आप राउट चेक करो, आप राउट चेक करो तो यहाँ पे लिखा हुआ है, आप राउट चेक करोगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि one dot one dot one तक जाने का जो आपका नेक्स्ट हॉप है वो ये है, अपडेट सोर्स ये है, और जो नेबर का एएस नंबर है वो एज अ राउट टैग लग के आ रहा है। ये मैंने नहीं लगाया, ये अपने आप लग के आता है। BGP by default, BGP by default हर एक प्रीफिक्स को टैग कर देता है जो प्रीफिक्स आपके एएस से निकल के जा रहा होता है। तो जो आपका लोकल एएस नंबर है वो लोकल एएस नंबर आपका जो है एज अ टैग अटैच होके चला जाएगा। इसका यूज नहीं ले पाओगे। याद है आपको हमने लास्ट में जब राउट मैप देखा था तो हम राउट मैप में क्या करते थे, टैग को मैच करा के ब्लॉक कर देते थे। कर लो, ये लो, route map A B C D deny ten match tag hundred, ठीक है, और बाकी सभी प्रीफिक्सेस को परमिट ट्वेंटी। तो मैंने क्या किया, मैंने एक राउट मैप बनाया, उस राउट मैप में मैंने हर एक उस प्रीफिक्स को ब्लॉक कर दिया जिस पे टैग हंड्रेड लग के आ रहा है। मुझे पता है कि वन टू थ्री तीनों में लग के आ रहा है, और मैंने इस राउट मैप को राउटर BGP में जाके नेबर twelve dot one dot one dot one के लिए अप्लाई कर दिया कि भाई नेबर twelve dot one dot one से जब आपका राउट मैप आएगा इन ने, नेबर नेबर तो हम उसको ब्लॉक मारेंगे। और do clear IP BGP star in करके आप चेक करो या स्टार करके चेक करो, BGP नेबरशिप क्लियर करके चेक कर लो, कैसे भी चेक कर लो, अभी फिलहाल के लिए क्लियर करके चेक कर लेते हैं। तो आपको दिखाई देगा कि जो प्रीफिक्सेस आपके अभी पीछे एडवर्टाइज हो रहे थे वो अभी भी एडवर्टाइज हो रहे हैं, क्योंकि BGP में राउट मैप में अगर आप मैच टैग यूज करोगे तो BGP उसको सपोर्ट ही नहीं करता। देखो साफ साफ लिखा हुआ था, tag match not supported, not supported match will behave as no match. तो आप ये नहीं कर सकते एक्चुअल में। आप यहाँ पे do show IP BGP सारे प्रीफिक्सेस अभी भी आ रहे हैं, do show IP राउट सारे प्रीफिक्सेस अभी भी आ रहे हैं। तो BGP में आप ये टैग की हेल्प से आप ये मैचिंग नहीं करा सकते। टैग का कोई काम नहीं है ना, टैग का काम बस केवल एक आइडेंटिफिकेशन की तरह काम करना है कि अच्छा ये राउट आपके इस एएस से आया था, दैट्स इट, और कुछ नहीं। इसीलिए BGP में जब आप टैगिंग की बात करते हो तो BGP में कम्युनिटी का कॉन्सेप्ट आता है। तो कम्युनिटीज़ जो आपके पास BGP में होती हैं वो एकदम BGP में टैग की तरह काम करती हैं। तो बाकी के routing protocol में जो काम टैग करता है, BGP routing protocol में सेम वही काम आपकी BGP की कम्युनिटी करती है। तो उसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। खैर, अभी राउटर वन राउटर टू के बीच में BGP का अपडेट मैसेज एक्सचेंज हो गया। अब क्या हुआ, मान लो सडनली कुछ गड़बड़ हो गई, गलती से क्या हुआ कि आपने ऑथेंटिकेशन लगा दिया या कुछ आपने मिस्टेकनली कुछ आपने गलत कॉन्फ़िगर कर दिया और उसकी वजह से नेबरशिप को ब्रेक किया जाना है। तो अगर कभी BGP की नेबर रिलेशनशिप को ब्रेक किया जाना है तो BGP में अगर कभी कोई एरर होती है, एरर कंडीशन डिटेक्ट होती है जिसके वजह से आपके BGP की नेबरशिप को ब्रेक किया जाएगा, तो उस केस में आपके BGP का एक नोटिफिकेशन मैसेज भेज दिया जाता है। नोट, जैसे ही किसी राउटर को BGP का नोटिफिकेशन मैसेज मिलता है, BGP कनेक्शन तुरंत की तुरंत क्लोज हो जाता है। और इस नोटिफिकेशन मैसेज में ये ये इंफॉर्मेशन होती है कि एक्चुअल में क्या गड़बड़ है, क्या एरर है, क्या एरर है, error code, error sub code, ये सारी information, data related to the error, ये सारी इंफॉर्मेशन आपके BGP के नोटिफिकेशन मैसेज में होती है। तो मैं क्या करता हूँ, BGP के नोटिफिकेशन मैसेज को देखने के लिए मैं क्या करता हूँ, मैं राउटर BGP में जाके मैं नो नेबर कर देता हूँ, मैं नो नेबर कर देता हूँ और गलती से मैं क्या करता हूँ, जैसे नेबर ट्वेल्व डॉट वन डॉट, देखो तुरंत तुरंत ये देखो, जैसे मैंने नेबर को डिलीट मारा, तुरंत की तुरंत आपका एक नोटिफिकेशन मैसेज भेज दिया गया कि नेबर को डिलीट कर दिया गया है। एज अ रिजल्ट यहाँ से भी नेबरशिप डाउन हो जाएगी। मतलब आईजीपी की तरह नहीं है कि आपने एक तरफ नेबरशिप को डाउन किया, दूसरी तरफ डिटेक्ट होने में चालीस सेकंड का टाइम लग रहा है या थर्टी सेकंड्स का, टेन ट्वेंटी फिफ्टीन सेकंड्स का टाइम लग रहा है। तो BGP में क्या होता है, जैसे मान लो अगर आपने इधर से नेबर डीकन्फिगर कर दिया, इधर से आपने नेबर को डिलीट मारा, नेबर को डिलीट मारते ही आपका राउटर एक नोटिफिकेशन मैसेज भेज देगा, मतलब नेबर डिलीट बाद में मारेगा, पहले नोटिफिकेशन भेज देगा ये कहते हुए कि भाई मैं इस नेबर को डिलीट मार रहा हूँ, और नोटिफिकेशन भेजते ही नेबर को उड़ा देगा वो। अब जैसे ही नेबर राउटर को नोटिफिकेशन मैसेज मिलता है, ये 180 सेकंड्स तक का वेट नहीं करेगा। जैसे ही नेबरशिप, जैसे ही नेबर से एक नोटिफिकेशन मैसेज मिला, ये माना जाएगा कि आपकी कुछ एरर अकर हो गई है और आपकी उस नोटिफिकेशन मैसेज के बेसिस पे ये पता लगाया जाएगा कि क्या एरर अकर हुई है और आपकी नेबरशिप को रीसेट मार दिया जाएगा। तो आप चेक करो, ये आपका BGP का नोटिफिकेशन मैसेज आपका भेजा गया था, ये रहा, ये रहा BGP का नोटिफिकेशन मैसेज। Twelve dot one dot one dot two ने twelve dot one dot one dot one की तरफ एक BGP का नोटिफिकेशन मैसेज भेजा। इस नोटिफिकेशन मैसेज को आप ओपन करो, इसमें लिखा है कि error, error code, error sub code, ये इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी।
अब गलती से आपने क्या किया, नेबर कॉन्फ़िगर तो किया, बट गलती से आपने क्या किया, रिमोट एएस गलत कर दिया, हंड्रेड की जगह गलती से थाउजेंड लगा दिया आपने। गलती से आपने नेबर नेबर का आईपी और रिमोट एएस थाउजेंड लगा दिया। मतलब राउटर टू ये एक्सपेक्ट कर रहा था, राउटर टू ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि उसको एक BGP का मैसेज मिलेगा जिसमें ओन एएस वन थाउजेंड मिलेगा, जबकि उसको जो नेबर से BGP का मैसेज मिल रहा है उसमें एएस हंड्रेड मिल रहा है। तो ये भी एक एरर है, और इस एरर को बताने के लिए भी ये क्या करेगा आपका एक नोटिफिकेशन मैसेज भी। देखो सिन सिनैक एक्, मतलब थ्री वे हैंडशेक तो कंप्लीट हो गया, थ्री वे हैंडशेक कंप्लीट हो गया। उसके बाद जब राउटर वन ने राउटर टू को ओपन मैसेज भेजा उसमें ए एस हंड्रेड भेजा, और राउटर टू एक्सपेक्ट कर रहा था कि थाउजेंड लग के आएगा। जैसे ही राउटर टू ने BGP का ओपन मैसेज रिसीव किया, उसने देखा कि उस मैसेज में तो ए एस नंबर हंड्रेड बताया जा रहा है जबकि मेरे पे थाउजेंड कॉन्फ़िगर्ड है, तो उसने तुरंत के तुरंत एक नोटिफिकेशन मैसेज भेज दिया। और इसमें क्या लिखा हुआ है कि एरर कोड की ओपन मैसेज में एरर है, क्या एरर है, ए एस नंबर गलत है और ए एस नंबर कितना है, हंड्रेड। तो ये मैसेज आपको यहाँ पे कंटिन्यूसली आते रहेंगे कि आपका नेबर गलत एएस में आपने कॉन्फ़िगर कर रखा है, तो आप इसको सही करो। तो किसी भी तरीके की कोई एरर अकर होती है, अगर किसी भी तरीके की अगर कोई एरर अकर होती है तो BGP आपका एक नोटिफिकेशन मैसेज भेज के ये पता लगा लेता है कि क्या दिक्कत है। तो नोटिफिकेशन आपका फोर्थ मैसेज होता है। नोटिफिकेशन मैसेज आपका तब भेजा जाता है जब किसी भी तरीके की कोई एरर अकर होती है। जैसे ही आपका कोई एरर अकर होगी तो BGP का जो नोटिफिकेशन मैसेज है वो भेजा जाएगा, और नोटिफिकेशन मैसेज के मिलते ही आपकी जो BGP का कनेक्शन है वो आपके इमीडिएटली क्लोज कर दिया जाएगा। इस एरर कोड में आपकी, आपके मतलब ये इन्फॉर्मेशन होती है कि क्या एरर है, एरर कोड, सब कोड और क्या एग्जैक्टली डेटा है, data related to the error आपकी नोटिफिकेशन मैसेज में जाता है। And that's it. BGP में ये चार मैसेजेस ही होते हैं जो आपके सारा का सारा काम करते हैं। BGP में कोई आपको इसके अलावा कोई पांचवा मैसेज आपको देखने को नहीं मिलेगा। ऑलराइट, तो BGP का open message, keep alive message, update message, notification message, ये चार मैसेजेस आपके BGP में जो BGP की नेबरशिप है उसको बनाने, उसको मेंटेन रखने, अपडेट मैसेज एक्सचेंज करने और अगर कुछ गड़बड़ होता है तो उस नेबरशिप को ब्रेक करने के लिए रिस्पॉन्सिबल रहता है।
अब ये जो पूरा प्रोसेस है कि BGP की नेबरशिप बनना स्टार्ट हुई, फिर मैसेजेस पास किए गए, नेबरशिप बन गई, ये सारा का सारा मैसेज आपके कुछ स्टेट्स में, कुछ स्टेजेस में होता है। तो BGP में आपकी टोटल सिक्स स्टेट्स होती हैं, idle, connect, active, open sent, open confirmed और एस्टैब्लिश्ड। BGP में टोटल आपकी सिक्स स्टेट्स होती हैं जिनसे गो थ्रू होके आपकी जो BGP की नेबर रिलेशनशिप है वो BGP की नेबर रिलेशनशिप आपकी बनाई जाती है, अपडेट्स एक्सचेंज किए जाते हैं और अपडेट्स एक्सचेंज करके आपका जो बाकी का काम होता है वो होता है। तो आइडल, कनेक्ट और एक्टिव, ये तीन स्टेट्स जो आपके पास होती हैं, ये तीन स्टेट्स आपके टीसीपी कनेक्शन से डील करती हैं और नीचे की जो तीन स्टेट्स हैं ये आपके BGP से डील करती हैं। तो BGP neighbour negotiation process proceeds through various states और stages which can be described in terms of a finite state machine. तो BGP की अगर आप एल्गोरिथम की बात करोगे, नेबरशिप बनाने के लिए क्या काम में आता है क्या नहीं, अपडेट मैसेज कब कब नेबरशिप बनेगी, कब मेंटेन रहेगी, कब ब्रेक हो जाएगी, कब क्या है क्या नहीं, तो उसके लिए BGP में एक फाइनाइट स्टेट मशीन एफएसएम को यूज़ किया जाता है। तो BGP neighbour negotiation process can be described in terms of a finite state machine यानी कि एफएसएम। अब इसमें छह स्टेट जो होती हैं इनमें से तीन स्टेट्स आपकी टीसीपी और तीन स्टेट्स आपकी BGP को रिप्रेजेंट करती हैं। तो अगर कभी आपकी नेबरशिप आइडल, कनेक्ट या एक्टिव स्टेट में स्टक है तो आपको BGP ट्रबल शूट नहीं करना है, आपको टीसीपी ट्रबल शूट करना है। और अगर आपकी neighbourship open sent, open confirm या एस्टैब्लिश स्टेट में स्टक है तो उस केस में आपको BGP ट्रबल शूट करना है, टीसीपी सब सही है। तो idle, connect, active, open sent, open confirm और एस्टैब्लिश, ये छह स्टेट्स आपको देखने को मिलती हैं। और इसमें जहां जैसा एरो बना है वैसा ही मूव नेबरशिप आपकी कर सकती है। मतलब आइडल स्टेट से नेबरशिप कहाँ मूव कर सकती है? आइडल स्टेट से केवल कनेक्ट स्टेट में मूव कर सकती है। और कनेक्ट स्टेट से कहाँ मूव कर सकती है? आइडल में मूव कर सकती है और ओपन सेंट में मूव कर सकती है और एक्टिव में मूव कर सकती है। एक्टिव से कहाँ मूव कर सकती है? एक्टिव से आपके कनेक्ट में मूव कर सकती है या आइडल में मूव कर सकती है या ओपन सेंट में मूव कर सकती है। ओपन सेंट से कहाँ पे मूव कर सकती है? ओपन कन्फर्म में या आइडल में या आपके एक्टिव में। ओपन कन्फर्म में ही या तो जब पड़ी रहेगी कीप अलाइव का वेट करेगी, या तो ओपन कन्फर्म से आपकी आइडल, ओपन कन्फर्म से आपकी स्टैब्लिश, मतलब ऐसे। तो एरो जैसे बने हैं वैसे ही रहेंगे, एरो जैसे बने हैं वैसे ही रहेंगे। जो आपकी फाइनाइट स्टेट मशीन है BGP की, जो एफएसएम है आपके BGP की, वो आपकी BGP neighbour negotiation process proceeds through various states और stages which can be described in terms of finite state machine यानी कि एफएसएम।
ठीक है, तो स्टार्टिंग की तीन स्टेट्स टीसीपी और लास्ट की तीन स्टेट्स आपकी BGP से डील करती हैं। तो आपको ये क्लियरली पता होना चाहिए कि क्या ट्रबल शूट करना है, टीसीपी ट्रबल शूट करना है या BGP ट्रबल शूट करना है। ठीक है, ये टीसीपी हो गया, ये BGP हो गया। अब सबसे पहले स्टेट है आपकी आइडल। आइडल स्टेट से आपकी BGP की जो नेबर रिलेशनशिप है वो बनना स्टार्ट होती है। BGP always begins in the idle state. BGP की नेबरशिप बनना आपके आइडल स्टेट से स्टार्ट होती है। आइडल स्टेट में जो आपका BGP होता है वो आपके सारे इनकमिंग कनेक्शंस को रिफ्यूज़ कर देता है। आइडल स्टेट में जो आपका BGP होता है वो सारे के सारे इनकमिंग कनेक्शंस को रिफ्यूज़ करता है। मतलब BGP की नेबरशिप अगर आपकी आइडल स्टेट में है तो आपके इनकमिंग कनेक्शंस को रिफ्यूज़ करेगी। आइडल स्टेट आपको तब देखने को मिलती है जब BGP पहली बार इनिशिएट होता है या कोई इवेंट अकर होता है। नेटवर्क इवेंट अकर होने का मतलब यह है कि कुछ एरर आ गई, किसी ने BGP बंद कर दिया, किसी ने टीसीपी क्लोज कर दिया। तो कुछ कभी अगर सपोज कोई ऐसा इवेंट अकर होता है, कोई ऐसा इवेंट अकर होता है जिसके अकर होने पे आपके BGP के, BGP की जो फंक्शनलिटी है उस पर इफेक्ट पड़े तो आपकी स्टेट कहीं ना कहीं आपके मेजर इफेक्ट पड़े तो कहीं ना कहीं आपकी स्टेट आपकी आइडल स्टेट में आपको दिख जाएगी। तो नॉर्मली आपको आइडल स्टेट तब देखने को मिलती है जब आपका यहाँ पे पहली बार आप नेबरशिप इनिशिएट कर रहे होते हो या किसी तरीके का कोई इवेंट अकर होता है। जब भी आप सपोज पहली पहली बार आपने BGP स्टार्ट किया तो जैसे ही आपका राउटर BGP स्टार्ट इवेंट को डिटेक्ट करता है, जैसे ही आपका राउटर BGP ये डिटेक्ट करता है कि आपका BGP प्रोसेस स्टार्ट हुआ है, ये आपके it will initialize all the BGP resources. Idle state में BGP सारे रिसोर्सेज इकट्ठा, आप, आप ये देखो जरा, आप ये देखो कि राउटर टू पे अगर आप ये कमांड चलाते हो शो आईपी BGP समरी, तो ये कमांड बताता है कि आपकी कहाँ से नेबरशिप बनी है, कितने प्रीफिक्स रिसीव हैं, क्या वर्जन चल रहा है, क्या एएस है, कितने मैसेज गए आए, वो सब दिख जाते हैं। आप वो छोड़ो, ये देखो अभी आपके BGP के थ्रू केवल आपको तीन प्रीफिक्स मिले हैं और उन तीन प्रीफिक्स की इंफॉर्मेशन को मेंटेन करने के लिए टोटल BGP 1000 बाइट्स की मेमोरी यूटिलाइज कर रहा है। इसमें से तीन नेटवर्क एंट्रीज आपकी 432 बाइट्स की मेमोरी कंज्यूम कर रही हैं। पाथ एंट्री जो पाथ एट्रीब्यूट्स पाथ एंट्रीज हैं वो आपके 240 बाइट्स की इंफॉर्मेशन को मेंटेन कर रही हैं। बेस्ट पाथ एट्रीब्यूट आपके 304 बाइट्स की इंफॉर्मेशन को मेंटेन कर रहा है। वन ए एस पाथ 24 बाइट्स की इंफॉर्मेशन को यूज़ कर रहा है। मतलब कुल मिला के अगर आप इसको काउंट कर लोगे तो तीन प्रीफिक्सेस की इंफॉर्मेशन को मेंटेन करने के लिए BGP टोटल वन थाउज़ेंड बाइट्स की मेमोरी मेंटेन करते हुए चल रहा है। और अगर किसी भी रीज़न से, किसी भी रीज़न से आपके नंबर ऑफ प्रीफिक्सेस आपके इंक्रीज हो गए, नंबर ऑफ प्रीफिक्सेस आपने बढ़ा दिए, तो उस केस में आपका टोटल ये, ये जो आपका साइज़ है, ये साइज़ आपका बढ़ता रहेगा। तो जब BGP स्टार्ट होता है तो BGP स्टार्ट होते वक्त वो आपके रिसोर्सेज गैदर करता है कि जो रिसोर्सेज आपके रिक्वायर्ड होंगे, जो रिसोर्सेज आपके रिक्वायर्ड होंगे BGP की इंफॉर्मेशन को मेंटेन करने के लिए, BGP की इंफॉर्मेशन को मेंटेन करने के लिए जो भी रिसोर्सेज आपके रिक्वायर होंगे वो रिसोर्सेज आपके पास यहाँ पे रखे जाएँगे। तो टोटल वन थाउजेंड बाइट्स की जो मेमोरी है वो आपका मेंटेन करते हुए चल रहा है। टोटल वन थाउजेंड बाइट्स की जो मेमोरी है उसमें आपके पास ये इन्फॉर्मेशन मेंटेन की जा रही है। तो BGP आइडल स्टेट में उन रिसोर्सेज को इनिशियलाइज करता है जो रिसोर्सेज आपकी BGP की इंफॉर्मेशन को स्टोर करने के लिए आपके रिस्पॉन्सिबल रहेंगे। और एक टाइमर स्टार्ट करता है जिस टाइमर को हम बोलते हैं कनेक्ट रिट्राई टाइमर। ये वन ट्वेंटी सेकेंड्स का होता है, आप इसको चेंज नहीं कर सकते। ये टाइमर ये कहता है कि एक बार हमने ट्राई मारा नेबरशिप बनाने का, बन गई तो ठीक, अदरवाइज अगला ट्राई हम वन हंड्रेड ट्वेंटी सेकेंड्स के बाद करेंगे। तो कनेक्ट रिट्राई टाइमर आपके स्पेसिफाई करता है कि कितनी देर में आपके कनेक्शन को रिट्राई किया जाएगा एस्टैब्लिश करने का, जस्ट इन केस अगर आपकी BGP की नेबरशिप नहीं बनती। तो in the idle state BGP is going to initialize all the BGP resources, start a retry timer, initialize a TCP connection to the neighbor, listen to the TCP connections from the neighbor and change the state to the connect state. तो आइडल स्टेट में जब BGP सारे रिसोर्सेज को इकट्ठा कर लेता है, टाइमर जब रीसेट कर लेता है, जब टाइमर आपका सेट कर लेता है, उसके बाद कहीं आपके जो टीसीपी कनेक्शन है वो आपका राउटर इनिशिएट करता है। जो राउटर आपके पास है वो आपका एक टीसीपी कनेक्शन इनिशिएट करता है। आपका जो राउटर वन है वो आपका राउटर वन राउटर टू के साथ एक टीसीपी का कनेक्शन इनिशिएट करेगा और इनिशिएट करके स्टेट चेंज करके कनेक्ट डाल देगा। तो मतलब आइडल से कनेक्ट स्टेट मूव हो जाएगी। कनेक्ट स्टेट का मतलब है कि आपका राउटर, कनेक्ट स्टेट का मतलब है कि आपका जो राउटर है वो आपके, उसने मतलब सिन भेज दिया है, अब वो सिन ऐक आने का वेट कर रहा है। कनेक्ट स्टेट का मतलब ये है कि BGP प्रोसेस वेट कर रहा है कि आपका टीसीपी कनेक्शन कंप्लीट हो जाए। अब दो ही चीजें हो सकती हैं, या तो टीसीपी कनेक्शन सक्सेसफुल होगा या तो टीसीपी कनेक्शन अनसक्सेसफुल होगा। अगर टीसीपी कनेक्शन सक्सेसफुल हो जाता है तो BGP प्रोसेस आइडल से कनेक्ट में गया, कनेक्ट स्टेट में आपका टीसीपी कनेक्शन सक्सेसफुल हो गया तो आपका जो कनेक्ट रिट्राई टाइमर है उसको रीसेट कर दिया जाएगा। There is no need to retry for BGP connection establishment now. तो कनेक्ट रिट्राई टाइमर जो था उसको रीसेट कर दिया जाएगा, इनिशियलाइजेशन को कंप्लीट किया जाएगा, नेबर को ओपन मैसेज भेजा जाएगा और स्टेट चेंज कर दी जाएगी ओपन सेंट। तो ओपन सेंट स्टेट का मतलब ये है कि आपका ओपन मैसेज आपका भेज दिया गया है। ओपन सेंट स्टेट का मतलब है कि आपका एक ओपन मैसेज पास कर दिया गया है।
अगर टीसीपी कनेक्शन अनसक्सेसफुल होता है, अगर टीसीपी कनेक्शन आपका अनसक्सेसफुल होता है किसी रीज़न से, आपने सिन भेजा, सिन के रिस्पॉन्स में आपका सिनैक नहीं आया किसी भी रीज़न की वजह से, अगर सिन के रिस्पॉन्स में सिनैक नहीं आता है तो स्टेट कनेक्ट से मूव होके एक्टिव हो जाएगी। तो continues to listen for connection to be initiated by the neighbor, reset the timer and goes back into the active state. तो कनेक्ट से दो जगहों पे जा सकता है, आइडल से कनेक्ट में गया, कनेक्ट से या तो एक्टिव में जाएगा अगर टीसीपी कनेक्शन फेल हो गया, और कनेक्ट से ओपन सेंट में जाएगा अगर टीसीपी कनेक्शन आपका सक्सेसफुल हो गया। मतलब थ्री वे हैंडशेक करने का वेट कर रहा था वो, थ्री वे हैंडशेक कंप्लीट होने का वेट कर रहा था कनेक्ट स्टेट में, अगर सक्सेसफुल हो गया तो ओपन सेंट, फेल हो गया तो एक्टिव। एक्टिव स्टेट में, in this state BGP process is trying to initiate a TCP connection to the neighbour. अगर कनेक्शन सक्सेसफुल होता है तो फिर से वही बात, कनेक्ट रिट्राई टाइमर को रीसेट करेगा, इनिशियलाइजेशन को कंप्लीट करेगा, ओपन मैसेज भेजेगा एंड स्टेट चेंज कर देगा ओपन सेंट। और अगर आपका कनेक्ट रिट्राई टाइमर एक्सपायर हो जाता, एक्टिव स्टेट में पड़े पड़े अगर आपका रिट्राई टाइमर एक्सपायर हो गया, मतलब आप आइडल से कनेक्ट में गए, कनेक्ट से एक्टिव स्टेट में गए और एक्टिव स्टेट में आपका रिट्राई टाइमर एक्सपायर हो गया, मतलब 120 सेकंड्स हो गए हैं आपको यहाँ एक्टिव स्टेट में पड़े पड़े, तो BGP प्रोसेस दोबारा से कनेक्ट स्टेट में जाएगा और वहाँ पे जाके रिट्राई टाइमर को रीसेट करेगा और कनेक्शन इनिशिएट करने की कोशिश करेगा। तो बेसिकली आइडल कनेक्ट और एक्टिव में अगर आपकी नेबरशिप कभी फंसी हुई है तो वो टीसीपी की गड़बड़ है। ऊपर की जो तीनों स्टेट्स हैं, आइडल से कनेक्ट में जाना, कनेक्ट से आपके ओपन सेंट या एक्टिव स्टेट में जाना, ये तीनों स्टेट्स आपकी आइडल कनेक्ट एक्टिव जो तीनों स्टेट्स हैं, तीनों स्टेट्स आपके पास जो है थ्री वे हैंडशेक से डील करती हैं। तो a neighbor state that is switching between connect and active is an indication that something is wrong and there is a problem with TCP connection. Maybe because of too many TCP retransmission, और मे बी जिन दो आईपीज के बीच में आप नेबरशिप बनाना चाह रहे हो वो दो आईपीज आपस में रीचेबल ही नहीं है, तो उस केस में incapability of the neighbour to reach to the IP address of the neighbour. तो मतलब इन सब सिचुएशंस में मतलब आपको कुल मिला के टीसीपी ट्रबल शूट करना रहेगा। कहीं ऐसा तो नहीं किसी ने पोर्ट नंबर 179 को ब्लॉक कर दिया, कहीं ऐसा तो नहीं किसी ने BGP मैसेजेस को ब्लॉक कर दिया, कहीं ऐसा तो नहीं कि हम जिन आईपीज के बीच में नेबरशिप बनाना चाह रहे हैं वो आईपीज आपके रीचेबल ही नहीं है आपस में। तो अगर टीसीपी कनेक्शन एस्टैब्लिश किसी रीजन से नहीं हो सकता तो उस केस में आपकी जो नेबर स्टेट है वो idle connect active, idle connect active में घूमती रहेगी। और अगर थ्री वे हैंडशेक सक्सेसफुल हो गया है तो आपको ओपन सेंट स्टेट पहली स्टेट होगी जो BGP में आपको देखने को मिलेगी।
ओपन सेंट स्टेट का मतलब यह है कि थ्री वे हैंडशेक आपका सक्सेसफुल हो गया है और मैंने एक ओपन मैसेज भेज दिया है और मैं वेट कर रहा हूं कि मुझे नेबर से ओपन मैसेज मिले। जब नेबर से ओपन मैसेज मिलेगा तो मैं उसके सारी फील्ड को चेक करूंगा और अगर उस ओपन मैसेज की सारी फील्ड ओके है तो मैं एक कीप अलाइव मैसेज भेज दूंगा। अगर कोई एरर नहीं है इसमें तो मैं कीप अलाइव मैसेज भेज दूंगा, टाइमर सेट कर दूंगा, कीप अलाइव टाइमर सेट कर दूंगा और ये डिटरमाइन करूंगा कि आपका नेबर आपका जो है वो आपका इंटरनल है, एक्सटर्नल है, और स्टेट चेंज करके ओपन कंफर्म। लेकिन अगर मेरे को ओपन मैसेज मिला और उस ओपन मैसेज में एरर है तो मैं एक नोटिफिकेशन मैसेज भेज दूंगा और दोबारा से मैं आइडल स्टेट में चला जाऊंगा। जैसे कि मेरे को ओपन मैसेज मिला, उसमें ए एस नंबर 1000 लग के आ रहा है, जबकि मेरे पे ये कॉन्फ़िगर्ड है कि नेबर का ए एस 100 होगा। तो थ्री वे हैंडशेक तो सक्सेसफुल हो गया, लेकिन जो आपका ओपन मैसेज है उसमें एरर है। अगर ऐसा है तो मैं एक नोटिफिकेशन मैसेज भेजूंगा और स्टेट चेंज करके आइडल कर दूंगा। तो in this state an open message has been sent and BGP is waiting to hear an open message from the neighbor router. When the open message is received, all the fields are checked. If error exists, notification will be sent, and if error does not exist, keep alive message will be sent. और ये पता लगाया जाएगा कि आपका जो नेबर है वो इंटरनल नेबर है या एक्सटर्नल नेबर है, और आपकी नेबरशिप को चेंज करके, स्टेट को चेंज करके ओपन कंफर्म कर दिया जाएगा। ओपन कंफर्म स्टेट का मतलब क्या है कि मैंने ओपन भेज दिया, ओपन मैंने सेंड कर दिया है और अब मैं वेट कर रहा हूं कि या तो मुझे जो मैंने ओपन मैसेज भेजा, मैंने ओपन मैसेज भेज दिया और मेरे को ओपन मैसेज मिल भी गया है, और अब मैं वेट कर रहा हूं कि मुझे नेबर से या तो कीप अलाइव मिल जाए और या तो मुझे नेबर से नोटिफिकेशन मिल जाए। हो सकता है कि जो मैंने ओपन मैसेज भेजा नेबर के हिसाब से वो ओपन मैसेज करेक्ट नहीं है, मे बी एस नंबर में गड़बड़ है, कुछ गड़बड़ है, तो उस केस में मेरे को नोटिफिकेशन मैसेज मिल जाएगा और अगर सारे पैरामीटर ठीक हैं तो मेरे को कीप अलाइव मिल जाएगा। तो कीप अलाइव मिलता है तो स्टेट एस्टैब्लिश्ड, और नोटिफिकेशन मिलता है तो टीसीपी कनेक्शन डिस्कनेक्ट हो जाएगा और स्टेट दोबारा से आइडल कंसीडर कर दी जाएगी। तो ओपन कंफर्म स्टेट में राउटर आपका या तो कीप अलाइव या तो आपके नोटिफिकेशन मैसेज आने का वेट करता है। और फाइनली अगर सब ठीक रहा तो लास्ट स्टेट जो आपको देखने को मिलेगी वो है आपका एस्टैब्लिश्ड। एस्टैब्लिश्ड स्टेट का मतलब है कि ओपन मैसेज भेजा गया, ओपन मैसेज आ भी गया, पैरामीटर चेक किए गए और जो पैरामीटर आपके चेक किए गए हैं उन पैरामीटर को चेक करके, उन पैरामीटर को चेक करके ये पता लगाया गया, उन पैरामीटर को चेक करके ये पता लगाया गया कि आपके सारे जो चीज़ें मैच करनी चाहिए वो चीज़ें मैच कर रही हैं, जो चीज़ें मैच नहीं करनी चाहिए, जैसे router ID must not match, तो राउटर आईडी मैच नहीं कर रही है, सब ठीक है, तो उस केस में मैंने कीप अलाइव मैसेज भेज दिया। कुछ गड़बड़ हुई तो मैंने नोटिफिकेशन भेज दिया, नोटिफिकेशन भेज दिया तो स्टेट चेंज होकर आइडल हो जाएगी, और अगर कीप अलाइव भेज दिया तो स्टेट आपकी स्टैब्लिश्ड कंसिडर की जाएगी। तो in this state, BGP connection is fully established and the peer can now exchange the update message, keep alive message and the notification message. अगर अपडेट मैसेज मिला या कीप अलाइव मैसेज मिला तो होल्ड टाइमर जो आपका है वो 180 सेकंड्स का, उसको रीसेट कर दिया जाएगा, और अगर नोटिफिकेशन मैसेज मिला तो नेबरशिप को दोबारा से आइडल स्टेट में मूव कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे ये टोटल आपकी जो सिक्स स्टेट्स हैं इनके बेसिस पे आपका ये सारा idle connect active, open sent, open confirm और एस्टैब्लिश्ड, इन सिक्स स्टेट्स के बेसिस में BGP अपना सारा काम करता है। अब इसको आप चेक भी कर सकते हो। मैं क्या करता हूँ, मैं कमांड चलाता हूँ debug IP IP BGP update all करके, debug debug IP BGP all update करके मैं कमांड चलाता हूँ और क्लियर आईपी BGP स्टार करता हूँ। तो अब क्या होगा, आपको देखने को मिलेगा कि नेबरशिप डाउन जाएगी, नेबरशिप डाउन जाके दोबारा से अप आएगी। तो जब नेबरशिप डाउन जाके अप आएगी तो आपको सारी स्टेट चेक करके देखने को मिलेंगी। अगर आप वायरशार्क कैप्चर में देखना चाहो तो वायरशार्क कैप्चर में भी आप इस बात का पता लगा सकते हो। तो सबसे पहले सिन सिनैक एक्, तो ये थी आपकी idle connect active. Idle connect active तीनों स्टेट्स आपकी सिन सिनैक और एक् से ही डील करती हैं। तो इन तीन मैसेजेस में आपकी आइडल कनेक्ट एक्टिव तीनों स्टेट चली गई। उसके बाद ओपन भेजा गया तो ओपन सेंट, ओपन रिसीव हो गया तो ओपन कन्फर्म, और कीप अलाइव रिसीव हो गया तो एस्टैब्लिश्ड, और नोटिफिकेशन रिसीव हो गया तो आइडल। तो इसमें कुछ बहुत कॉम्प्लेक्स नहीं है, ठीक है। Idle connect active, then open sent, open confirm and established. Total आपकी सिक्स स्टेट्स के थ्रू आपकी नेबरशिप बनेगी। यहाँ पे लिखा भी होता है, यहाँ पे लिखा भी होता है, अगर आप चेक करोगे तो यहाँ पे लिखा भी हुआ है कि नेबरशिप आपकी आइडल में गई, आइडल से फिर आपके पास अगर आप देखोगे तो एक्टिव में गई, आइडल से कनेक्ट, कनेक्ट से एक्टिव स्टेट में गई, एक्टिव स्टेट से अगर आप देखोगे तो ओपन मैसेज भेजा गया तो स्टेट हो गई आपकी ओपन सेंट, फिर ओपन मैसेज मिला भी होगा कहीं इसको जो है सेंडिंग दी ओपन मैसेज, वो सब तो ठीक है, तो ओपन मैसेज भेजा है तो open sent, open message receive हुआ है। अगर, अगर आपको ओपन मैसेज रिसीव हुआ है तो ओपन मैसेज रिसीव होने के बाद जो आपकी नेबरशिप है उसको हो गई आपकी ये ओपन सेंट से open confirm, and open confirm में अगर आपको फिर कीप अलाइव मिल जाएगा तो आपकी स्टैब्लिश्ड, और नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो आइडल। तो सारी स्टेट्स आप डिबग के थ्रू भी पता कर सकते हो और सारी स्टेट्स आपके पास जो है वायरशार्क कैप्चर में भी अंडरस्टैंड कर सकते हो। ये कुछ बहुत कॉम्प्लेक्स नहीं है एक्चुअली। तो idle connect active, open sent, open confirm और एस्टैब्लिश्ड, इन टोटल छह स्टेट्स के बेसिस पे आपका जो BGP है वो आपका सारा का सारा ये डिसाइड करता है कि नेबरशिप कैसे बनेगी, कैसे नहीं बनेगी, आ, कुछ एरर कंडीशन होगी तो क्या होगा, और मतलब फर्दर ऑन आपके जो आ, अगर एरर नहीं होगी कि अप्लाई वगैरह मिलेगा तो क्या होगा, वो सारी चीज़ें वो डिटरमाइन करता है।
और मैं आपको बता दूँ, ये फाइनाइट स्टेट मशीन जो आपको देखने को मिल रही है, जो आपकी BGP की स्टेट से डील करती है, BGP में डिफरेंट डिफरेंट इवेंट्स अकर हो सकते हैं जिनके बेसिस पे आपकी स्टेट आइडल से कनेक्ट, कनेक्ट से एक्टिव, इन सब में मूव कर सकती है। तो अगर आप सिंपली सर्च करोगे ना BGP फाइनाइट स्टेट मशीन, अगर आप सर्च करोगे तो BGP एफएसएम में आपको वो सारे इनपुट इवेंट्स दिख जाते हैं। आप BGP की फाइनाइट स्टेट मशीन चेक करो तो BGP की फाइनाइट स्टेट मशीन पे सारे के सारे इनपुट इवेंट्स आपको मैं दिखा सकता हूँ। अगर कहीं ठीक ठाक चार्ट में जैसे ये है, होपफुली ये ठीक उन्होंने बता रखा हो। हाँ ये देखो, तो जैसे अगर आप BGP की फाइनाइट स्टेट मशीन की बात करोगे तो ये ये तो चार्ट है, ये तो आपकी फाइनाइट स्टेट मशीन है। यहाँ पे देखो क्या लिखा है, आइडल स्टेट में, आइडल स्टेट में आप पड़े रहोगे अगर इनपुट इवेंट टू से लेके थर्टीन तक कुछ भी होता है तो। तो इनपुट इवेंट नंबर टू से लेके ये रहे इनपुट इवेंट्स, ये रहे आपके इनपुट इवेंट। इनपुट इवेंट टू से लेके थर्टीन तक अगर कुछ भी होता है तो आप आइडल स्टेट में पड़े रहोगे। और अगर इनपुट इवेंट वन अकर होता है, यहाँ पे आई ई वन लिखा हुआ है, तो अगर आपका इनपुट इवेंट वन अकर होता है तो आप आइडल से कहाँ जाओगे, कनेक्ट स्टेट में। और इनपुट इवेंट वन का क्या मतलब है, इनपुट इवेंट वन का मतलब है BGP स्टार्ट हुआ। तो अगर BGP स्टार्ट हुआ तो आप आइडल स्टेट से कनेक्ट स्टेट में जाओगे, कनेक्ट स्टेट में पड़े रहोगे अगर इनपुट इवेंट वन या सेवन अकर हुआ है। तो इनपुट इवेंट वन BGP स्टार्ट और सेवन मतलब कनेक्ट रिट्राई टाइमर एक्सपायर। तो किसी भी रीजन से अगर कनेक्ट रिट्राई टाइमर एक्सपायर हुआ तो आप कनेक्ट स्टेट में आओगे। अब कनेक्ट स्टेट से आप या तो ओपन सेंट में जा सकते हो या तो एक्टिव में जा सकते हो। ओपन सेंट में कब जाओगे, जब इनपुट इवेंट थ्री अकर होगा। और इनपुट इवेंट थ्री क्या कहता है, इनपुट इवेंट थ्री कहता है कि BGP ट्रांसपोर्ट कनेक्शन ओपन, मतलब अगर टीसीपी कनेक्शन सक्सेसफुल हो गया तो आप ओपन सेंट हो जाएगी। और अगर फाइव क्या कहता है, फेल, तो अगर टीसीपी कनेक्शन फेल हो गया तो एक्टिव हो जाएगी। तो कनेक्ट से ओपन सेंट और कनेक्ट से एक्टिव दोनों जगहों पे आपके जाया जा सकता है। उसके बाद कनेक्ट स्टेट से आप आइडल स्टेट में भी जा सकते हो अगर इनपुट इवेंट टू, फोर, सिक्स या एट से थर्टीन अकर होता है। इनपुट इवेंट टू का मतलब है BGP बंद हो गया, फोर का मतलब है किसी ने टीसीपी कनेक्शन क्लोज कर दिया, टू फोर के बाद क्या था, सिक्स मतलब BGP ट्रांसपोर्ट फेटल एरर, मतलब आपका BGP का जो ट्रांसपोर्ट कनेक्शन है उस पर कुछ एरर आ गई, उसकी वजह से उसको ब्रेक कर दिया गया। एट से लेकर थर्टीन तक कोई भी इवेंट होल्ड टाइम एक्सपायर हो गया या आपके कीप लाइव टाइमर एक्सपायर हो गया, ओपन मैसेज रिसीव हुआ उसमें एरर है, कीप लाइव रिसीव हुआ, अपडेट रिसीव हुआ, नोटिफिकेशन रिसीव हुआ, तो उस तरह की सिचुएशन में आप कनेक्ट से आइडल स्टेट में जा सकते हो।
फिर आप ओपन सेंड से ओपन कंफर्म में कब जाओगे? जब इनपुट इवेंट टेन अकर होता है। इनपुट इवेंट टेन कहता है कि ओपन मैसेज रिसीव होगा। मतलब ये एक्चुअल में एरोज और ये एक्चुअल में आपकी फाइनाइट स्टेट मशीन है, जो फाइनाइट स्टेट मशीन आपकी जो है सारे के सारे BGP में जो भी आपके डिफरेंट डिफरेंट इवेंट्स अकर होते हैं, उन इवेंट्स के अकर होने पे क्या क्या होगा, ये सारा का सारा एक एक इन द फॉर्मेट ऑफ एक फाइनाइट स्टेट मशीन आप डिस्क्राइब कर सकते हो। ये उसी को डिस्क्राइब करने के लिए उन्होंने ये दिखा रखा है। तो BGP में टोटल टोटल मिला के थर्टीन इवेंट्स तक अकर हो सकते हैं। And based on these thirteen events दो आपके अकर हुए हैं, बेस्ड ऑन these thirteen events जो आपके पास अकर हुए हैं, वो आपका BGP एक स्टेट से दूसरी स्टेट में मूव करेगा। आइडल से कनेक्ट, कनेक्ट से एक्टिव, एक्टिव से ओपन सेंड, ओपन कंफर्म, यहाँ पे आपके पास वो फर्दर ऑन मूव करता है। फाइन। तो हमें मतलब ये नहीं याद नहीं करना आपको कि क्या क्या है, क्या है, क्या नहीं, आपको याद नहीं करना, बस आपको याद रखना है कि BGP में डिफरेंट डिफरेंट इनपुट इवेंट्स के अकर होने पे आपके डिफरेंट डिफरेंट आपका नेबरशिप आपकी इधर से उधर तक मूव कर सकती है। तो थर्टीन टोटल आपके इनपुट इवेंट्स हो सकते हैं जिनके बेसिस पे BGP एक स्टेट से दूसरे स्टेट में इन टोटल मूव कर सकता है। फाइन। तो ये BGP की फाइनाइट स्टेट मशीन थी। नेक्स्ट हमारे पास है कॉन्फ़िगरेशन कंसिडरेशंस, ये हम बाद में देखेंगे। फिलहाल के लिए हम जरा नेबरशिप पे फोकस करते हैं। एक दो चीज़ें मैं आपको और बता देता हूँ जो आपके काम की हो सकती हैं। मैंने आपसे कल कहा था कि BGP कई सारी एड्रेस फैमिलीज को सपोर्ट करता है। By default address family I P four unicast होती है। क्या होगा अगर आपकी मैं उस एड्रेस फैमिली को डिसेबल कर दूँ, नेबरशिप नहीं बनेगी, हमें एक्टिवेट करना पड़ेगा। कल मैंने आपको करके दिखाया भी था, फिर से मैं वही करता हूँ। मैं यहाँ पे जाता हूँ, do show run pipe section router BGP पे गया, do show run pipe section router BGP, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। यहाँ से जाके नो राउटर BGP किया, मैंने BGP डिलीट कर दिया। दोबारा से मैं BGP स्टार्ट करता हूँ, router BGP 200, BGP router ID, BGP router ID, लेकिन मैंने एक कमांड चला दी नो BGP default IPv4 unicast. इसका मतलब यह है कि अब आप अगर कोई भी नेबर डिफाइन करोगे तो वो IP4 unicast address family का पार्ट नहीं माना जाएगा। फाइन, मैंने नेबर डिफाइन किया, कौन सा वो two dot two dot two dot two, sorry twelve dot one dot one dot one, remote A S hundred. अब ये नेबर क्योंकि आपकी एड्रेस फैमिली का पार्ट माना नहीं जा रहा तो यहाँ पे कुछ भी नहीं आया। तो मैंने आपसे कहा था कि आपको अब क्या करना पड़ेगा, नेबर को एड्रेस फैमिली में जाके खुद ही एक्टिवेट करना पड़ेगा। तो आप एड्रेस फैमिली IPv4 यूनिकास्ट में जाओगे और नेबर को एक्टिवेट करोगे। अब देखो sorry 12.1.1.1 को एक्टिवेट करोगे। अब जैसे ही आपने कमांड चलाई, जैसे ही आपने नेबर एक्टिवेट की, मैं यही सेम चीज यहाँ पे भी कर देता हूँ जल्दी से। सेम चीज मैं यहाँ पे do show run pipe section router BGP, यहाँ पे जाके भी मैं सेम यही चीज कर देता हूँ। इसको मैं डिलीट करता हूँ एक बार, दोबारा से कॉन्फ़िगर करता हूँ और उसके बाद मैं राउटर BGP 100 और दोबारा से कॉन्फ़िगर करता हूँ। उसके बाद सेम नेबर डिफाइन करना है तो this command is going to be same, ठीक है। उसके बाद address family IPv4 unicast, then neighbour 12.1.1.2 को एक्टिवेट करना है और नेटवर्क एडवर्टाइज कर देना है। मतलब आपने सेम सब यूज किया है, बस केवल और केवल आपने एड्रेस फैमिली में जाके एक्टिवेट कर दिया है। अब सोचो जो नेटवर्क आप एडवर्टाइज कर रहे हो ये IPv4 यूनिकास्ट का भी पार्ट हो सकता था, IPv4 मल्टीकास्ट का भी हो सकता था, ये आपके VPN का भी हो सकता था, VPN v6 का भी हो सकता था, अलग-अलग एड्रेस फैमिलीज का हो सकता था। अब ये कैसे पता लगेगा कि ये नेबर कौन सी एड्रेस फैमिली का पार्ट है, या ये जो अपडेट आपके भेजे जा रहे हैं ये अपडेट मैसेजेस आपके कौन सी एड्रेस फैमिली को बिलोंग करते हैं। मतलब अगर 1.1, 1.3, 1.2 के सबनेट के बारे में राउटर 2 को बताया जा रहा है तो राउटर 2 उनको कौन सी एड्रेस फैमिली का पार्ट माने। तो अब आप जरा ध्यान से BGP का मैसेज दोबारा से चेक करो, आप दोबारा से BGP का मैसेज चेक करो, इस BGP के मैसेज को आप ओपन करो। इस BGP के मैसेज में जो आपका अपडेट मैसेज है, यहाँ पे एनएलआरआई की इंफॉर्मेशन में आपका ये सारी इंफॉर्मेशन 1.1.3 और ये सब आपके पास लग के जा रही है, ठीक है, यहाँ पे आपके पास लग के जा रही है सारी इंफॉर्मेशन एनएलआरआई और वो सब। अगर मैं अब यहीं पे इन्हीं प्रीफिक्सेस को किसी दूसरी एड्रेस फैमिली में एक्टिवेट कर दूँ, मतलब मैंने कहा, मैंने कहा नेबर 12.1.1.2 और sorry address family IPv4 multicast, neighbour 12.1.1.2 activate, मैंने नेबर को दूसरी एड्रेस फैमिली में भी एक्टिवेट कर दिया। और मान लो मैं यहाँ पे भी ये नेटवर्क एडवर्टाइज करने की कोशिश करता हूँ, मैं यहाँ पे भी ये नेटवर्क एडवर्टाइज करने की कोशिश करता हूँ, मैं यहाँ पे भी ये नेटवर्क एडवर्टाइज करने की कोशिश करता हूँ, मतलब मैंने IPv4 यूनिकास्ट और IPv4 मल्टीकास्ट दोनों में नेबर एडवर्टाइज कर दिया। वो छोड़ो, मैंने अब IPv6 तो मैंने यूनिकास्ट routing नहीं चलाई तो मैं वो नहीं करने वाला, बट मैं करना, मैं यहाँ पे क्या करना चाह रहा था, एड्रेस फैमिली IPv6 यूनिकास्ट में जाता और वहाँ पे भी मैं नेबर को एक्टिवेट करता और प्रीफिक्सेस एडवर्टाइज करने की कोशिश करता। वो खैर छोड़ो, सेम मैंने यहाँ पे भी किया, एड्रेस फैमिली IPv4 मल्टीकास्ट और मैंने नेबर को एक्टिवेट कर दिया।
अब आप देखोगे कि राउटर वन राउटर टू के बीच में शो आईपी BGP समरी केवल IPv4 यूनिकास्ट नहीं, आप चेक करो show IP BGP all summary, आपको देखने को मिलेगा कि आपको सेम चीज, मतलब सेम IPv4 यूनिकास्ट और IPv4 मल्टीकास्ट दोनों में आपको ये नेबर एक्टिवेटेड दिखाई देगा। अब बात यह है कि राउटर जो BGP का मैसेज भेजेगा उसमें यह कैसे पता लगेगा कि कौन सा अपडेट मैसेज IPv4 यूनिकास्ट का है, कौन सा अपडेट मैसेज IPv4 मल्टीकास्ट का है। तो इस तरीके की सिचुएशंस में आपको यहाँ पे ये जो नेटवर्क लेयर रीचेबिलिटी इंफॉर्मेशन है, यहाँ पे आपको एक, एक ना MP multi protocol reach NLRI भी देखने को मिलती है। अब इसमें अभी अगर दिख जाए तो अच्छी बात है, अभी नहीं दिख रहा है। Multi protocol MP multi protocol reachable NLRI, MP reach NLRI भी आपको देखने को मिलती है। इसमें तो फिलहाल अभी कैप्चर में नहीं आ रहा। एमपी रीच और एमपी अनरीच एनएलआरआई, ये रहा, ये रहा, ये देखो, ये देखो, ये देखो, 12.1.1.1, 12.1.1.2 को एक BGP का अपडेट मैसेज भेजता है, उसमें एनएलआरआई है ही नहीं। एनएल, आइडली अपडेट मैसेज में एनएलआरआई और पाथ एट्रीब्यूट दोनों लग के जाता है। इस बार एनएलआरआई दिख ही नहीं रहा है, लेकिन पाथ एट्रीब्यूट दिख रहे हैं। पाथ एट्रीब्यूट को आपने ओपन किया तो यहाँ पे पता लगा ये तो एमपी अनरीच एनएलआरआई है। इसको आप ओपन करो तो यहाँ पे देखो ये क्या है, एड्रेस फैमिली IPv4 मल्टीकास्ट। तो बात यह है, मैं ये बताना चाह रहा हूं कि अगर आप मल्टीपल एड्रेस फैमिलीज आप BGP में इंट्रोड्यूस कराते हो तो वहां पे आपका router additional address families, additional address families को सपोर्ट करने के लिए एमपी रीच और MP unreach, multi protocol reachable और मल्टी protocol अनरीचेबल एनएलआरआई की हेल्प ले लेता है। अब ये मैं आपको तब ज़्यादा अच्छे से दिखा पाऊंगा जब हम बात करेंगे एमपीएलएस वीपीएन वगैरह की, जब हम बात करेंगे तो वहां पे हम देख पाएंगे। तो अब ये होता है, आप यहाँ पे अभी फिलहाल हम उतना प्रॉपरली नहीं देख पा रहे। VPN V4, unicast, neighbour, activate और, और डन। मतलब आप जो है, मैं कुल मिला के कहना चाह रहा हूं कि आप जो है अलग-अलग, अलग-अलग एड्रेस फैमिलीज में address family VPN V4 unicast, neighbour, activate, आप अलग-अलग एड्रेस फैमिलीज में आप अपने प्रीफिक्सेस को एडवर्टाइज कर सकते हो। और अगर आप अलग-अलग एड्रेस फैमिलीज में प्रीफिक्सेस को एडवर्टाइज कर रहे हो तो आपको जरूर जो एमपी रीच और एमपी अनरीच एनएलआरआई है वो आपको देखने को मिलेगी, जिसके थ्रू एक्चुअल में उसको यूज करके ही आपकी डिफरेंट डिफरेंट एड्रेस फैमिलीज का सपोर्ट BGP में ऐड किया गया, ताकि ऐसा ना करना पड़े कि राउटर IPv4 का BGP अलग और IPv6 का BGP अलग, ऐसा ना करना पड़े।
तो आप show IP BGP all summary आप देख सकते हो कि आप 12.1.1.2 IPv4 unicast का भी पार्ट है, मल्टीकास्ट का भी पार्ट है, VPN v4 का भी पार्ट है। यहाँ पे भी आप देख सकते हो show IP BGP all summary command चला के कि आपका ये किसका पार्ट है किसका पार्ट नहीं है। एडिशनल एड्रेस फैमिलीज को सपोर्ट करने के लिए BGP एमपी रीच और एमपी अनरीच एनएलआरआई का कॉन्सेप्ट यूज करेगा, जो कि एक पाथ एट्रीब्यूट होता है। It is not a update, it is a path attribute. तो MP unreach NLRI, address family identifier, subsequent address family identifier को यूज करते हुए आपके एडिशनल एड्रेस फैमिलीज का सपोर्ट BGP में ऐड किया गया। अब ये हम जब वीपीएन वाला पार्ट देखेंगे तो वहाँ पे मैं आपको और थोड़ा बेटर वे में एक्सप्लोर करा पाऊंगा कि कैसे, मतलब एग्जैक्टली ये अपडेट में आपको प्रीफिक्स दिखता कब है, वो मैं आपको बाद में दिखाऊंगा क्या है क्या नहीं। बट फिलहाल होल पॉइंट इतना सा है कि आप अपडेट मैसेज को जब ओपन करोगे तो वहाँ पे आपको एडिशनल एड्रेस फैमिलीज का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा। ठीक है, एक तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। दूसरी चीज़ आपको याद रखनी है कि BGP में एक कमांड होती है, कौन, ये हम बाद में आईबीजीपी में बात करेंगे, राउटर BGP, एक कमांड होती है neighbour BGP listen range command होती है। ये कमांड क्या कहती है? ये कमांड कहती है कि देखो ऐसा है कि अगर आपको BGP का कोई भी मैसेज, देखो मैं नेबर को एक एक करके कॉन्फ़िगर नहीं करना, मेरे आईबीजीपी एनवायरनमेंट में दस राउटर हैं और मुझे फुल मेश नेबरशिप बनानी है, मतलब एक राउटर के नौ नेबर होंगे। अब अगर मैं हर एक राउटर पर जाके नेबर डिफाइन करने लगूं तो टाइम लगेगा। तो हम ये कह सकते हैं राउटर को सिंपल कि देखो ऐसा है, अगर आपके पास कोई भी, कोई भी आपको टीसीपी का या BGP का मैसेज मिलता है जिसका सोर्स आईपी इस रेंज में से कुछ भी है, वो आपका नेबर है। मतलब BGP लिसन रेंज की कमांड ये कहती है कि अगर आपको BGP का या टीसीपी का कोई भी मैसेज मिलता है इस रेंज से तो वो आपका नेबर है। मैं एक एक करके नहीं डिफाइन करूंगा सारे, मोर लाइक डायनेमिक नेबरशिप आप इस तरीके से डिफाइन कर सकते हो। और, और कहे, कहेगा कि अगर इस नेबर से कोई भी अपडेट मैसेज आता है तो उसको इस पीयर ग्रुप का पार्ट बना देना। अब पीयर ग्रुप, पीयर ग्रुप जब हम पढ़ेंगे तब देखेंगे इसके बारे में। तो एक मैं आपको बस इतना बताना चाह रहा हूं कि BGP लिसन रेंज की जो कमांड होती है ये dynamic discovery of the neighbour के लिए हम यूटिलाइज करते हैं। Instead of configuring all the neighbours one by one, we can configure something called BGP listen range command, और BGP लिसन रेंज कमांड को चला के हम ये कर सकते हैं। अच्छा, BGP address family IPv4 unicast और BGP मतलब BGP देखो सपोज BGP को मान लो एक डेस्टिनेशन तक जाने के चार रास्ते पता हैं, तो उन चार रास्तों में से एक रास्ता बेस्ट चूज करेगा और उसी को एडवर्टाइज कर देगा। हम ऐसा भी कर सकते हैं कि भाई एक नहीं, आप दो रास्ते चूज करो, दोनों एडवर्टाइज करो, काइंड ऑफ रिपेयर पाथ वाला। BGP में एडिशनल पाथ हम सेंड करवा सकते हैं, आप बोल सकते हो कि आप एडिशनल पाथ सेंड करना है, एडिशनल पाथ रिसीव करना है। तो जैसे कहा आपने सेंड एंड रिसीव, ऐसे आपने कमांड चलाई, कितने ये करेंगे बाद में, अभी तो मैं केवल कमांड बता रहा हूँ। BGP एडिशनल पाथ कितने सिलेक्ट, कितने पे सिलेक्ट करो, सिलेक्ट बेस्ट मान लो कितने, तीन, मैक्सिमम तीन तक का सपोर्ट है कि आप तीन बेस्ट पाथ मैक्सिमम सिलेक्ट करो और उनको एडवर्टाइज करना शुरू करो। तो BGP में ऐसा भी होता है कि हम बेस्ट पाथ, बैकअप पाथ की जो इंफॉर्मेशन है उनको या सारे अवेलेबल पाथ में से हम चूज कर सकते हैं कि कौन से कितने एडिशनल पाथ आपका BGP नेबर को एडवर्टाइज कर सकता है। तो काइंड ऑफ आपका थोड़ा फास्टर कन्वर्जेंस के लिए, ताकि ऐसा ना हो कि आपके एक राउट आप नेबर को दे रहे थे, सडनली नेबर पे वो राउट डिलीट हो गया, अब फिर वो वेट कर रहा है कि दूसरा राउट कब आएगा फिर हम अपडेट देंगे, ऐसा सब ना हो तो आप एडिशनल रास्तों की इंफॉर्मेशन आप BGP के अपडेट मैसेज में साथ के साथ ही एक्सचेंज करवा सकते हो। ये एक चीज़ है। ऐसे आपके पास यहाँ पे कई सारी कमांड्स हैं जो आपकी BGP से स्टार्ट होती हैं। इनफैक्ट इतनी सारी कमांड हैं जो आपके BGP से इतनी तो खैर इतनी सारी कमांड्स हैं जो आपके BGP कीवर्ड से स्टार्ट होती हैं। ये कुछ कमांड्स हैं जो आपकी नॉर्मल स्टार्ट होती हैं, इनके बारे में हम एक बार एक एक करके आगे बात करेंगे। तो BGP के बेसिक फंडामेंटल में जो हमें डिस्कस करना था दैट इज नाउ डन।